यह lecture इतना लंबा क्यों है भाईया क्योंकि इसमें एक बहुत important chapter जो कि ना खाली 10th में बलकि 11-12 में भी आपकी बहुत ज्यादा help करेगा उसको हम one shot में cover करने वाले हर एक topic को एकदम डेटील learners मैं बात कर रहा हूँ class 10th से science 1 का chapter जिसका नाम है carbon compounds यह 2022-23 batch के student के लिए मगर अगर आपका syllabus नहीं बदला है तो आपके लिए भी उतना ही relevant होगा पुल chapter plus quiz ले रहे ठीक है तो यह quiz कैसे देना यह भी मैं आपको बताऊँगा पूरे chapter को one shot में cover करने बाद इस channel पर मैंने science के बाकी सारे chapters भी cover कर रहा है तो आप description में देगे link पे visit करके कोई भी chapter देख सकते हो पूरी playlist है learners आपको अगर इसके notes चीए तो आप शुबम जा class 10 search करना टेलिग्राम पे और ऐसा एक channel आएगा उसको join कर लेना उसके files में सब added है या फिर आप हमारा app भी download कर सकते हो जिन quizzes के बारे मैंने आपके साथ जिकर किया था वो quizzes ये है और ये आपको मिल जाएगा हमारे app के उपर इसका price 500 रुपीज है इसमें science के 20 के 20 chapter के हर इक topic से आपको question प्राक्टिस करने के लिए मिलेगा जिससे आपके exam में जो mistakes हो जाएगा और maths maximize हो जाएगा learners MCQ भी है और साथी साथ subjective भी है 1500 से ज्यादा questions आपको मिलेंगे practice करने के लिए और इसमें कुछ live classes भी होते हैं मुवी बदर बच्चो 500 रुपीज का कैसे आप खरीद होगे यह मैं आपको बता देता हूँ आपको simply हमारा app download करना easy learning वहाँ पे courses वाले section में आप जाओगे और वहाँ से जाकरके आप simply यह test series को purchase कर सकते हो अगर आपको इसके बारे में और जानकारी कर लेनी है तो यह chat वाल की जो notes विगरा है वो यहाँ पे इस तीन जो बार है ना यह तीन इन बार पर क्लिक करके study material वाले section से भी आप download कर सकते हो notes को तो टेसरी जरूर जोइन करना या फिर आप हमारे live batch को भी join कर सकते हो जैसे RM batch करके हमारा batch है उसको भी आप join कर सकते हो हमारे app easy learning पेवलेबल है और live class की recording है ठीक है तो आप देखर कैसे tension में वहता आजाना की क्या होगा तो it is also like a demo की हमारे जो RM batch है अपर जो हमारे live batch है होता है हम कितना detail में पढ़ाते हैं और कैसे पढ़ाते हैं enjoy the lecture happy learning चलो बालको तो बात करते हैं carbon compounds की ठीक है now this is a very interesting chapter ठीक है और इस chapter में हम बहुत सारी च आज के लेक्सरे में दो चीजे पढ़ने वाले पहला हम लोग पढ़ने वाले bonds in carbon compound दूसरा जो हम लोग पढ़ने वाले that is versatile nature of carbon compound यह versatile nature of carbon basically these are the two things which you are going to study today in this particular lecture आज का लेक्चर थोड़ा slow रखूंगा कि आपको चीजे थोड़ी समझ है लेकिन उसके बाद gradually speed बढ़ जाएगा gradually क्या होगा आपका पढ़ने का speed बढ़ेगा ठीक है क्योंकि syllabus completion is also important part सबसे पहले बात करते हैं carbon के presence के बारे में तो carbon का अगर मैं presence की बात करूँ carbon is present in your earth crust carbon आपके earth crust में है इसको क्या ठीक है carbon आपके earth crust के अंदर earth crust का मतलग क्या कि जमीन के अंदर कितना है तो carbon आपका 0.02 percent carbon आपके earth crust में है और कितना है तो 0.02 percent है किस form में है तो it is in form of minerals जैसे कि carbonates जैसे कि जब मैं कहता हूं calcium carbonate तो it is a carbonate salt समझ रहे हो तो carbonate के form में है coal के form में है जो अपने 9th standard में पढ़ा था anthracite, anthracite peat, vitaminis coal ऐसे coals के बारे में अपने 9th में पढ़ा है carbon में ठीक है तो coal के form में है या फिर petroleum या फिर जिसको हम crude oil भी कहते है petroleum होता है na crude oil तो वो petroleum में फिर crude oil के form में भी है so these are the form जिसमें आपको carbon जमीन के अंदर देखने को मिलेगा इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो carbon is also present in the atmosphere carbon आपका atmosphere में भी है और कस form में है gaseous के form में like carbon dioxide example की लिए this is just an example 0.03% तो ये तो बात होगी carbon की पर एक बहुत important impression उठता है कि भाईया या यार carbon के उपर एक पूरा chapter यार hydrogen की कोई feeling नहीं है क्या भाईया हाँ सर हाइड्रोजन भी तो है magnesium है aluminium है इनके उपर पूरा एक chapter नहीं है पर ये लेकिन किन्तु परन्तु इस carbon पर एक पूरा का पूरा chapter आपके मन में भी प्रशना सकता है कि ऐसा क्यों इसका जवाब मैं आपको थोड़े थोड़े चीजों से दूंगा मैं कुछ छोटी बुटी बाते करूंगा जिससे आपको इसका जवाब मिल जाएगा मैथली आप क्लास में हो मैथली है क्लास में I don't know है की नहीं है उसका कॉल आया था मैंने कॉल किया तो उसने नहीं उठाया फिर उसने किया तो मैंने नहीं उठाया चलू कोई बात नहीं है अब मुझे इस क्लास के बाद काल कर ले ना इस क्लास के बाद काल अगे बड़ते ना अब मालो की बच्चों तुम्हारे पीछे तुम्हें बहुत हरा भरा सा दुनिया दिख रहा है इस हरे बरे दुनिया में एक चीज चलता है जिसको भोलते है उक्सीजन साइकल इसके बारे में विह आपने नहीं तुपर भढ़ाऊंगा oxygen ke के बारे में भी यह oxygen cycle क्या गला है भी वह ऑक्सीजन साइकल में क्या होता है यह oxygen देता है ठीक है, पेड़ क्या होता, oxygen देता है, इस oxygen को इनसान अलग-अलग चीज़े इसको ले लेती है और इनसान क्या करता है, carbon dioxide देता है, इस carbon dioxide का इस्तमाल करता है, यह पेड़ और photosynthetis नमा की process करता है और उस प्रोसेस से फिर ये चीज़े repeat होती है अब मुझे एक बात बताओ क्या आप अपने जीवन को imagine कर सकते हो बिना oxygen cycle can you imagine your जिंदगी बिना oxygen cycle अगर oxygen cycle नहीं है तो आप जीवन को imagine कर सकते हो बिना oxygen के नहीं न तो oxygen cycle के लिए भी ये carbon compound CO2 में जो carbon है वो तो बहुत important है इसके अलाबा अगर मैं बात करूँ बच्चो तो all the living compounds all the living compounds are composed of carbon सारे living compounds जो होता है carbon से बने होता है including human beings इंसान को जलाओंगा तो क्या निकलेगा crack, koila, plants पेड को जलाओंगा तो क्या निकलेगा carbon compound are also present in food अरे जो खाना तुम खाते हो protein, fat, carbohydrate उसके अंदर भी carbon के compounds है carbon के compound उसके अंदर भी है बालको इतना ही नहीं इतना ही नहीं बच्चो इतना ही नहीं बालको इसके अलाबा जो soap and detergent तुम इस्तमाल करते हो पहले इस्तमाल करो फिर रिष्षवास करो ये भी salt सब carbon से बने हुए होते है sodium carbonate बोलते हो कि नहीं बोलते हो इसको बचो जो medicines हम लेते हैं medicines, antibiotics अपने आपको किसी चीज़ से cure करने के लिए कई बार वो भी carbon और उसके compound से बने होते है वो भी किसे बने होता है carbon या फिर उसके कोई compound से वो भी बना हुआ होता है यहां पर भी आपको एक चीज़ समझ आ रहा होगा कि भाईया carbon is like अपने तो पार्ट शाला मस्ती के पार्ट साला इतना ही नहीं carbon जो है ठीक है, it is also used in its elemental form, आपने नहीं स्ट्राइटल में पढ़ा होगा कि carbon अपने elemental form मतलब अलेट्रोपिक form में है जैसे कि diamond and graphite अब जिन लोग को पता है उनके लिए तो ठीक है लेकिन जिनकों नहीं पता है मैं बताना चाहता हूं कि diamond जो होता है वो पूरा का पूरा carbon से ही बना हुआ हुआ होता है diamond is entirely made up of carbon carbon is very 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 IMP very good बच्चो जो graphite होता है ये graphite ये धी carbon का ही एक अलेट्रोप है it is also made up of carbon इसको अब लोग बोलते है अलेट्रोप्स of carbon are you getting it? इसको अब लोग अलेट्रोप्स of carbon बुलाता है it is also very important तो भाई diamond, graphite these are also made up of carbon इतना ही नहीं बच्चो carbon जो है वो कई सारे inorganic compound में भी होता है inorganic कौन सी चीज़े होती है भाया inorganic जो जीतने भी metals है तुमारे जीतने भी तुमारे metals है जो जमिन के अंदर से मिलता है aluminium, iron ये सब inorganic होता है इसके अलावा उनका रेलेट्रोप्स मतलब बाद में समझेंगे वस अब ये के लिए इतना ज्याद रख कि अलेट्रोप carbon का अलेट्रोप है diamond और graphite एक और है लेकिन diamond और graphite अलेट्रोप है different physical structure बट same chemical structure क्या sorry chemical चीज chemically same होगा physically थोड़ा अलग होगा उसको हम अलेट्रोप बोलता है चलो clear हो गया यहां तक clear हो गया मैंने बोला ना इन और गेनिक वो सारे metals होते हैं या फिर जो आपके crystalline form में जो भी चीजे होती है crystalline form में आपके जो भी चीजे होती है वो सारे इन और गेनिक होते है जैसे NACL crystalline form में होता है वह यह क्या है इन और गेनिक है ठीक है salts जो होते है जादा तर इन और गेनिक है ठीक है बच्चो इसके अलब़ा जो rocks वेगरा होते है जो भी जमीन के अंदर से आपको मिल रहा है Rocks है यह फिर कोई minerals है ठीक है यह सारे इन और गeluिक होते है जैसे calcium है ्ने नहीं calcium potassium mineral है यह इन और गेनिक होगा इतना ही नहीं बच्चा पटी इतना ही नहीं जो diamond है carbon संषर बनावा है यह भी in और गेनिक है ठीक है carbon dioxide inorganik carbon monoxide inorganik है इसके अलाबा जो carbonates होता है हमने पीछे भी फढ़ाता है ना carbonates और crust के अंदर carbonate के form में है आप लोग बनाते हो ना calcium carbonate magnesium carbonate तो यह जो carbonate होता है क्या होता है? inorganic होता है bicarbonates sodium bicarbonate baking soda याद है bicarbonate नाइंत पर सीखा होगा तो bicarbonates भी inorganic है इसके अलाबा carbides carbide मतलब क्या होता है? कि आपके पास एक metal है और दूसरा carbon होगा metal carbon के साथ होगा metal और carbon साथ में होगा है चीक है? तो यह है आपके calcium जो कि एक metal और यह carbon है तो यह भी क्या है? inorganic है so these are inorganic compounds अब प्रश्मियों उठता है कि भी या organic होगा? water organic compounds तो जो भी चीज आपको plant या animals से मिल रहा है मतलब जो भी चीज living in nature living thing से मिल रहा है वो organic होगा जो भी आपको living thing से मिल रहा है that is organic sabji, picked plant या animals से जो मिल रहा है तो यह living है वो organic है got it? simple है? यह सब क्या है? organic है तो carbon is present in organic as well as inorganic things carbon organic में भी है inorganic में भी carbon compound शालो बहन is it clear अब दिखो बच्चो organic जो अब दिखो अब भी हम लोग थोग थोगा सा organic compounds के बारे में पढ़ते हैं carbon की chemistry को हम लोग organic chemistry भी कहते हैं याद रखना जब हम carbon के पढ़े में पढ़ते हैं न carbon की जब हम पढ़ते हैं तो उसको organic chemistry भी कहा जाता है इस छोड़ी सी बात को याद रखें अब दिखो generally अगर अब आपके textbook के कुछ line बताता हूं मैं जो आपके textbook में लिखा है generally जो बच्चो melting point होता और boiling point होता है carbon compounds का वो lower than 300 degree Celsius होता है तुम मुलों के भाई या ऐसा क्यों generally जो melting point and boiling point होगा carbon के compounds का वो less than 300 degree Celsius होगा या ऐसा क्यों example के लिए मुंबत्ती इस वाले sentence को देखो अभी मुंबत्ति जब मुंबत्ति को हम जलाते हैं तो मुंबत्ती पिखलता है न फटटट फटटट फटट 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 फटटट की पिखल जाता है बहुत जलदी पिखल जाता है घृत lower melting point और boiling point होता है प्रश्म यह उठता है कि भाई साब melting point and boiling point lower है क्यों why this melting point and boiling point are so low तो इसका जबाब यह है कि मैं हम यहाँ पर इसी example लेकि कुछ समझते हैं फेले कुछ और example देखते हैं जैसे कि बच्चों methane ये carbon compound है दिखो इसमें carbon है आपको पता ना methane क्या होता है Mars gas सबी लोगोंने सुना ही होगा 9th में भी पढ़ा होगा तुमने इसको Mars gas जिसको bio gas में use किया जाता है जलाने के लिए इसका जो melting point that is minus 183 and इसका जो boiling point textbook का ही चार्ट है ये minus 162 इसके अलाबा बच्चो ethanol आपने इसको पढ़ा ethanol को दारू माइनस 179,78 दिखो ना sanitizer विगरा में होता है न ऐसे डालो जेल जैसा फट से evaporate हो जाता है chloroform बेहोस करने के लिए इस्तमाल किया जाता माइनस 64 melting point and they say boiling point 61 बहुत कम है ये क्या है कैसे बनता है इनका formula क्या है ये सब तुम्हें लेक्चर खतम होने तक आप जो 5 वा 6 लेक्चर जब इसका अटेंट करोगे तब तक आपको सारा याद हो जाएगा पास से 6 लेक्चर लगेंगे इस chapter को खतम होने में ठीक है acetic acid CH3 COOH ये क्या होता है विनेगर होता है भाई बेसिकली जब लोग खाने में डालते न सार टेस्ट इंपार्ट करने के लिए विनेगर विनेगर प्रोडक्शन भी पढ़ना हमको पाट्टू में तो ये विनेगर होता है ठीक है तो ये इसका होता है 17 और 180 तो तुम ये समझ रहे हूँ नहीं पूछते नहीं है बता रहा हूँ पूछते नहीं है अब तक तो नहीं पूछा है नहीं नहीं पॉजिटिव नहीं निगेटिव है इस निगेटिव बहुत कम है और ये सारी चीज़े डिगरी सेल्सेस में ये बात या रखना है सारे के सारे 9.1 आपके टेक्सबुक का एक पॉइंट है वही आई अब ही तुम्हें बता रहाँ यो कुछ और नी textbook की चीज़े ही read करके बता रहाँ मज़के read नहीं कर रहाँ basically text book में जो चीज़े हैं वही बता रहाँ अब भी को फ्रच्स नहीं है उठना चहींगे आपके मन में कि भईया इतना कम melting point and boiling point क्यों है organic compounds का right, melting point and boiling point organic compounds का इतना कम्त क्यों हैं, इसका जवाब है कि जो inter-molecular attractive forces होते हैं, वो बहुत weak होते हैं, क्या कहा मैंने? जो होते हैं, वो बहुत weak होते हैं, किसके अंदर? organic compound, inter-molecular attractive forces मतलब क्या होता है? मालने कि ये एक, ये एक atom है, ठिक है? और ये एक दूसरा आटम है याद करू मैंना तुम्हें बताया था कि एक positively charge है एक negatively charge है तो दोनों में बहुत strong होगा लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पर यह बहुत weak होगा देखो बहुत दूर है एक दूसर से तो इन दोनों के बीच का जो force है वो बहुत weak है समझा रहा है सो हम यह सारे question class खतम होने के बाद मैं पक्का लूँगा लेकिन class होने के बाद यह सारे question अभी निए दूसरा point जो है कि most of the carbon compound होते हैं आपको वो bad conductor of electricity होते हैं अब मुझे बताओ bad conductor of electricity होगा तो क्यों होगा क्योंकि free electrons नहीं होगा उसमें they do not content free electrons कोई केटायन नहीं बनाता है कोई अनायन नहीं बनाता है तो अगर ऐसा नहीं करता है तो यहां पर electricity conduct नहीं करेगा तो most of the carbon compound ज़रूरी नहीं यह सारे अब जैसे कि example लेकर हम graphite की बात करें तो graphite तो carbon से बना हुआ है लेकिन graphite is a good conductor of electricity तो इसलिए हमने बोला कि most of the carbon compound true or false बोगर question पूछे तो थो ध्यान सा answer करना is it clear to everyone next अब बात करते है carbon की तो carbon के बारे में थोड़ा सा जानकारी लेते हैं last lecture में हमने aluminium के बारे में बहुत detail में पढ़ा था कि aluminium क्या aluminium कैसा अब ही थोड़ा सा carbon के बारे में पढ़ते है carbon को हम लेटर c से represent करते है atomic number number है न n4 number इसको थोड़ा सा यसे गुमाऊगे तो z हो जाएगा z atomic number जो carbon का होता है उसको हम z से represent करता है that is six तो मालो six atomic number है इसका मतलब क्या होगा कि carbon का nucleus है yellow color का देखो ये carbon का yellow color का nucleus है इसके अंदर छे protons होगे 6 neutrons होगे carbon 12 की बात हो रही है इसलिए atomic mass इसका 12 होता है 6 proton और 6 neutron atomic mass क्या होता है जिसको हम इसे represent करते है this is sum of proton and neutron कितना proton और कितना neutron आपके पास तो हमारे पास 6 proton था और 6 neutron था तो answer क्या जाएगा 12 इसका unit होता है U-dalton ये आपने नाइट पढ़ा है कि इसका unit U-Q होता है ठीक है अब ये जो carbon है हमारा इसका जो पहला shell होगा इसमें 2 electrons होगे दूसरे cell में बचे होए 4 electrons चले जाएगे so this is about carbon is it clear electronic configuration क्या हो जाएगा फिर पहले shell में 2 तो K shell पहले shell को हम लोग K shell बुलाता है दूसरे को हम लोग L shell बुलाता है तो हम बोलेंगे कि K shell के अंदर 2 L shell के अंदर 4 is it clear valency क्या होगा nearest noble gas जैसा बनने के लिए 4 electron को lose कर सकता है गेन कर सकता है share कर सकता है कुछ तो करेगा पता नहीं क्या करेगा देखेंगे कि क्या करेगा ठीक है तो valency इसका होता है 4 कौन से group में होता है periodic table के modern periodic table के 14th group में आता है और create number 2 में आता है कैसे बोल सकते है यहाँ पर दो ही shell है तो create number 2 में है यह हो गए पूरे चकारवन की जनम कुड़ली सबको यह clear हो गया है carbon is like मैं नहीं तो कौन बैर है कौन इधर है कौन इधर हमाज आ गया चलो great next हम नेक्स पॉंट में ज़्याद ध्यान देना यह हमारा carbon है ठीक है यह हमारा carbon है उन्हों ने यह तो सुना ही होगा कि हर element के एक इच्छा होती है कि वो nearest noble gas जैसा बने पता है न हर element के एक इक इच्छा होती है carbon non-metal है हर element के एक इक इच्छा होती है कि वो nearest noble gas जैसा बने am I right यह चोटी सी बात सभी को पता होगी for example मान लो कि मेरे पास carbon है नहीं मान लेते हैं कि मेरे पास hydrogen है hydrogen की इक्षा है कि वो helium की तरह बने nearest noble gas जैसा जोसी को तो हम valency कहते है न कि वो electron gain करता है या lose करता है lithium की इक्षा होगी कि वो helium जैसा बने example के लिए जो fluorine है उसकी इक्षा होथी कि वो neon की तरह बने यह तो बहुत basic है मैंने आपको last lecture में भी पताया था अब हमारा जो carbon है उसके ज़रा समझने की कोशिश करना दुभी धा है रे है मजबूरी hydrogen helium lithium beryllium boron carbon nitrogen oxygen fluorine neon अब carbon जो हमारा उसके साथ पहुत दिक्का दभाई एक दो तीन चार कदम दूरी पे इसके पास helium है यह कहता है मैं helium बनूँगा I will be like helium यह मैं helium जैसा बनना चाहता हूँ फिर यहीं से exactly चार एक दो तीन चारी कदम पे neon भी है confusion confusion करे तो क्या करे हिलियम बने की neon बने अब जरह एक और पॉइंट से समझने की कोशिश करता है carbon का electronic configuration मैंने आपको बताया था that was 2,4 helium का electronic configuration है 2 neon का electronic configuration है 2,8 अगर हमारे carbon को बनना है helium जैसा अगर carbon को helium के जैसा बनना है तो क्या करना पड़ेगा 4 electron lose करने पड़ेगे lose 4 electron carbon अगर helium जैसा बनना चाहता तो उसको 4 electron lose करने पड़ेगे am I right अब यही carbon अगर हमारा neon जैसा बनना चाहता तो यहाँ पे 4 है और यहाँ पे 8 है तो भाईया याला एट इलेक्ट्रों चाहर इलेक्ट्रों गेंड करना पड़ेगा गेंड फोर इलेक्ट्रों am I right किसी को इसमें कोई दिक्कत है ओ भाईया अब मैंनो आज क्लास में सबी लोग आया गया बच्छा तो 140-150 बच्चे है हमारे आरम बैच में लेकर शकले नहीं दिखाते हो तुम लोग तुम्हारा भी प्यार है मेरे प्रति क्या करें कोई दिन कारबन की दुविदा में है क्या करूं मर जाओं मेरी कोई नहीं है carbon tension में, क्या करूं मर जाओं मेरी कोई feeling नहीं और्य है तेनी feeling चिंता मत कर पखली तेरे feeling का ध्यां रखेगे कि पहला carbon helium जैस्वा डूस्रा carbon जो है वो helium नहीं यहापे neon जैसा बनना चाहे carbon will try to be like neon अभी तरीका नमबर एक समझते carbon wants to be like helium carbon को कैसा बनना है helium जैसा बनना है मैं तुमको थोड़ा सा calculation समझाता हूं थोड़ा सा calculation समझाता हूं यह हमारा carbon यह उसके अंदर के proton ठीक है और यह carbon के अंदर के electron और यह उसका state जैसा अंदर समझने की कोशिश करो carbon के अंदर 6 proton 6 electron carbon है neutral carbon के ओपर कोई charge नहीं 0 charge carbon is very neutral अब यह हमारा carbon है जिसमें 6 proton रहेगा मगर he wants to be like helium तो वो एक electron उसको 4 electron lose करना पड़ेगा न in order to be like helium की तरह बनने के लिए he has to lose 4 electrons lose करना पड़ेगा बात को समझो पहला electron उसने lose क्या 5 electron carbon के ओपर immediately एक positive charge आ गया जब यह अब तुम में को एक सोच के देखो मैंना ऐसा 4 कपड़ा पेन के रखा है मैं एक कपड़ा निकालूंगा तो मैं थोड़ा पतला हो जाओंगा एक और कपड़ा निकालूंगा थोड़ा और छोटा हो जाओंगा पतला हो जाओंगा एक और कपड़ा निकालूंगा थोड़ा और छोटा हो जाओंगा यह रहा सर अब एक ही कपड़ा बचाब मत निकालों नंडिय हो जाओंगे ठीग यह नहीं निकालता हो बात समझ रहे हूँ जैसे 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 कार्बन अपने बाहर से इलेक्ट्रॉन्स लूज करना स्टार्ट करेगा उसका साइच छोटा होते जाएगा नुक्लियर पुल बढ़ रहा है अगला इलेक्ट्रॉन लूज करने के लिए बहुत तकत चाहिए मालों कि छे ही प्रोटॉन है प्रोटॉन में चेंजस नहीं हो रहे है एक और इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया दो पॉजिटिव चाह जागे इमिडिट कार्बन इस फ़र्मिंग कटायन अगला इलेक्ट्रोन लूज करने के लिए और बहुत शक्ति चाहिए साइच छोटा हो गया छे ही है तीन उलेक्ट्रोन अगला अब यहां पर ग़ी अलजागा तीन पॉजिटिव चाह जाएगा अगला लूज करने के लिए 6 है अगला लूज करने के लिए बहुत तक अच्छी है highly unstable इस state में आके जो इक कटायन है highly unstable बहुत unstable है समझ रहे हो atomic mass मतलब होता sum of proton and neutron इन अटो are you people getting it are you people getting it नहीं समझा मेरे प्यारे बुद्धी जीवी लोग जिन लोगो ये बात नहीं समझाओ ध्यान से सुनो बुद्धी जीवी लोग ध्यान से सुनो छे छे डिफ्रेंस किता है 0 का छे पांच डिफ्रेंस किता है 1 का क्या जादा है positive negative positive जादा है एक जादा है छे चार दो का डिफ्रेंस से positive जादा है छे तीन तीन का डिफ्रेंस से positive जादा है चार का डिफ्रेंस से positive जादा है समझ मैं है c plus 1 plus 2 plus 3 क्या है अब जायंत तो सुनू जब carbon electrons lose करते جाएगा ऐसे जैसे carbon electron lose करेगा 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 जब केवल और केवल यह बचेगा तो उसका side छोटा हो जाएगा small side का हो जाएगा हाई नेट चार्ज होगा उसके उपर बहुत ज्यादा पॉजिटीव है ये बहुत अंस्टेबल है इसके बाद ऐसा बनने के लिए ज्यादा नेक्स्ट ये इसके बाद आसा बनने के लिए ज्यादा अच ये कुल मिला के तुम्हें कुछ भी समझनी आया तो तुमको बस इतना समझना है कि carbon के लिए electron lose करना next to impossible अगर वो electron lose करते चला जाएगा तो वो unstable हो जाएगा एक electron के बाद अगला electron lose करने के लिए उसको बहुत ताकच चाहिए more energy इतनी सी बात समझनी तो carbon helium जैसा नहीं बन सकता जीए तो जीए कैसे बिन आपके कोई बात नहीं मैं neon बनूंगी ठीक है मैं neon बनूंगी carbon लाईगा मैं neon बनूंगी ठीक है बन neon बनने के लिए चीजे थोड़ी उल्टी हो जाएगी net negative charge बढ़ते जाएगा electron gain करेगा बढ़ जाएगा gain करेगा बढ़ जाएगा ये भी बहुत unstable होगा मैं ये भी details में समझाऊँ होगा तो चिंता मत करो बहुत energy चाहिए अगला electron को accept करने के लिए वहां lose करने के लिए energy चाहिए था यहाँ पर accept करने के लिए energy चाहिए उल्टा पहले वाले का यह बड़ा होता है और इस पहाई निगेटिव चार्ज होता है उस पहाई पॉजिटिव चार्ज ह varit पहले वाले का उल्टा कि मैं आपको समझाने की कोशिश करूई यह कारबन यह है carbon के उपर 6 proton 6 neutron 6 electron carbon neutral बाव मगर 6 proton है और 1 electron gain किया क्योंकि इसको क्या करना है he wants to be like neon तो neon के पास कितने electrons है 8 electron से total नहीं 10 है तो अभी 6 के लिए 7 हो गया इसके उपर एक positive charge आ गया sorry एक negative charge आ गया एक electron जादा गया फिर carbon ने क्या किया एक और gain कर लिया तो negative charge आ गया फिर proton का number same ही है लेकिन electron बढ़ गया 9 हो गया 3 negative charge आ गया फिर proton का number same ही है बट electron बढ़ गया 10 हो गया ऐसा हो गया neon की तरह लेकिन अब इस पर 4 negative charge है proton और neutron के बीच में चार का difference है क्या जादा है negative जादा है electron जादा है इसलिए negative charge ये अनायन बन चुका है भहिया ये और ये highly unstable है ये भी unstable है कुल मिला के समझ के क्या लेना है जब ये electron gain करेगा negative charge बढ़ते चला जाएगा बढ़ते चला जाएगा बढ़ते चला जाएगा बहुत मुश्किल होता है एक lose करने का देख और sorry एक gain करने का देख और gain करना बहुत ताकत लगती है बच्चों का खेल नहीं है बढ़ा होते जाएगा अगर मैं कपड़े पे कपड़े पे कपड़े पेंता चले जाएगा फेलता जान नहीं चला जाओँगा बहुत negative हो जाओँगा समझ आ गया कुल मिला के बात यह है कि ना यह helium बन सकता है ना यह neon बन सकता है ठीक है ना यह helium जैसा बन पाएगा ना neon जैसा बन पाएगा gain या lose करके तो ना तो यह gain करेगा और ना तो यह लूज करें यह बात है Is it clear? कार्बन की दुविदा क्या करू मैं मर जाओ यह यहाँ पे neon है ठीए प्लीज इसको correct कर ले न क्या करू मैं मर जाओ मेरी कोई feeling नहीं अब भाई करेगा क्या कार्बन तो कार्बन करेगा क्या What carbon will do हमारा कार्बन बोलेगा मम्मा ने नहीं सिखाया Sharing is caring कार्बन की मम्मा ने उसको बचपन में सिखाया तागे sharing ही caring होती है तो लेट से कि हमारे कार्बन है दो electron और यह चार और उसके बाद यूमें हाइड्रोजन आ गया जिसने अपना एक electron उसके साथ share कर लिए फिर दूसरा hydrogen आया वैलेंस से लब बोद आटम सोवर लैप अगर मैं अभी केवल और केवल इसको देखूं तो यहाँ पर मुझे एक दो तीन चार पाच अभी इसको देखो क्या इसके पास दो electron है एक दो यह खुश हो गया similarly hydrogen और helium जैसा बन चुका है ऐसे अगर मैं तीन और hydrogen लगा देता हूँ एक दो तीन अभी को carbon जो है वो भी कैसा बन गया वो गया न काम अब केवल और केवल carbon को देखो ध्यान से केवल carbon को देखो जिसको मैं box में डाल रहा हूँ देखो कितने होंगे एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आठ, नौ, दस नियोन जैसा बन गया मतलब किसी और के साथ sharing and pairing करके यह अपना काम निकाल सकता है तो हमने क्या बोला कि both the atoms hydrogen और carbon hydrogen और carbon, hydrogen and carbon both the atoms attain a noble gas configuration हमारा जो hydrogen है वो helium के जैसा बन गया और जो हमारा carbon था वो neon के जैसा बन गया दोनों के दोनों noble gas configuration को attend कर लेते हैं कैसे कर लेते हैं without generating any net charge on them ना तो वो lose किया ना तो gain किया समझ रहे हो ना तो ketan बनाया ना तो anion बनाया जो पहले हो रहा था which means यह दोनो electrically neutral ही है समझ गये हैं क्या यहाँ पर किसी ने gain किया है electron जो उस पर negative चाह जाएगा नहीं क्या यहाँ पर किसी ने lose किया है electron जिस पर positive चाह जाएगा नहीं तो electron share करके stable हो गया बिल्कुल सहीते जस्वा इन्होंने electron को share किया sharing is carrying समझ रहे हो तो मैं बोलूँगा कि ऐसे bond को हम बोलते है covalent bond ऐसे bond को हम क्या बोलते है we call it as covalent bond तक chemical bond form by sharing of two valence electron महाँ पर कितने electron share होए थे पीछे कर तुमने दियान से देखा होगा यहाँ पर दो electron share हो रहे है यहाँ पर carbon hydrogen के पीश में यहाँ पर भी दो हो रहे है यहाँ पर भी दो हो रहे है यहाँ पर भी दो हो रहे है तो दो मैं बोलूँगा कि तब chemical bond form by sharing of two valence electron उसको हम क्या बोलेंगे between two atoms दो अलग atom के बीच में या दो similar atom के बीच में उसको हम बोलते है covalent bond इसको represent करने का एक और तरीका electron dot structure अब example के लिए समधो कि भाईयो यह एक hydrogen है इसके पास एक electron है यह दूसरा एक hydrogen है इसके पास भी let's say कि एक electron है यहाँ पर दोनोंने share कर लिया न तो क्या मैं बोल सकता हूँ कि इस hydrogen के पास एक electron था इस hydrogen के पास एक electron था दोनों ने आपस में sharing कर ली दो electrons की sharing हो रही और एक बन गया हमारे पास covalent bond यह हमारे पास बन गया covalent bond क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ सोच के बताओ lecture खतब होने के टाइम मैंने एक line बोलूम हो तुम लोगों जो तुम ने बहुत अच्छा लगी गा मुझे पता है यह बाद में बताओं मैं तो देखो दो karışंथ अपस में cell overlap करके एक एक electron को share करके क्या बना देते हैं मुझे पता है यह बहुत हूं इस रहे बहुत है इस हंपे है Winston कि क्या होगी है इसको electron dot structure बोलते है रीचे अब इसी को मैं ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकता हूँ इसको बोलते हैं bond line structure bond line बना के हमने किया तो इसको भी मैं ऐसे भी represent कर सकता हूँ don't worry बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं इस चीजों को अगला देखते हैं एक और example लेके देखते हैं oxygen covalent bond को समझने के लिए एक और example लेते है oxygen का oxygen का atomic number क्या है बच्चो 8 oxygen का atomic number 8 है electronic congregation क्या है 2,6 कि इसको noble gas बनने के लिए 2 electrons gain करना पड़ेगा अभी तो 2,8 बनेगा नहीं है 2,8 बनने के लिए 2 electrons gain करना पड़ेगा right nearest noble gas neon जैसा बनने के लिए तो मानलो कि ये एक oxygen है तुम्हारा जिसका आखरी यहां पे भी एक shell होगा of course जिसमें ऐसे 2 electrons होगे लेगा हम उसको नहीं दिखा रहे diagram में उसको हम नहीं दिखा रहे ठीक है हम last वाला shell ले रहे और ये दूसरा एक oxygen है जिसको मैंने उठा के यहां डाल दिया क्या इंदो लोगे बीच में sharing हो रही है दो इलेक्ट्रों के लेखो अब तुम्हें चाहिए तो तुम यहां पे यहां पे ऐसे 2 बना लो या फिर यहां बना लो बात ही किया तो क्या मैं ऐसे कह सकता हूँ तो पेर साफ एलेक्ट्रों आशेर पेर नमबर 1 पेर नमबर 2 पेर में जोड़ी ना तो यह पेर नमबर 1 पेर नमबर 2 दो पेर आफ उक्सिजन दो पेर आफ एलेक्ट्रों शेर हो रहा है तो दो कोवेलेंट बनेगा कितने कोवेलेंट बनेंगे फिर दो कोवेलेंट बनेंगे इसको मैं ऐसे भी रिप्रेजन कर सकता हूँ ऑक्सिजन के पास बाहर में कितने थे छे एलेक्ट्रॉन्स थे तो दो चार छे दूसरा ऑक्सिजन के पास भी कितना था दो चार छे फिर से एक बार इसको मैं ऐसे भी रिप्रेजन कर सकता हूँ ऑक्सिजन के पास बाहर में छे एलेक्ट्रॉन्स थे तो दो चार छे दूसरे ऑक्सिजन के पास भी बाहर में कितना एच्छे है तो दो चार छे इनके बीच में बॉंड बन गया और क्या मिल गया हमें कोवलेंट बॉंड इसको मैं ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकता हूँ डबल लाइन बना के डबल बॉंड गॉट इट अगर एक बार में समझ नहीं आ रहा है तो डोंट वरी रिपीट करेंगे पूरा चैप्टर रिपीट कर देंगे चिंता मत करो मगर एक बार खतम होने दो थैंक्स पूरा चैप्टर रिपीट कर देंगे बस एक बार खतम होने दो ठीक है अगर नहीं समझता है बिंदास बोलना कि भाया इस चैप्टर को रिपीट करो लेगी पूरा चैप्टर होने के बाद कि जितना समझ सकते हैं समझ लेते हैं फिर जब होगा तो आर अभी होने दो एक बार पिर बोलो बिंदास मैं हुना अपना ही है किसी का और खानी है समझ लगा न तुमको जो रिपीट करवाना होगा बिंदास बोलना होगा रिपीट टाइम रहेगा करेंगे किसी का नहीं अपना ही है सब ओके चलो आगे बढ़ते हैं पढ़ाने के एक्जाम्पल के लिए लेके देखते है z is equal to 7 electronic configuration क्या होता है 2,5 इसके इंदर 3 electron अब देखो 5 है तो कितना gain करके 8 होगा 6,7,8 3 electrons gain करना पड़ेगा 3 electrons gain करना पड़ेगा तो देखिए यहां पर इसके 3 और इसके 3 इसके पास यहां पर 3 है इसके पास यहां पर 3 sharing and pairing हो गया covalent bond is always formed by sharing and pairing of electrons तो यहां पर 3 pairs of electrons shared हुए है कितने? 3 pair of electrons shared हुए है इसके करन जो बना है उसका हम बोलेंगे triple covalent bond क्या बोलेंगे? यहां पर 3 covalent bond बना है, 3 pair है मतलब number of electrons कितने होंगे? 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 electrons होगा इसको हम ऐसे represent कर सकते है इस nitrogen के पास 1, 2, 3 ठीक है? यह 3 और यह 2 5 है न बहार दूसरे nitrogen के पास 2 और यह 3 1 bond, 2 bond, 3 bond इसको हम ऐसे भी represent कर सकते है बना करके Is it clear? triple bond है यहां अब मिठेन वाला याद करो carbon था red वाले जो भी electron है वो किसके? carbon के है एक hydrogen आया है green वाले electron के साथ अब देखो यह hydrogen खुश है अगर मैं खाली-खाली इस hydrogen को देखो तो देखो इसमें 2 हो गए यह helium की तरह बन गया दूसरे एक hydrogen आया इसके पास भी 2 electrons है यह भी खुश है एक और hydrogen आया है यहां से इसके पास भी 2 electron है यह खुश है एक और hydrogen आया है नीचे से यह भी खुश है इस तरीके से मैं structure बना सकता हूँ यहाँ पे हमने blue color से दिखा है blue color के slide पे आपको दिखनी रहा है इसके अलाबा इसको line structure बोलता है एक और है cross dot structure dot cross structure वो कैसे होता है कि carbon के सारे electron जो 4 electron है last cell में उसको मैंने red color से दिखाया देखो carbon के सारे electron को मैंने red color से दिखाया है यहाँ पे दिखाया है यहाँ पे दिखाया है red color से दिखाया है और hydrogen के सारे मैंने green color के cross से दिखाया है एक्जाम में जो पूछेंगे वो बनाना है आपको मैं सारे प्रैक्टिस कराऊंगा टेंशन मतले मैं आपको सब सिखाने वाला हूं मुझ पर भरुसा रखो बस चिंता मुक्त हो करके पड़ो ठीक है इस इट क्लियर टो एवरिवन मेंशन नहीं होगा तो ये वाला बनाना सबसे असान है नहीं ले सकते हो अगर हाइड्रोजन का डॉट ले लो तो दूसरे का क्रॉस लो मिक्स अप मत करो किसी का डॉट तो किसी का क्रॉस अलग अलग रखो ठीक है लेर हो गया आयोनिक बॉंड लास्ट लेक्चर में पढ़ लिया था देसिस कोवलेंट बॉंड मजा आया एक और पॉइंट कवर करते हैं वर्सेटाइल नेटर अफ कार्बन अब वर्सेटाइल ए जो बड़े कमाल के प्रॉपटिज तो कार्बन वर्सेटाइल मैं पाच ऐसे पॉइंट्स तुम्हें बताऊंगा सब होगा बेटा कुल्शुम होगा बहन सब होगा 20 के 20 चैप्टर के एक्सरसाइज लोंगा मैं वापस एंड उनके प्रिवेस एर कोश्चन्स लोंगा मैं 20 के 20 चैप्टर के हर एक कोश्चन पर डिसकर्शन करूँगा I will discuss each and every कोश्चन वर्सेटाइल का मिनिंग नहीं पता तुम लोगो पांच रीजन देखेंगे फिर पता चाजाएगा कि कार्बन वर्सेटाइल क्यों है ठीक है वो होते है न कुछ लोग केते हैं मैं बड़ा वर्सेटाइल प्रस्नालिटी वाला हूं मतलब कि मुझे कहीं भी यूज कर लो मुझे कोई दिक्कत नहीं है मल्टिपल यूज जिसका हो सकता उसको वर्सेटाइल बोले तो आज तक अब ध्यान से सुनो बात को आज तक कार्बन वर्सेटाइल की वह इसके पांच खारएं आज तक जो नंबर नोन नंबर ऑफ कार्बन कंपाउंट्स है दैट इस 10 मिलियन मतलब 1 करोर हम लोगों को लगबग एक करोर कार्बन कंपाउंट्स के बारे में पता है नोन मतलब जिसके बारे में पता है वाननोन कितने होंगे पता नहीं ठीक है भाईया छोटे से मिधेन से ले करके तुम्हारे शरीर के DNA तक बेंजीन फिनॉल बहुत सारे और्गेनिक कंपॉंड सब में कारवन पाया जाए ठीक है यह जो नंबर है यह जो 10 मिलियन का नंबर है दस करोड का जो नंबर है यह दुनिया बर के सारे elements को मिला करके जो compound बनते हैं जो भी हमने को पता है उन से बहुत जादा है it is larger than the total number of compound formed by all other elements बाकि सारे elements बिलके जो compound मनाता है उस से यह बहुत ज़्यादा है पहला region समझा है carbon versatile क्यों है क्योंकि बहुत सारे compound मनाता है 10 million plus compound बनाता है पहला region समझा सबको why carbon is a versatile element just let me know दूसरा रिजन तब प्रॉपर्टी एक कारवन की एक प्रॉपर्टी है एक्रेक्रेस्टिक्स ऑप कारवन में अब हम लोग कुछ कारेक्रेस्टिक्स ऑफ कारवन पढ़ देवाले है प्रॉपर्टी नमबर एक कारबन के पास एक property जिसको मुझते catenation power यह power यह word जो लिखा न है this is power not power मैं सभी कर देता हूँ power this is catenation power भाया catenation power मतलब क्या है कि एक बिल्ली जो इंगलाइंड के नाम के देश में रहती है वो नहीं catenation power का मतलब है कि कारबन के पास एक unique ability है कि वो बहुत strong covalent bond बना सकता है दूसरे कारबन एटम के पास साथ multiple कारबन एटम के साथ मतलब यह कारबन इसके साथ जोड़ सकता है यह इसके साथ यह इसके साथ ऐसे एक लंबा chain बना सकता है chain ही नहीं यह एक और नीचे कारबन ऐसे जोड़ सकता है ऐसे बहुत सारे carbon एक साथ जूड सकते हैं इस power को बोला जाते है catination power carbon के पास यह unique ability है कि यह catination दिखाता है silicon के पास भी एई बट carbon के पास है बहुत high capacity है अपने साथ ही pair बनाने का तो ये characteristic हो गया versatile है बाई एक समझमे है है पहला बहुत सारा compound बनाता है दूसरा अपने साथ ही बहुत सारे compound link bond बना सकता है covalent bond अपने साथ बहुत सारे बना सकता है और इसका पर्टिकुलर नाम है catenation power मैं जब 10th में था तो में को यह नहीं आथ था मेरे exam में यह definition पूछा था कि what is catenation power यह definition है उसका मैंने लिख क्या था मैं number कट गया थे next वाला अब यह जो covalent bond होता है ना carbon carbon के बीच में जैसे मान लो कि यह दो carbon है यह जो दो carbon है इनके बीच में जो यह bond है यह bond बहुत strong होता है और stable भी होता है यह भी याद रखने ऐसा नहीं कि it will be a weak bond it is a strong and stable bond next second point carbon जो है ना वो open chain बना सकता है eletrop is not versatile वाला तुम लिख सकते हो बट avoid करना ठीक है carbon compound जो होता है point बढ़ाने के लिख सकते क्रेटी वो open chain बनाता है वो close chain भी बनाता है यह open chain मतलब पहले open chain अच्छे से समझते है फिर close chain समझेगे open chain में जो बनाएगा न वो भी कैसा हो सकता है it can be straight या फिर branch straight chain जैसे कि यह देख रहे हो खुला हुआ है इधर कही branches दिख रहा तुमको नहीं न यह हो गया straight chain branch chain मतलब यह branch chain है देखो यहाँ पे branch है न यह हो गया branch इसके अलावा यह close भी बनाएगा close chain होगा वो रिंग structure में होगा कुछ ऐसे circle जैसे दिख रहा बंद है एक दूसरे दोनों एंट से close है कौन सा वाला पॉइंट नहीं समझा सौम काम के सौम लास्ट में बताना कौन सा वाला पॉइंट नहीं समझा मैं रिपीट करते हैं ठीक है ений लेन्ट का के साथ बूसरे कारवन opini के साथ बहुत स्ट्रों होता और बहुत ही स्टेबल होता और ऐसे बहुत साथरे कारवन के साथ बना सकता उसको catenation power कहते हैं तीसरे point में तुम थे चलेगा कुलसु कारवन कारवन के बीच में single bond हो सकता है कारवन कारवन के बीच में double bond हो सकता है कारवन कारवन के बीच में triple bond हो सकता है अगर single bond होता है तो उसको alkane बुलाते double होता है तो alkane और triple होता है all kind ये अगले lecture में पढ़ेंगे आभी नहीं बनाएगा तीन से ज्यादा पॉंड रहा है अगला वाला है कि क्योंकि carbon का जो valency है वो tetravalent tetravalent tetra इस word का मतलब होता है four tetra इस शब्द का मतलब होता है four valent इस word का मतलब है valency क्योंकि जो हमारा carbon है वो tetravalent है उसकी valency चार है तो carbon atom बना सकता है मतलब यहाँ पर bonds होगा हो ऐसे it can form bonds ठीक है with four other atom चार और atom के साथ बना सकता है ये चार अटम carbon हो सकते या फिर कुछ और हो सकते एक्जामपल समझाता हूँ ये carbon है ये चार bond बनाएगा अब ये चारो bond carbon के साथ हो सकता है it is possible कि ये carbon है ये bond बनाएगा ये hydrogen हो सकता है ये भी hydrogen हो सकता है ये भी hydrogen हो सकता है ये भी hydrogen हो सकता है ऐसे भी कर सकता है ये चार और बनाएगा एक हाइड्रोजन है एक क्लोरीन है एक हाइड्रोजन है एक हाइड्रोजन है या फिर दीचे एक कार्बन है ऐसे भी हो सकता है कुछ भी कर सकता है चार और बनाएगा और किसी भी तरीके से बना सकता है गाट इग्जाम्बल के लिए दिखते हैं कार्बन ने चार हाइड्रोजन के साथ एक बॉंड बनाया इसको अमलों बोलते हैं मिथेन फिर इस कार्बन ने एक हाइड्रोजन लूज किया और उसके जगे क्लोरीन ले लिया इस हाइड्रोजन के जगे क्लोरीन ले लिया इस compound को बोलता है chloromethane नाम में ज़्यादा interest मतलो बाद में सखा दूँगा नाम कैसे लिखते है We have to learn IOPSC nomenclature एक और hydrogen lose किया 2 chlorine 2 hydrogen It is called as dichloromethane Di मतलब 2, chloro मतलब chlorine, methane methane ही है लेकिन 2 chlorine है इसके पास ऐसा एक और hydrogen lose किया 3 chlorine 1 hydrogen इसको बोलेंगे trichloromethane एक और lose किया 4 के 4 chlorine हो सकता है tetra chloromethane समझ रहा हूँ? tetra chloromethane देखो नीचे अरे भाईया जाओ कहां जाओ उस खुरसी आ रहा है देखो अरे यार खटी जाता है जादू गरता है जादू जादू कहां गई तू यह हो गया Got it So these are the reason ऐसे oxygen हो सकता है nitrogen हो सकता है sulfur हो सकता है halogen हो सकता phosphorus हो सकता कोई भी हो सकता है और इस तरीके के bond बनाएगा Is it clear to everyone? Hello कुल्चुम आज़ और में doubt पूछो आज़ बच्चा raise hand पे आज़ा doubt पूछ ले Tetra Manjay 4 Always 4 Yes Hello I consume कैसे हो Yes sir Chor से बोलना थोड़ा बार भीरे आरी है Now sir hello Yeah Sir हमने versatile nature of carbon compound पढ़ा था जिसमें हमने 5 regions पढ़े थे कि carbon compound versatile क्यों होता है इसके अलाबा हमने पढ़ाई किया था about different properties छोटे-बोटे right कि carbon से क्या बनता है नहीं बनता है carbon का presence कैसा है यह चीज़ों के बारे में हमने बात किया last lecture आज के particular lecture में हमने 2 चीज़े बात करनी है एक हमें बात करना hydrocarbon और एक हमें बात करना saturated और unsaturated hydrocarbon के बारे में ठीक है चलो के अंदर बहुत सारे और भी elements हो सकते हैं होता है ओके सब में होना जरूरी नहीं लेंगे थोड़ा बहुत यह थोड़ा यह ज्यादा अगर किसी में रहेगा तो ऐसे compounds को compound which contain only carbon and hydrogen जिसके पास carbon और hydrogen ही होगा उसको हम hydrocarbons कहेंगे सिंपल है hydrocarbon मतलब तुम लोगों को समझ में आ गया कि what do you mean by hydrocarbon hydrocarbon इस शब्द का मतलब क्या है सबको समझ में आ गया बाई ऐसा compound जिसमें hydrogen भी है जिसमें आपका carbon की ऐसा कोई भी compound जिसके अंदर आपको hydrogen as well as carbon अगर देखने को मिल रहा है तो ऐसे compound को हम क्या कहेंगे we will call it as hydrocarbon इसे क्लियर क्या हो गया कैसे होता है कि यह कैसे हुआ था बदा नहीं कैसे हुआ था ब्लैक कलर दिख रहा था खाली बगवान जाने है ठीक है is it clear to everyone सब कोई बात समझ आ गया यह छोटी सी बात सबको समझ में आ गई प्रियंका मैवीश everyone next point देखो hydrocarbons are the simplest and fundamental organic compound आपके जो hydrocarbon होते है हम तीन hydrocarbon देखो यहाँ पे only एक शब्द है किसी ने इस पर ध्यान दिया किसी ने इस पर ध्यान दिया नहीं दिया ideally don't know लेकिन ध्यान देने वाली चीज़ है यहाँ पे एक शब्द था only ठीक है उसको ठीक है तो यह जो hydrocarbons आपके होते हैं यह simplest प्रकार के fundamental organic compounds होते हैं the simplest प्रकार of organic compounds these are also called as parent compound इसको parent hydrocarbon भी कहते है parent compounds भी इनको बोला जाता है in organic compounds ठीक है अब यहाँ पे हमने तीन statement बोला था मैंने पहले आपको बोला कि वो compound जिसमें only मतलब खाली hydrogen and carbon होगा उसको हम hydrocarbons बोलेंगे ठीक है यह मैंने कहा था है hydrocarbon का spelling क्या होगा hydrocarbon सही है इसके अंदर क्या होगा यह main main होता है ठीक है और इसको हम लोग parent भी कहते है parent compound भी कहते है यह मैंने कुछ चीज़ आपको बताए है अब हम classification कैसे कर सकते है hydrocarbon का मैं तुम्हें छोटा सा पहले classification कहता हूँ कि hydrocarbon can be called as दो type में हम बाढ़ सकते है इसको पहला हम बोलेंगे saturated एक simple वाला मैं आपको बता रहा हूँ जो आपको याद रखना है बाकी अगर आप complicated वाला भी याद रखोगे तो भी चलेगा saturated और एक होगा unsaturated saturated saturated में आपका एक ही आजाएगा alkene और unsaturated में आपके दो आजाएँगे एक होगा alkene और एक होगा alkene और एक होगा alkene is it clear to everyone इतना छोटा सा याद रख सकते हो यह छोटा वाला याद रख सकते हो alkene उसको हम बोलते हैं जिसमें दो carbon के बीच में single bond होगा alkene उसको हम बोलते हैं तो هम लोग alkene और alkene उसको हम बोलेंगे मैं थोड़ा सा screen पर अगर अब को नहीं दिख रहा होगा तो ये वाला alkene लिखा हुए लास्ट में इसमें क्या होता है कि कहीं भी एक बार triple bond होता ही होता है ठीक है यह एक simple है यह आप याद रख सकते हो इतना यह बहुत simple वाला था थोड़ा सा complex करता है इसको कि आपको 11-12 पढ़ने में आसानी हो थोड़ा सा इसको complex करता है hydrocarbons ठीक है hydrocarbons को हम दो काटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं एक होगा open chain hydrocarbons अब थोड़ा सा broadly देखते हैं चीजों को दूसरा हम बोल सकते है close chain ring structure cyclic hydrocarbon कीग है close chain ring structure cyclic hydrocarbon थोड़ा सा broadly देख रहा है अब यह close chain वाला यह हूग example यह यह जो भी है इसका नाम जो भी है यह भी example है पीछे अब देखरो close chain structure में है इसको एक example है हमारे पास cyclohexane है एक है benzene नाम में अभी interest मतलो इग्णोर करो नाम को ठीक है अभी नाम को इग्णोर करो दूसरा हम अगर open chain की बात करें तो it can be classified as saturated as well as unsaturated उसको हम कैसे classify कर सकते हैं एक होगा हमारा saturated एक होगा unsaturated जो मैंने आपको बताया था बाकी छोड़ के सीधे उसके बाद saturated में क्या होता है carbon carbon के बीच में single bond होता है और इसको हम लोग alkane कहते हैं क्या कहते हैं इसको हम लोग alkane जैसा कि मैं आपको अल्रेडी बता चुका हूँ उसका unsaturated अब देखो alkane क्या होगा यहाँ पर लिखा है कि hydrocarbon in which देखो ध्यान से all four valence carbon atoms are satisfied by single bond are called as saturated मतलब देखो कहीं पे भी आपको single के अलाबा कोई और मिलेगा ही नहीं इसको कोई update चालोगा इग्नोर कर सबको मैं बता ठीर चलो यहाँ पर देखो तो अगर दो carbon के बीच में कहीं भी अगर single bond होगा तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे alkane बोलेंगे खाली single bond ही होगा इसमें और कुछ होगा ही नहीं जितने भी carbon हो let's say इतने सारे carbon है इन सब के बीच में single bond ही होगा सब के बीच में single bond ही होगा तो unsaturated मतलब क्या होता है कहीं भी एक बार at least 2 carbon के बीच में मेरे सब्दों पर ध्यान दो मेरे शब्द बहुत important है मेरे शब्दों पर ध्यान दो मैंने कहा कि कहीं भी एक बार किनी 2 carbon के बीच में double bond आना चीह पर आंका कहीं भी दो बार किनी दो carbon के बीच में एक बार double bond अगर आ जाता है तो उसको हम लोग बोलते है unsaturated ठीक है और कहीं भी एक बार अगर किनी दो carbon के बीच में अगर triple bond आ जाता है तो वो भी unsaturated ही होता है अगर double bond है तो उसको alkyne बोलेंगे और अगर triple bond है तो उसको alkyne बोलेंगे आली is it clear? alkyne और alkyne clear हो गया यह वाला समझ मैं आगे है सबको तो उसका definition यहाँ पर लिखा हुआ है ठीक है मैं हड जाता हूँ screen पर से कि आपको दिखे तो hydrocarbons having double और triple bond अगर आपसे कोई पूछता है कि what is unsaturated यहाँ पर अन लिखना भूल गया है unsaturated कोई भी अगर आपसे पूछता है कि what are unsaturated hydrocarbons तो आप बोलोगे ऐसे hydrocarbons जिसमें दो या triple bond हो सकता है कि नहीं दो carbon के बीच में at least एक बार उसको unsaturated hydrocarbon बोलेंगे is it clear सबको समझ में आ गया तो classification of hydrocarbon ना अब हमें समझना है कि यह क्या है यह क्या है यह क्या है डिटेल अलकीन इसी को हमें समझना और इनको ही हम hydrocarbons बोलते हैं इनको हम लोग hydrocarbons बोलते हैं इन में से classification of hydrocarbons में हमने alkane देखा हमने alkene देखा और हमने alkane देखा हमने देखा यह alkane उन चीजों को कहा जाता है जिसके अंदर carbon carbon के बीच में single bond होगा अच्छा एक और बात मैं आपको बता नहीं बूलिए majority जगे अब देखोगे तो animation के थ्रू नहीं पढ़ाया जाता है लाइब में अगर आप देखोगे न तो animation के थ्रू नहीं पढ़ाया जाता लाइब में मगर आप अगर अपने class की बात करोगे तो science में मैं make sure करता हूँ कि कोई भेदभाव ना हो आप लोग को जितना जादा मैं चीज़ों को animate करके ब्राबर प्रॉपर तरीके से पढ़ा सकूँ वो ऐसी तरीके से मैं आपको पढ़ाता हूँ I always make sure this तो please इस बात का ध्यान रखो कि इसका better utilization करना और अपने friends को refer करना मेरी एक छोड़ी से एक और इक्षा है वो इक्षा तुम पुरी कर सकते हो कि आपके स्कूल में जो 9th के बच्चे होंगे ठीक है आप कोशिश करो कि आपने से हर एक बच्चे के स्कूल से at least 10 students आपके जो जुनियर हो वो आके हमारे 10th standard में जॉइन कर ले इतनी मज़ा आता हो ये बड़ा मज़ा आ जाये जो फिर ठीक है ठीक है आपके 9th standard के जो भी जुनियर सुनगे आपके स्कूल से at least 10 ऐसे बच्चे हो जो हमारे पास अगले साल के बैच में इन्रूल कर ले ठीक है ये तो आप मेरे लिए करी सकते हो क्योंकि वो आपसे पूछने आएंगे ये आप कर सकते हो मेरे लिए चलो ये भी नहीं कि आपको उसके बदले भी चल ठीक है चलो आगे बढ़ता है तो alkane is something जिसमें carbon carbon का single bond होगा अब मिनी बात समझना जड़ा इस बात को यहीं पर समझना ठीक है कि ये carbon है ये carbon है इनके बीच में single bond है ये कितने भी carbon हो हमेशा single bond ही रहेगा लेकिन alkene की अगर मैं बात करूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि carbon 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 हर जगे double bond होगा ऐसा ज़रूरी नहीं है कहीं भी मेरी बात ज़रा ध्यादा समझना कहीं भी at least एक बार या दो बार double bond हो सकते एक बार या दो बार double bond हो सकते at least एक बार भी हो गया तो उसको हम alkyne बोलेंगे वो alkyne नहीं गएगा similarly यहाँ पर कहीं भी एक बार triple bond हो गया तो alkyne हो जाएगा ठीक है इट विल भी not चलो तो general formula अगर मैं alkyne की बात करूँगा तो that is cn h2n plus 2 तो बोलो कि भी यह क्या है तो यह एक ऐसा चीज है जो तुमको याद करना है जब लेक्टे से यह खतम होने वाला रहगा तब तुम्हें समझ में आ जाएगा ठीक है अब ध्यान से समझना अब बात को समझना ध्यान से ठीक है मैं फिर से स्क्वीन पर से थोड़ा सा साइड हो जाऊँगा कि आपको चीजे थोड़ी अच्छे से समझ में है यहां मैं देको एक शब्द लिखा हुआ है generally unsaturated hydrocarbons are more reactive than the saturated one मतलब कि यह वाले जो होंगे जो alkyne और जो alkyne होते हैं वो ज़ादा reactive होते हैं okay alkyne and alkyne are more reactive than this alkyne unsaturated वाले ज़ादा reactive होते हैं किससे saturated से इस सब्द को याद रखना mcq में पूछा जा सकता है कि which one is more reactive alkyne या alkyne या alkyne तो उसको alkyne and alkyne are more reactive इसके अलावा लिखा है कि alkyne contain two hydrogen atom less there compared to the corresponding alkynes और alkynes contain two alkyne होगा है ठीक है मैं आपको यह समझाने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे जो दो line लिखे हुग है न यह दो line में थोड़ा सा printing mistake है मैं आपको यह दोनों line समझाने की कोशिश करता हूँ ठीक है बालको बालको जरा बात को समझना अगर मैं एक example लेता हूँ ठीक है अगर मैं यहाँ पे n is equal to let's say 2 ले लेता हूँ ठीक है बच्छू मैंने n is equal to 2 ले लिया मुझे बता हो यहाँ पे क्या बनेगा c2 h2 into 2 plus 2 यह होगा तो यह क्या बन जाएगा 4 plus 2 that will be c2 h6 am I right पीटा कैसे बनता है sharing of electrons है सथकूर्ती मैं बाद में बता दूँगा आप तक वो पढ़ाया ही नहीं कि double bond कैसे बनता है triple bond कैसे बनता है ठीक है पढ़ाया ही नहीं है चलो तो यह हो गया अगला देखो गर मैं यहाँ पे जो general formula है में अगर मैं n is equal to 2 लेता हूं तो what I will get यहाँ मुझे क्या मिलेगा देखो c2 h2 into 2 तो यह क्या हो जाएगा c2 क्या एक line मैं बोल सकता हूं कि इसके अंदर same number के लिए alkane और alkene के अंदर 2 hydrogen का अंतर है difference of 2 hydrogen अगर मैं इसको मिटा देता हूं पूरा यह c2 h6 लिख देता हूं खाली ठीक है n is equal to 2 लेता है तो c2 h6 होता है यहाँ पे अगर n is equal to 2 लेता है हम यह हो जाता है c2 h4 क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि यहाँ से यहाँ के बीच में 2 hydrogen का अंतर है अब यहाँ पे भी अगर मैं n is equal to 2 ले लेता हूं तो यहाँ पे क्या होगा मुझे बताओ calculate करूं तो मैं तो calculation आता है न यह जो calculation आता है तुम लोगो फट्टे करो c2 h2 into 2 minus 2 तो यह हो जाएगा c2 h4 minus 2 तो c2 h2 am I right c2 h2 हो जाएगा तो क्या मैं बोल सकता हूं कि यहाँ से यहाँ के बीच में अगर मैं n is equal to 2 ले रहा हूं c h right मैं कह सकता हूं तो क्या मैं एक generic statement बोल सकता हूं कि भाई अगर मैं एक alkyne लेता हूं बात तमझना जो मैं बोलना चाहा हूं कि alkyne से alkyne तक जाने में alkyne से alkyne में जाने तक 2 hydrogen का अंतर है फिर alkyne से alkyne तक जाने में 2 और hydrogen का अंतर है लेकिन अगर directly मैं यहां से यहां जाता हूँ तो चार height हो जाता हूँ क्या मैं यह बूल सकता हूँ क्या मैं ऐसे बूल सकता हूँ जल्दी बताओ क्या इनके जगे कोई भी हाँ इनके जगे कोई भी random letter ले सकता है समझ आ गया अब मैं तुमको यह बताता हूँ हमने पढ़ा कि hydrocarbons हमने पढ़ा कि hydrocarbons can be saturated फिर हमने पढ़ा कि hydrocarbons can be unsaturated तुम मैं से किसी नहीं पूछा कि भईया इसको saturated क्यों बोलता है फिर हमने पढ़ा कि saturated में हमारे पास है alkane alkane हम किनी वो चीश को बोलेंगे जिसमें carbon-carbon single bond होगा फिर हमने पढ़ा कि unsaturated में हमारे पास दो माल material है एक है alkane alkane और एक है alkane alkane हम किसी को भी बोलेंगे जिसमें carbon-carbon at least एक double bond होगा alkane हम किनी उन्च को बोलेंगे जिसमें carbon-carbon at least एक triple bond होगा saturated अगर मैं यहीं पे आपको याद दिलाओ एन इस इक्वल टू वाला जब हमने लिया तो c2h6 था c2h4 था और यहापट c2h2 था क्या अगर अब ध्यान से देख रहे हो तो क्या आपको भी यह बात समझ में आ रहा है कि यह hydrogen से भरा पड़ा है यह दोनों में hydrogen की कम as compared to बाकी दो इसके मुकाबले और इसके मुकाबले इसमें ज़्यादा hydrogen है क्या आपको यह समझ में आ रहा है मतलब मैं ऐसा कह सकता हूँ कि this is saturated with hydrogen उतने ही number of carbon के लिए n मतलब number of carbon n से हमारा मतलब क्या था n से जो हम लोग n ले रहते n मतलब हमारा carbon ही था न तो same number of carbon के लिए दो ही carbon के लिए तीन cases में तीनों अलग-अलग के लिए ठीक है hydrogen का difference है तो what I can say I can say कि there is a difference of hello whole हाँ ठीक है so for the same number of carbon what I can say कि there is a difference between the number of hydrogens right there is a difference in the number of hydrogen so I can tell कि it is saturated with hydrogen यह समझ आ गया कि what do I mean by saturated कि hydrogen से भरा पड़ा है यह हो गया हमारा saturated is it clear तो अगर तुमने ध्यान दिया होगा तो मैं अब तब तब तुम्हें दो चीजे बता दी मैंने सबसे पहले तुम्हें अच्छे से बता दिया कि hydrocarbons हम किसको कहते हैं और फिर मैंने तुम्हें अच्छे से बता दिया कि alkene क्या होगा एक general alkene क्या होगा और मैंने तुम्हें बता दिया कि alkane क्या होगा right साधी साथ मैंने general formula भी बता है सब लोग जनरल फॉर्मूला याद करेंगे एक बार it is very important to learn कि एलकेन का जनरल फॉर्मूला है cn h2n plus 2 एलकेन का है cn यह आगे 11 टोज में बहुत काम आएगा अभी याद कर लो जिन्दगी बर काम आएगा alकाइन का है cn h2n याद करो फटक से याद करो अभी बाते करना बन करो तो देखो यह जो elk है न अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो even मैं बात करता हूँ alकेन की या मैं बात करता हूँ alकाइन की alकीन की या मैं बात करता हूँ alकाइन की तो अगर अब ध्यान से देखोगे तो ये A M E है, ये E M E है और ये Y M E है तो बस एक ही फरक है, A E Y, इतने का फरक है, राइट, बाकी सब तो सेम है भाई अब कैसे याद रखेंगे कि L K N में single bond होता है, A B C D में अगर मैं alphabetically arrange करता हूँ तो ये पहले आएगा, E second number पे आएगा, alphabetically arrange करने से और Y third number पे आएगा तो ऐसे भी मुझे याद रहेगा कि ये single bond, ये double bond, ये triple bond Is it clear? यहाँ तर clear होगे अब ये जो elk है ना बच्छो, elk represent करता है number of carbon कैसे मैं आपको बताता हूँ elk जो है, वो number of carbon represent करता है और इसको हम root word बोलते है अगर आप ध्यान से देखोगे तो we have elk, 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 elk ये represent करेगा number of carbon भाया कैसे number of carbon represent करेगा? ये अच्छा सवाल है तो मैं अभी समझाता हूँ कैसे? जैसे मान लो कि हमारे पास carbon compounds है with एक carbon उसके लिए हम elk के जगे लिखेंगे myth, 2 carbon, it, 3 carbon, prop, 4 carbon, but, 5 carbon, tent, 6 carbon, hex, 7 carbon, hept, 8 carbon, oct, 9 carbon, non, 10 carbon, deck अब तुम मुलोगे बढ़िया, मतलब? मतलब कुछ ऐसा समझो अगर मेरे पास एक carbon वाला है तो मैं myth के आगे लगा सकता हूँ अगर मैं myth के आगे लगा देता हूँ, यह नहीं, यह नहीं, यह नहीं होगे अगर मैं myth के आगे लगा देता हूँ यह नहीं, यह नहीं होगे अगर मैं लगा देता हूँ, यह नहीं होगे तो एक carbon वाला, इसमें से यह दो possible नहीं है, यह मैं बता रहा हूँ लेकिन example के लिए एक carbon वाला methane, methane,.. alcohol, alcohol यी होगये एक alcohol यह उलकान माल लो कि अगर दो वाला है तो Ethereum Ethene और Ethan समझ लेओं अगर तीन वाला है तो हमारा हो जाएगा propane प्रोपीन और प्रोपाईन दो वाला है चार वाला है तो ब्यूट एन अगर ब्यूटीन समझ मैं आरहे बात बात समझ मैं आरहे जो भी बताने की कोशिश कर रहे हैं यहापे वो समझ मैं कि मिथ जब भी आप तुम पढ़ना तो तुम समझ जाना कि given compound alkane हो, alkene हो या alkane हो कोई फरिक नहीं पढ़ता है number of carbon will be always one अगर आप इत्थ पढ़ना तो हमेशा समझ जाना कि number of carbon is always two starting में, अगर आप कहीं पे भी prop पढ़ते हो तो आप समझ जाना कि number of carbon is three अब example के लिए मैं तुम्हें बताता हूँ कि अगर मैं तुम्हें कहीं लिखके दे रहा हूँ ठीक है but तीन इसमें तुम मुझे बिना सोचे समझे बताओ ठीक है कि कितने carbon होंगे, carbon बताओ but देखके तुम्हें समझ में आगया होगा कि इसमें चार कार्बन होंगे यहाँ पर चार कार्बन के लिए ब्यूट हो और यह नहीं देखके तुमको यह समझ में आगया होगा कि इसमें जहां कहीं पी तो at least carbon carbon double bond एक बार तो जरूर होगा and it's एक अलकीन यह तुम्हें समझ आगया होगा example एक और लेता है अगर मैं तुम्हें कहता हूँ hexane तो तुम्हें क्या समझ में आता है hex देखके तुम्हें यह समझ में आ जाएगा कि भाई यह जो है इसमें number of carbon atom कितने होगी 6 होगी और a नहीं देखके आपको यह समझ में आ जाएगा कि सारे carbon के बीच में अगर 6 carbon भी है तो उनके सब के बीच में single bond ही हो right एक और example लेता है बात समझने के लिए ठीक है अगर तुम कहीं भी पढ़ लेते हो इथेन इथीन समझ पढ़ लेते हो इथ देखके तुम्हें समझ में आ गया कि 2 carbon है at least और इए नहीं देखके तुम्हें समझ में आ जाएगा कि कहीं पे भी at least एक बार तो यहीं पे double bond होगा right और एक example लेते है विदिका अगर तुम कहीं भी पढ़ लेते हो let's say कि paint time तो paint देखके तुम्हें क्या समझ में आ जाएगा कि total number of carbon 5 है 1,2,3,4,5 why यह नहीं देखके तुम्हें समझ में आ जाएगा कि इनमें से कहीं पे at least एक बार triple bond होना ही होना कहीं पे at least एक बार triple bond होना am I right कहीं भी हो सकता है यहां हो सकता है यहां हो सकता है बात समझ आ गया तो ये वाले टॉपिक जो मैं तुम्हें बताना चाहरो रूट वर्ड ये समझ आगे है सबको अब याद करो मिथ एक कारबन इत दो कारबन, प्रॉप तीन कारबन ब्यूट चार कारबन, पेंट पाँच कारबन हिक्स छे कारबन, हेफ्ट साथ कारबन 8-8 कारबन, 9-9 कारबन 10 कारबन, ऐसी याद कर लो पट अफट याद करो से सब याद करना पड़ेगा एक बर याद करोगे 11-12 B.S.C. M.S.C. Engineering, Engineering सब में काम आएगा बुक में होगा, of course है ये चाहिए पूरी की पूरी जो हम बनाते हो वो बुक से ही बनाते हैं और कहां से बनाते हैं चलो फट फट याद करो अभी तुमको समझ में आएगा रहे, मेरी बात तो रुको ना इतना तुम्हें बड़ा अस्वस्त मन के हो अस्वस्त मन मतलब समझते हो बड़ा बेचयन आतमा हो या तुम कह रहा हो कि सब बताऊंगा तो फिर सबर सके साथ सुनना चाहिए तो परिशानी के में डाल रहा हो मुझे भी खुट को लिए यह जो बोला वह धीरे-धीरे करो ना एक-एक स्टेप अभी फालतो सवाल पुछो गए तो बाद में आगेगा नहीं समझेगा एक-एक स्टेप पर स्टेप चलते में सब समझ में आ जाएगा ठीक है तेंथ कार्विन के बाद होता है वन-डेके, तू-डेके, ट्राइ-डेके, ट्रेके, पेंटा-डेके, हेक्जा-डेके वो ज़रुरत नहीं है रर्मी हो ज़रुरत नहीं करने हो गया रोटि है रबत शबा दिल भी है विशरा विशरा चलो आगे बढ़ता है चलो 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 अलखेन, we'll take some example of alkan कि हमें alkan अच्छे से समझ में आ जाए ठीक है, now we'll only take few example of alkan फिर हम लोग alkan का example तो general formula क्या था alkan का याद करो cn h2n plus 2 this was the general formula आपको ये याद है आपको ये भी याद है कि alkane में क्या होगा अगर हम n is equal to 1 डालेंगे तो n is equal to 1 डालके देखो c1 h 2 multiplied by 1 plus 2 ये हो जाएगा am I right calculate करेंगे तो क्या हो जाएगा c1 2 1 जाट 2 plus 2 ये 2 1 जाट 2 हो जाएगा और ये 2 आ गया तो c1 h2 plus 2 और ये हो जाएगा c1 h4 जिसको हम ऐसे भी लिख सकते है आपको बहुत अच्छे से पता है कि क्योंकि ये alkane है और इसमें सारे single bond होगे एक ही carbon है तो इसका नाम क्या होगा methane होगा इसको हम ऐसे भी represent कर सकते है ये आपको अल्रीडी आता है right carbon की valency 4 है right carbon की valency 4 है तो carbon 1,2,3,4 हर जगे hydrogen है 4 hydrogen am I right clear होगया तो इस तरीके से represent करेंगे इसका structure हम ऐसे भी बनाते है आप लोग उने देखा ये ऐसे भी हम structure बनाते है हम ऐसे भी बना सकते है ये भी आपको आता है right हम अलग अलग तरीके से इसका structure बना सकते ये अपने हाँ already last lecture में पढ़ा था संदेश बीटा मुझे पढ़ा लेने दे तू मत पढ़ा बाद में तू पढ़ा लेना इसको electron dot cross structure बोलते है ठीक है electron dot cross structure इस चीज को बोलते है चलो अगला वाला देखते है अगर मैं energy equal to 2 ले लेता हूँ general formula यही है energy equal to 2 ले लूँगा अब ज़रा मुझे बताओ formula क्या बनेगा c2 h6 देखते कैसे आया तो यह जाएगा c2 h2 into 2 plus 2 तो यह जाएगा c2 h4 plus 2 जिसका मतलब हो जाएगा c2 h6 सही है सबको समझाया यह सबको समझाया is it clear to each and everyone अब इसको हम लोग ऐसे बनाएंगे देखो दो carbon है दोनो carbon के बीच में क्योंकि हम एक alcan की बात कर रहा है तो single bond ही होगा अब एक carbon की valency होती है चार एक और carbon है इसकी भी valency होगी चार तो एक दो तीन चार द्यान से देखो अगर मैं इतने part को देखता हूँ तो इस carbon के चार है अगर मैं खाली इसको देखता हूँ तो इस carbon के भी चार है बचे खुचे हर जेगे पर हम hydrogen डाल कैसे बनाया है यह समझ में आगे कैसे बनाया है यह समझ में आगे सर एक्चुली यह अलकेन हम लोग सिख रहें लेकिन यह अलकेन है यह इसमें डिफरेंस कैसे होगा एन के नंबर से मतलब डानने से एक फॉर्मूला दिख रहे है उपर इसमें जब n is equal to 2 डाल रहा है तो यह मिल रहा है यह सर अगर अगर एलकीन होता यह तो इसका फॉर्मूला यह होता इसमें अगर n is equal to 2 डालते तो क्या होता सी टू है फोर रहा है ऐसे पैचाहिंगे इसे लिए ऊपर कॉछ था सम् ago सवेगी है यह सब्से होगी फॉर्मूला में टो क्रूब करना है तो तब से क्या कर रहा है तुप से क्या गर रहे हैं तो यह फॉर्मूला यूज किया जाएगा अगर यह फॉर्मूला बोलेंगे तो यह फॉर्मूला यूज किया जाएगा और यह फॉर्मूला बोलेंगे तो यह फॉर्मूला यूज किया जाएगा और यह फॉर्मूला बोलेंगे तो यह फॉर्मूल जो भी है भाई तू, दुबारा अगर नो लिखी आना तो रुकूंगा नहीं, ठीक है, तो इसका इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है, इसका इस तरीके से आ जाएगा, इधेन बोलेंगे इसका, वो वाला structure ऐसा, ये एक राम में नहीं पूचेंगे, ये वाला पूच सकते हैं, तो ये देखो, दो कार्बन है, अगर मैं कार्बन को डॉट से ले लेता हूँ, तो इसका एक, दो, तीन, चार डॉट, इसका भी चार डॉट होगा, एक, दो, तीन, चार डॉट, और अगर हाइड्रोजन को मैं क्रॉस से लेता हूँ, तो ये हाइड्रोजन का क्रॉस, ये हा कार्बन के आसपास हरी जगे पर डॉट बना दो और बाकी दूसरे के तरफ खले एक्स बना दो इतना ही अंतर होता है पर कुछ चलो आगे बढ़ते हैं अब यहां पर गर मैं डालूंगा तो इस तरीके से करके C3H8 आएगा सभी लोग कर पाए अल्मूस्ट अगर मैं इसका स्ट्रक्टर बनाने जाओंगा तो कुछ ऐसा होगा मान लो तीन कार्बन है एक दो तीन कार्बन कार्बन सिंगल बॉंड से कनेक्टेड होगा क्यूंकि अल्केन है समझा कृष्णा बाकी हर जगे इसकी वैलेंसी चार है तो एक तो यहां से हो गया दो तीन चार यहां पर मैं हाइड्रोजन भर दूंगा जैसे मैं कर रहा हूं वैसे देखो अभी इस कार्बन के पास अल्रेडी दो बॉंड है और दो बॉंड बना देंगे और उसके उपर हाइड्रोजन डाल देंगे इस कार्बन के साथ एक सिंगल बॉंड है तो और तीन बॉंड बना देंगे क्यूंकि वैलेंसी चार है और उस जगे पर हाइड्रोजन डाल मज़ आ गया तो यह आ गया इसको प्रोपेन बोलेंगे अगर मैं इस इक्वल टू 4 डालूंगा इस फॉर्मॉले में तो क्या होगा C4 H2 इंटू 4 प्लस 2 क्या है का एंसर बताओ मुझे इसका स्ट्रक्टर कैसे होगा चार है मारे पास एक दो ती चार सिंगल बॉंड से कनेक कर देते क्योंकि अलकेन है इधर अल्रेडी एक सिंगल बॉंड है तो दो तीन चार यहां पर हाइड्रोजन दिख दो यहां पर इस कार्बन के पास अल्रेडी दो बॉंड है तो यहां पर एक तीन चार हाइड्रोजन दिख दो यहां पर अल्रेडी दो बॉंड है तो तीन चार हाइड्रोजन दिख दो यहां पर सिंगल बॉंड है तो एक दो तीन हाइड्रोजन दिख दो भाई ये चैट न डाउट पूछने के लिए नहीं है तो डाउट मत पूछो ब्लॉक हो जाओगे ठीक है अगर इसका structure देखेंगे तो कैसा रहेगा किस तरीके से होगा और इसका नाम क्या होगा butane पूछो जाउट पुछने के लिए ये ये कर से लिएब पूछने के पुछने के लिए पूछने के लिएगे कि ठीक है कि समझ आ गया अरे मुर्ख मानुस इन मतलब हाइड्रोजन है और सॉरे इन मतलब कार्बन का नंबर है सब्सी का तीक है समझ गया सबको N is equal to 5 होगा तो क्या हो जाएगा C5 H25 2 into 5 plus 2 C5 H12 हो जाएगा राइट तक पर कुछ ऐसा आएगा 1, 2, 3, 4 सही है हर जेगे ऐसे bond बना दो अब रदो hydrogen राइट तो इसको हम क्या बोलेंगे pentane बोलेंगे is it clear is it clear next अब भी को बच्चो ये alkane नहीं है ये alkane है मुझे सही कर लेने दो थोड़ा जबना तुम लोग ऐसे ही गलत कर लोगे अब क्या लिखा है मैंने एक मिनिट cn h2n एक सेकेंड ये फिल की नहीं है ये फिल की नहीं तो है और ये भी अल की नहीं है एक मिनिट रुख जाओ बच्चो सेम कॉपी पेस्ट हो गया ये अल काइन है चलो गिब मी अ मिनिट चलो अभी यहाँ पर ध्यान दो सभी लोग वीडियो आ रहा है रुख जाओ सब आ रहा है सब चालो है अभी यहाँ पर रुख जाओ नहीं नहीं अब हम लोग जो कहये रहे हैं वह अलकीन है ठीक है A L K E N E अलकीन है ठीक है अलकीन का जनरल फॉर्मूला यह होता है C N H to N सबको सही ह है, सबको समझ आ रहा है इसमें अगर मैं energy equal to 1 डालूँगा तो क्या निक लेगा मेरा formula बताओ क्या हो जाएगा C1 H21 प्रेव हो जाएगा C1 H21 अब मुझे एक बात बताओ CH2 हो जाएगा sorry C1 H2 अब मुझे बताओ क्या ये possible है is it possible क्या आपका जो है carbon है उसकी बागी दो valence ही रह गए तो क्या मैं बोलूँगा कि इसकी दो valence ही ऐसे ही रह गई क्या मैं बोलूँगा राजकिशन am visible and audible it is not possible तो मैं बोलूँगा we cannot substitute n is equal to 1 हम n is equal to 1 bond हमने क्या बोला कि अलकीन होने का जो पहला criteria है that is कि दो carbon के बीच में at least एक बार double bond होना चाहिए संदेश हमने पहला क्या बोला कि दो carbon है यहाँ बो carbon ही एक है तो कभी भी alkीन exist नहीं करेगा n is equal to 1 ठीक है तो हमको minimum 2 carbon वाले atom तो चाहिए ही चाहिए इसके अरे अलकीन होने के लिए कम से कम 2 carbon के बीच में at least एक बार double bond तो चाहिए ही ना तो 2 carbon ही नहीं है सबसे पहले ट्रा वैलेंसी तो बाद में minimum 2 carbon चाहिए और 2 carbon ही नहीं है हमारे पास तो नहीं होगा तो n is equal to 2 c2 h2 into 2 c2 h4 हो जाएगा अब हमारे बाद 2 carbon है लेट से अहीं भी at least एक बार double bond चाहिए तो एक ही option है यहीं पर डालना पड़ेगा अब देखो मेरी बात अब यहां से थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा ये carbon के साथ अल्रेडी कितने bond बने हुए मुझे बताओ इस carbon के साथ अल्रेडी कितने bond बने हुए फर्स्ट carbon के साथ फर्स्ट carbon को देखो अल्रेडी कितने bond है मुझे बताओ अल्रेडी 2 bond है तो यह और कितने bond बनाएगा यह और 2 bond बनाएगा तो दो हाइडोजन इसके पास गया अब देखो ये कार्बन की भी वैलेंसी चार है इसने भी अल्रेडी दो बॉंड बना रखे हैं दूसरे के साथ तो इसके पास भी दो हाइडोजन जाएगा दो और बॉंड बनाएगा तो चार हो गया तो structure कैसे आया समझ में बना सकते या फिर कुछ ऐसे बना सकते ये वाला वैसे नहीं पूछेंगे ये वाला मैं आपको बता देता हूँ दो कार्बन है इसके दो इसके दो फिर यहाँ पे यहाँ पे एक एक बना देना यहाँ यहाँ एक एक बना देना और हाइडोजन को cross से खना simple item ठीक है बिटा 40 minute अलकेम पड़ा है बिटा 40 minute तो हम ठीक है वीडियो की recording वापस देखना हूँ जो नहीं समझा raise a hand करके बोल रहा था रुक रुक करके आराम आराम से कि नहीं समझा है तो बताओ जब next topic स्टार्ट हो जाए न तब मत बखबख किया करो कि अब बताइए वापस ठीक है जब रुका था कि समझा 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 तो क्या होगे ते हाथ में महिंदी लगाया था आपनी बताओ इस बात का जब आपनी चैट में ये fancy मत लिखो जब मैं पूछ रहा था कि समझा की नहीं समझा तब क्या हो गया था मेरा क्या सवाल है जब मैं पूछ रहा था कि समझा की नहीं समझा कि ग्रिंटे पहले से तो कहा थे तुम नए नए सर ये तुमने बताया ना ये इथेन का ये नहीं समझा मुझा चैट दिखा उपर अलकीन नोट अंड़स्टैंड अलकेन नोट अंड़स्टैंड अलकीन नोट अंड़स्टैंड अलकेन नोट अंड़स्टैंड तो तुमको समझा क्या पूरे लेक्चर में अलकीन अलकीन का नहीं समझा ये ये अब तुमने बताया ना यह इत्ली ने परदा तो ठीक है और इसमें क्या नहीं समझा वह बताओ ये नहीं समझा ये नहीं समझा ये तो क्राइटरिया क्या है कि क्या होना एक बार double bond बना दिया double bond एक कारबन की वैलेंसी कितनी है कारबन की वैलेंसी कितनी है भाई तो कौन से देश में रहती हो 4 2 या 4 4 तो 2 क्यों गोण चलो यहाँ पर देखो यह दो है तो इसको और कितने bond चाहिए दो अल्रेडी दो है तो हमने दो बना दिया अच्छा इस carbon ने अल्रेडी कितने bond बना रखे है ज्यान से देखो इस तरफ देखना भाई इसने भी तो इसके दोनों के बीच में है न बीच का मतलब क्या होता है इसके साथ भी है इसके साथ भी है यह होता है न बीच का मतलब तो मुझे बता इसके बास कितने bond है दो इसको भी और कितना चाहिए चार होने के लिए दो यह हो गया दो क्या डालना है बाक्षी जिगे येच हो गया अब बता उसमे कह नहीं समझा अगली बार से न, जब मैं पूछू कि समझा के नहीं समझा, तभी बोल देना, ठीक है, मेरे को doubt पूछने से problem नहीं है, जब सब clear करके next topic पर जाओ, तब लिखोगे न, कि ये नहीं समझा, वो नहीं समझा, आज तो ले लिया है, अगली बार जाड़ दूगा पुरी तरीके से समझा गया, लेक्शर में ध्यान दो, इस बात की क्या guarantee है कि तुम lecture में नहीं थे, और अभी आ करके पूछ रहरो तो, है को guarantee नहीं न, वो सकता है न, कि कोई दूसरा बच्चा है, लेक्षे प्रदमश, पूरिये lecture में नहीं था, लास्ट में आके बोलता है, नहीं समझा, ये पूछू रहा कि समझा की नहीं समझा तो उसी टैम में बोल दिया करो लास्ट में जाके बोलो कि कोई भी टीचर फायर होगा चलो बाई और कोई डाउट है नहीं नहीं चलो चलो यहां तक सब को समझा फिर से पूछ रहा हूँ इतना आराम से पढ़ा रहा हूँ फिर से पूछ रहा हूँ समझा है सबको बाद में मस्ती मत करो बेटा इत्वीन है ठीक है इस इत्वीन चलो ठीक है अब अगला दिखते है एन इस इक्वल टू ले लेते है ठीक है एन इस इक्वल टू ले लेते है n is equal to 2 तो होईगा 3 sorry 3 ले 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 ते क्या होग जा फॉर्मूला C3 n के जगे 3 लिख दो 2 as it is n के जगे 3 लिख दो क्या हो जाएगा C3 H6 मिथीन नहीं बनेगा सुनस्कुल की अब देखो यहाँ पर 3 कारबन है तो 3 कारबन बना लिया कहीं पे भी एक बार double bond चाहिए अगर यह alkene है तो कहीं पे एक बार double bond चाहिए तो लेट से मैं यहीं पे दे देता हूँ चलेगा न यह इसके पास 2 bond है तो एक single bond बनाएगा यह यह होगा 3 और एक होगा 4 देखो ना बात को समझो already इस कारबन के पास 2 bond है तो और कितना चाहिए इसको 2 और चाहिए तो 2 बना लिया इसने उपर बना है नीचे बना है कोई फरक नहीं पड़ता है यहां भी बनाऊगे चलेगा यहां भी बनाऊगे चलेगा इस कारबन ने इस कारबन के साथ अब single bond एक बार कहीं भी at least एक बार चाहिए था तो अब बाकी single bond इस कारबन को अगर मैं left की तरफ देखता हूँ तो 2 है एक दो right अगर left की तरफ देखता हूँ तो 1-2 और right की तरफ देखता हूँ तो 1-3 हो गए तो इसको कितना चाहिए एक चाहिए bond अब देखो गिनो 1-2-3-4 आजू बाजू चाड़ो तरफ देखो अब चार होगे इसके पास एक ही है single bond है तो यह बनाएगा 1-2-3 तीन और बनाएगा अर जगे hydrogen भर दो अब मेरी बात सुनो ये भी सही है तीन carbon है ठीक है यहाँ पे भी अगर मैं double bond बनाता हूँ तो भी कुछ गलत नहीं और यहाँ single bond बनाता हूँ तो भी कोई गलत नहीं है ये भी सही है ये एक है तो और तीन चाहिए यहाँ पे एक दो तीन है तो ये एक और चाहिए चार और यहां पर दो है तो और दो चाहिए चाहिए दोनों में कोई अंतर नहीं है दोनों सही में मीररी मेज़ा एक दूसरे के समझ आ गया ये वाला भी सही है ये वाला भी सही नहीं दोनों जगे नहीं होगा वैलेंसी कैसा साइटिस्फाइ करो गए कहीं भी एक बार होगा समझ आ गया कहीं भी एक बार होगा दो डबल बॉन बना के नहीं होगा यहां भी डबल बना दिया यहां भी डबल बना दिया किस कारवन की पूरी वैलन्सी हो गई यहां पर 2 गया तो 2 बचे यहां पर 2 गया तो 2 बचे कित्य hydrogen गया? 4 hydrogen के है अपने पाज जाता hydrogen था न यह तो 4 hydrogen गया तो बाकि hydrogen का क्या? तो 6 hydrogen है न 2 hydrogen कहां जाएगा? not possible इसको हम प्रोपीन बोलेंगे ठीक we'll call it as propel समझ गया सबको कहीं भी लगा सकते हैं आइड्रोजन भाई भाई मैंने भी तो यह बोला कि मिथी निक्जिस्ट नहीं होगा next देखते हैं n is equal to 4 डालेंगे तो क्या हो जाएगा c4 h4 तो यह हो जाएगा c4 h6 सभी है यह हो जाएगा न c4 h6 sorry 4 to j8 c4 h8 हो जाएगा इसका structure कैसा होगा अब देखो यहाँ पे एक दो तीन चार चार कार्बन है कहीं भी एक बार डबल बॉंट चाहिए मैं यहाँ पे डाल दे रहाँ बाकी सब सिंगल डाल रहाँ कोई दिक्कत चार कार्बन है कहीं भी एक बार डबल बॉंट चीए तो मैं यहाँ भी डाल सकता हूँ कोई दिक्कत नहीं है चार कार्बन है कहीं भी एक बार डबल बॉंट चीए तो मैं यहाँ यहाँ सिंगल लेकि यहाँ भी डबल डाल सकता हूँ तो तीनो structure सही होगा तीनों में से कोई भी गलत नहीं होगा यह बात याद रखना तीनों ही सही होंगे गलत कोई भी नहीं है समझें क्या तीनों के तीनों स्ट्रक्चर सही होंगे गलत कोई भी नहीं है ओके पहली बात क्लियर हो गई चलो अब ज्यान से देखो इस वाले केस में यहाँ पे दो बॉंड है तो चार बॉंड बनाएगा कारबन तो यहाँ पे एक दो बॉंड बनगे इस वाले केस में एक दो तीन बॉंड बना रखें कारबन ने तो और एक बनाएगा चार होगे इस वाले में दो बना रखें तो ए कोई इसमें गो एक और बना रख्या तो तीन चार इसमें अल्रडी एक दो तीन है तो एक और चार बॉंड गिनुप इस कार्वन के पास इधर दो इन ग्रीट कर्वसचा है तो एक और बनाईगा चार ऑर इसके पास एक यह तो और गॉसे िमियो जो है इसमें लिह नोधा है तो इदर एक दो टीन मनाएगा एक दो टीन चार ऐड़ी थीन है तो एक अल्रेही दो है समझ आ गया सारे सही है हमने ये वाला बना दिया हमने बीच में डाल दिया पहले में डालो दूसरे कारबन के बीच में डालो कहीं भी डालो कोई दिक्कत नहीं है समझ आ गया इसको ब्यूटीन बोलेंगे यह प्रोपेन नहीं है प्रोपीन है प्रोपीन वो गलत लिखा हुआ है एक और लेता है N is equal to 5 C2 H2 into 5 C5 H10 अब देखो इसमें हम क्या कर सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ पर हम double point डालते हैं यहाँ यहाँ single डालते हैं कोई लिखकत नहीं 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ पर single डालते हैं यहाँ double डालते हैं 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ यहाँ single डालते हैं यहाँ double डालते हैं 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ यहाँ single डालते हैं कोई लिखकत नहीं एक ही बार double point डालते हैं कहीं भी डाल सकते हो अभी के लिए 11, 12 में आप 2 बार डाल सकते हैं वो और advanced compound होते हैं अभी हम basic पढ़ रहे हैं अभी तुमको एक्दम basic सिखाया जा रहे हैं समझ आ गया है तो हम दूसरा वाला बना लेते हैं यह वाला structure बाकी valency fill करने आपको आ गया है इसको हम प्यार से बुलाएंगे pentene समझ आ गया है इसको हम प्यार से बुलाएंगे pentene सबको समझा क्या next वाला अब हम पढ़ते alkyne ठीक है finally we are going to study alkyne now we will study alkyne अब alkyne में ध्यान से देखो general formula cn h2n-2 n is equal to 2 डालो क्या निकलेगा c2 h 2 into 2 minus 2 c2 h n is equal to 1 तो exist नहीं करेगा पता है ना तुम लोगो minimum 2 carbon ची एक carbon से exist ही नहीं करेगा methane will not exist यह तो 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 पहले ही समझ में आ गया होगा यहा पर 2 into 2 4 minus 2 2 हो जाए am I right तो 2 carbon है alkyne alkyne कहीं पर एक बार 3 bond चाहिए अब अगर इस carbon के मैं left में देखता हूँ तो पुझे 3 bond देखता है मतलब यह एक और single bond बनाएगा और यहाप है hydrogen रहेगा इस carbon के अगर मैं left में देखता हूँ तो यह 3 bond है तो एक और bond बनाएगा चाहर करने के लिए और यहाप है hydrogen लेगा 9 is equal to 3 ले लेते हैं का हो जाएगा c3 h2 into 3 minus 2 c3 h6 minus 2 c3 h4 सही बात है चलेगा बेटा चलेगा वो करने के बाद ही पता चलेगा विक्की कि तुने क्या किया है अभी मैं कैसे बोल दूँ तीन कारवन है एक दो तीन यहाँ पे भी मैं triple bond दे सकता हूँ अपको पता है आप यहाँ पे भी मैं triple bond दे सकता हूँ मैं कहीं भी एक बार दूँगा और बाकी सब single है बचे हुए यहाँ पे तीन है तो यहाँ पे एक single हैगा ऐसे भी लगा सकते हो ऐसे भी लगा सकते हो जैसे लिखना है लिखो मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ यहाँ पर अलरीडि तीन और ेक चार है तो यहाँ पर कुछ भी होगा कि इस कार्वन के साथ मुझे बताओ इस कार्वन को बहुत ध्हान से देखो left मे तीन, right में एक हो गया न वो दिक्कत है फिल इसको देखो एक तो इसमें और तीन चले जाएंगे वैलेंसी फिल करना सीखो बहुत काम आएगा आगे हो गया न तीन हाइडरोजन इदर एक चार अगर मैं इसकी बात करता तो अगर मैं इसकी वाली बात करता तो यहाँ पर एक है तो एक, दो, तीन और इडरोजन भर दो यहाँ पर देखो इस कारवन के लेफ्ट में एक है और राइट में तीन है तो चार हो गया अल्रेडी कोई दिक्कत नहीं इस कारवन के लेफ्ट में तीन है तो एक हम यहाँ लग जाते है हो गया चार समझ आ गया इसको हम लोग प्यार से बोलेगे propine what we'll call it as propine एक और example लेते है energy equal to 4 डालेंगे तो कुछ ऐसा दिखेगा अब आपको पता है 4 है 1,2,3,4 1,2,3,4 1,2,3,4 मैं यहां भी single bond यहां पर triple bond दे सकता हूं बाकी सब single मैं यहां single देके यहां triple दे सकता हूं यहां single देके यहां पर triple दे सकता हूं तुमको यह समझ में आ गया होगा आप तक कि triple bond हम कहीं भी एक बार डाल सकते है बाकी हमको valency fulfill करने हैं और कुछ लिए ऐसा को structure देखेगा उसको बाकी सब valency fulfill करने की बात था और कुछ इसको view time बोलेंगे क्योंकि 4 है अगर मैं n is equal to 5 देखो तो c5 h 2 5 minus 2 जबरदस्ती क्यों डाल रहा है बब जब नहीं बता रहा हूँ डालने के लिए तो जबरदस्ती क्यों डाल रहा है मैं हर case तो तुमको पढ़ाई रहा हूँ तुम जबरदस्ती डाल रहा है मट डालो last में y ne e है तो e ne वाला double bond कहां से आएगा सोचके देख जबरदस्ती मट डालती है आप देखो अगला यह क्या हो जाएगा c5 h 10 minus 2 c5 h 8 इसका structure कुछ ऐसा बना सकते हैं अलग अलग तरीके से यह triple bond यहां हो सकता है यहां भी डाल सकते हैं यह हमने गलट कर दिया यहां पर यह single bond रहे गाथी है मैं इसका structure बना देता हूं यह गलत है यहां पर एक दो तीन चार पाच यहां पर हम double bond यहां पर भी single यहां पर double triple देता हूं एक दो तीन चार हो गया यहां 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 यह लोग दो तीन चार पांच छे साथ आठ चाहिए वाटिट यहां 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 एसको टीक है यह गाल जब ऐस पिंटाइम एसको टीक है यह बिल्ग वालिट अस पिंटाइम next structural isomerism ये कभी और पढ़ा दूँगा ये मैं आपको structural isomerism बाद में पढ़ाओंगा मुझे याद दिलाना अगले lecture में ये पढ़ाओंगा structural isomerism ठीक है I'll teach you later अब देखो multiple double bond या single bond भी हो सकता है प्रीज अंडिस्टैंड ये मल्टिपल double bond और single bond जैसे कि बेंजीन की बात करें यहाँ पर देखो single bond double bond single bond double bond single bond double bond से multiple भी हो सकता है ठीक है तो ये सारी चीजे हम बाद में पढ़ेंगे ठीक है यह हम next lecture में पढ़ेंगे इस अब सभी लोग मुझे ये इन का क्या formula था general formula अलकीन का क्या general formula था और अलकाइन का क्या general formula था just let me know everyone let me know the formula अलकेन अलकीन और अलकाइन का formula बताना है कुल सुम अलकेन का बता दो चलो अलकेन का बता दो चलो good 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 झाल झाल आवाज आवाज आरी है राध्य आरे के वाज आर्य है ओके थैंक यू थैंक यू गिप मेरेट अ आप ऐसे सर्च करो on YouTube, how to off USB debugging और उसके आगे लिख देना, अपने आपका जो भी mobile phone का model होगा, जैसे मालने मेरा iPhone है, तो iPhone आपका जो भी phone होगा, उस तरीके से लिख देना, फिर आपका off हो जाएगा. और वो वीडियो देखके बंद करो, चलो, यारे बच्चे भी ना बड़े वो होते हैं, मस्ती खोर, कुछ भी चालू करके रखते हैं phone में, कोई भी third party app download करके रखते हैं, फिर में को complain करते हैं कि लेक्चर नहीं चालू हो रहा है, क्या करें इसका, चलो let's go, अभी हम लोग पढ़ा था, और फिर अगर आपको याद होगा, तो versatile nature के बाद हमने थोड़ा सा hydrocarbons के बार में पढ़ाई किया था, कि hydrocarbons क्या होते हैं, क्यों होते हैं, कैसा होते हैं, ये सारी चीजे हम लोग ने पढ़ाई किया था about hydrocarbons, आज की lecture में हमने जो hydrocarbons पढ़ा था उसमें आप ऑच की lecture में हमें दू चीजों के बारे में पढ़ना है, 2 से 3 चीजों के बारे में पढ़ेंगे आज की lecture में, first चीज जो हम लोग आज की lecture में पढ़ने वाले हैं, that is about isolerism, कि Isommerism आखिर क्या बला है, कैसे होती, डूसरा जो चीज़ हम आज की lecture में पढ़ेंगे, that is functional group, just functional group क बारे में पढ़ेंगे उसका nomenclature नहीं पढ़ने वाले हैं ये क्या है दो टॉपिक्स है इंटारली ये दो टॉपिक भी आपके लिए नया हो सकता है और कुछ लोगों के लिए टॉपिक बिल्कूल मतलब ऐसा होगे कि जिन्होंने पहले पढ़ा होगा तो एकदम डिटेल में पढ़ने वाले हैं और ये सारी चीजह आपको आगे 11-12 में बहुत ज्यादा काम आएगी तो चला फोकस करें सबसे पहले पढ़ते हैं स्ट्रक्ट्रल आइसोमेरिजम तो लोगों को छोटा सा टॉपिक याद है जो आप लोगों ने लोर स्काइंडर ना पढ़ा था आईसो आईसो टोप्स आपको याद है आईसो टोप्स या फिर एलेट्लॉप्स ऐसा याद है जैसे कार्बन 12 और कार्बन 14 दोनों है कार्बन बट दोनों के बीच में अटामिक मास का अंतर है एक बारह और एक तेरह है तो इसको आईसो टोप बोलते है कुछ सिमिलारिटी होती है थोड़ा सा डिफरेंस होता है अगर आपको आईसो टोप यह इस चीज के मतलब पता होगा तो इसमें होता क्या है कि कुछ चीजे सिमिलर होती है ठीक है there is a certain similarity एंड एक छोटा सा कुल टॉपिक का डिफरेंस होगा ऐसे concept को आईसो टोप एगराम लोग कहते हैं ओकी आईसो टोप आईसो बार अभी आईसो में इसम मतलब क्या होगा ऐसे समझें कोशिश करो टू पॉसिबल कार्वन चेंस और ब्यूटेन याद है सभी लोग को अब देखो ब्यूटेन के लास्ट में एन ही आ रहा है मतलब यह क्या होगा जस्ट लेट मी नू ब्यूटेन के लास्ट में एन ही आ रहा है तो यह क्या होगा इडिज अन अल्केन जनरल फॉर्मूला याद है सभी अभी अभी चैट में लिखा था cn h2n प्लस 2 n is equal to 2 डाल दो क्या आ जाएगा यहाँ पर n is equal to 4 डाल दो 4 तो c4 h2 into 4 minus 2 क्या जाएगा यह c4 h 4 2 जा 8 minus 2 c4 h6 क्या जाएगा सही है गलत है यह प्लस है सॉरी तो प्लस करेंगे तो c4 h10 हो जाएगा c4 h10 राइट यह हो गया हमारा ब्यूटेन अब इस ब्यूटेन के हम दो स्ट्रक्चर बना सकते हैं तो molecular formula अगर मैं ब्यूटेन का बता हूँ तो molecular formula क्या है ब्यूटेन का देखो c4 h10 अब तुम मुझे बताओ क्या मैं c4 ऐसे बना सकता हूँ 1 2 3 4 am I right फिर क्या मैं इधर इधर hydrogen लगा सकता हूँ 1 2 3 1 2 यहा यहा लगा दिया मैं एक दो 1 2 is it c4 h10 दियान से देखो इसको गिल लो hydrogen गिनो और carbon गिनो is it c4 h10 अब जिने यह वाला structure देखो एक मैंने क्या किया अगला मैंने क्या किया एक तो यह हो गया मेरा अगले मैं मैंने क्या किया कि तीन हाइट carbon को इस तरीके से रखा और मैंने एक branch chain बनाया इसने हाँ ठीक है what I did कि मैंने एक branch chain बनाया ओके और carbon की valency को मैंने fulfill कर दिया बस I tried to fulfill the valency of carbon क्या मैं यहाँ पर भी बूल सकता हूँ कि यह भी C4H10 है just think of it is it C4H10 गिनों एक branch चीए तो is it C4H10 गिनों गनी भरोसा है तो just count it once तो क्या दोनों ही cases में क्या मैं बोल सकता हूँ C4H10 ही यह दोनो just both are C4H10 तो देखो the molecular formula of both the structure is same am I right Aarti molecular formula दोनों ही structure का same है which is C4H10 which is C4H10 but if I'll talk about the structural formula अगर मैं structural formula के बार में बात करता हूँ two different compound as their structural formula is different यह दो अलग compound है क्यों क्योंकि इस structure formula है अब अगर मैं बताउने जाओ तो मैं नाम बताने जाओ तो यह है तुमारा N-butane यह क्या है तुमारा N-butane N-butane क्यों yes it is a branch chain क्रिती absolutely right क्योंकि यह straight chain है जब straight chain होता है तो हम N लगाते है और because it is an isomer क्योंकि यह एक isomer है तो इसको हम लोग बोलेंगे isobutane ज़रा science समझने की कोशिश करो isobutane समझ आया are you getting it दोनों के नाम में क्या अंतर है as it is a isomer इसको isobutane बोलता है दोनों के structure में अंतर है इसके लिए हम इसको isomerism बोलेंगे same molecular formula but different structural formula is from isomerism ने this phenomenon is called as isomerism एक एक चीज समझ में आगे है जो जो लिखा है मैंने तो यहाँ पर मैंने definition लिख दिया finally I have written the definition just check it out the phenomenon in which compounds having the phenomenon in which the compound having different structural formula have same molecular formula exactly मैं विश is called as structural isomerism फिर से एक बाँ बता देना चाहतो इसका जो ओरिजिनल नाम होता है that is N-butane और इसका जो नाम होता है that is isobutane प्लीज याद रखना आगे काम आएगा isomer से अलग होता है यही isomer है यसी बात को isomerism कहते है यह अलग same molecular formula वर different structural formula इसको isomer बोलेंगे remember रिटा चलो let's move further ना आगे बढ़ता है देखो यहाँ पर हमने देखा कि branch chain था और यहाँ पर हमने देखा कि straight chain था रई we have just seen कि यहाँ पर branch chain है और यह so हम हर class में ऐसा करता है ना so हम एक बार और ऐसा कर ले ना वेटा गर हम मैं आपको बताता हो कि block कैसे होता है यहाँ सबको बता चलेगा कि class में block कैसे होता है चलो तो we'll now see one more thing apart from straight chain अभी जो हमने पढ़ा straight chain और branch chain देखा हमने रई just now what we have seen was a straight chain and branch chain यह branch chain का example था and this was an example of straight chain am I right now apart from straight chain and branch chain closed chain of carbon compound are present in the same carbon compound तो मतलब देखो closed chain में भी isomelism हो सकता है यह बात याद रखो closed chain में यह भी होता है example के लिए देखो यह हमारे पास 6 carbon इसको मैं रिंग structure में डाला है इसको अगर मैं बोलने जाओ यह इसके साथ connected है यह कैसे बना यह तुम्हें मने दिखा दिया हर एक चीद मैं animation के साथ भी तुम्हें दिखा रहा हूं और मैं खुछ से लिखकी भी दिखा रहा हूं तुम लोगों को तुम पो है अब मादलो कि इसमें मुझे यह कै है इसको हम carbon ring है इसको हम साइक्लो हेक्जेन बोलेंगे देखो सभी कारबन के बीच में सिंगल बॉंड है सो मैंने सर्फाई नहीं मांगी थी मैंने कहा ताफ़ाल तू मैसेज मत करना बाई अर यू शूर यू वांट टू ब्लॉक यूजर यूजर विल भी ब्लॉक ब्लॉक अब आगे बढ़ते हैं अब मालनु कि इस कार्बन को अगर मैं देखो तो मझे बताओ अगर मैं इस carbon की बात करो इसने कितने bond बनाए है इसने 2 bonds बनाए am I right इसने 2 bonds बनाए तो अब अगर इसने 2 bonds बनाए तो इसको और कितने bond की जरूत है सोचके देखो, दो और bond की जरूत है तो ऐसे बना लेगा, चलेगा 2 hydrogen यहाँ पे लग जाएगी अब इस carbon को देखो ध्यान से इस carbon ने कितने bond बनाए है everyone इस carbon ने कितने bond बनाए है इसने 2 bond बनाए है इसको भी और कितने bond बनाने 2 bond बनाने तो शायद ऐसे बना दूआ तो काम हो जाएगा अगले वाले को देखते हैं इसको देखो 2 bond बनाए है राइट उंकर तो अगर ये भी इस तरीके से बना दो तो इसका भी काम हो जाएगगा इस carbon को देखो इस ने भी 2 bond बनाया है तो इसको भी ऐसे गर मैं 2 bond बना दूमा तो इसका भी काम हो जाएगा इस carbon ने कितने bond बनाया है दो बनाया है तो अगर मैं इस तरीके से 2 bond बना दूमा तो इसका भी काम हो जाएगा अगर इस carbon को मैं देखो तो इसने भी क्या बना है दो बॉंड बना है तो अगर मैं यहां से ऐसे दो बॉंड बना दो तो इसका भी काम हो जाएगा Am I right? तो क्या मुझे ऐसा structure मिलेगा? If I will count the number इसको हम लोग बोलते है cyclohex है, cyclic है ना? cyclic है तो इसको हम लोग लेंगा cyclo, क्योंकि 6 carbon है तो मैं लिखूँगा hex और single bond है हर जिगे तो मैं लिखूँगा ed बाकि अगर मुझे बनाना है तो यह ऐसा को देखेगा, structural formula इसका ऐसा दो Now just count the number of carbon and hydrogen, कितने carbon है? 6 carbon है और 12 hydrogen होगी Am I right? 12 hydrogen होगे, तो this is the molecular formula Is it clear? Just the compound आपके book में तो दिखा दिया है मैंने I mean butane की बात ही नहीं कर रहे है था न हम यहाँ पर, कौन बोल रहे है Butane? Sunscruti we are not talking about butane here Alcane के formula में डालेंगे तो बात सही है बिटा लेकिन यहाँ पर cyclic structure है Cyclic structure में hydrogen कम हो जाते है दोनों तरफ से Cyclic structure में hydrogen दोनों तरफ से कम हो जाते है, मैं समझाता हो देखो अगर मैं hexane बनाने जाता, तो मैं ऐसे करता, 3 Am I right? तो माल लो यहाँ पर hydrogen से और इन जगे पर hydrogen सोंगे ऐसे Am I right? समझना बात को अब अगर, अगर मैं यह वाले hydrogen को और यह वाले hydrogen को हटा देता हूँ और इसको लेकि इस तरीके से जोड देता हूँ अगर मैं इसको ऐसे जोडता हूँ, तो दोनों hydrogen हट जाएगा और यह जोड जाएगा तो दो hydrogen कम होगा दो hydrogen कम होता है, कोई भी चीज में अगर हो cyclic होगा No, it's not hexane, double bond होगा, तब hexane होगा Krishnadaas जी, अगर carbon carbon कहीं पर भी एक बार double bond होगा तो ही होगा, तो ही होगा, यह होगा, हार जे के single bond है There are new things to learn, बेटा Is it clear, everyone? Good do, very good, very good to good do So, हम unblock कर रहा हूँ, दुबार है अगर मस्ती करोगे, पर्मानेंटली ब्लॉक कर दूँगा, याद रखना Yes, निया मैं, I can explain it once again नहीं, सिर्फ hexane का ऐसा नहीं होगा, सिर्फ hexane तो ऐसा होगा, भी बनाया था न मैंने हर जेगे hydrogen, यह सिर्फ hexane है, ठीक है यह सिर्फ hexane है, बाकि हर जेगे hydrogen रहेगा नहीं, electron dot structure नहीं पूछेंगे और जब आएगा तो मैं आपको बताऊंगा, I'll teach you, don't worry अरे, भाईयों, इम बेहनों ज़रा शान्ती बनाये रखें, ठीक है, सब सिखाऊंगा शान्ती बनाये रखें ठीक है बाकि है, चैप्टर खतम नहीं हुआ है, शान्ती रहो क्या बोल रहो, शान्त रहो, तुम जितना useless सवाल पूछोगे, काम के अलाबा उतना lecture extend होगा, मैं तो class लूँगा ही, क्योंकि मुझे तो decided है कि मुझे ज कहा तक पढ़ाना है लेकिन, ज़्यादा delay होगा, तो तुम्हारा syllabus पीछे रह जाएगा मैं सब पढ़ाने वाला हूँ, lecture खतम होते होते, तुम्हारा सारा doubt clear हो जाएगा, अपने आप तो सबर करके सीखो, ज़्यादा सवाल मत पूछो, बस इतना बताओ कि जो मैं बता रहा हूँ, वो समझ आ रहा है क्या question बस इतना है, आपसे पूछा गया, मेरी बात सुनो सब लोग मेरी बात सुनो, I am not asking you to ask questions, I am just asking you कि जो मैं बता रहा हूँ, वो समझ आ है क्या उसके हजार possibilities हो सकते हैं, हजार possibilities नहीं हो सकते हैं, वो सब बात में कर लेंगे, ठीक है, हम कोई PhD नहीं कर रहा है अभी carbon पे, we are not doing PhD, जो बता रहा हूँ, वो समझ आ रहा है क्या पहले वो बताओ, फहले syllabus खतम करते हैं, फिर दुनिया दारी की बाते करें, बात समझ रहा हू हो है हम का, no doubt की हम कर लेंगे, बट ऐसे तू सवाल पूछूगे तो नहीं हो पाएगा, मेरी बात समझ में आ रहा होगा, तो जो जो मैं पूछ रहा हूँ, हाँ ना में जबाब दो और कुछ मत दो, end में सारे doubts पूछ लेना, ठीक है, आप लिखते चलो, आपको जो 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 doubt आता है, आप लिखते चलो, उसको एक notebook में लिख लो, end में मैं सबके doubt clear करके जाओंगा, ठीक है, चाहे एक घंटा लगे, दो घंटा लगे, तीन घंटा लगे, आप लिखते चलो, अभी मत पूछू, अभी पूछ के आप मेरा और आपका time list करो, I hope कि यहां तक समझ में आ ग doubts आ रहे तो उसी चीज को discuss करेंगे, textbook में page भी है, दिखो, चाहे आपके पास straight chain हो, ठीक है, आपके पास branched chain हो, या फिर आपके पास cyclic chain हो, ring structure वाला chain हो, दोनों के अंदर saturated और unsaturated हो सकता है, मतलब saturated कि किसको बोलते हैं चनब, याद करने की कोशिश करो थोड़ा सा, saturated हम अब वो गोल हो, भुगोल हो, triangle हो, rectangle हो, we really don't care, unsaturated हम तब बोलते हैं जब carbon-carbon कही भी एक बार double bond आजा और carbon-carbon एक बार at least triple bond आजा, अब वो गोल हो, भुगोल हो, circle हो, rectangle हो, we really don't care, हमें उससे कोई फरक नहीं पढ़ना चाहिए, ना उससे हमें कोई फरक पढ़ता हो, ना पर आपको example बताया था, ये क्या है बताओ, just let me know in the name, नाम क्या होगा, इस पर देखो, तीन carbon है, एक, दो, तीन, अब आखी सारे hydrogen है, हर्जे के single bond है, what is the name, बच्चा पड़ी, what is the name, नाम क्या होगा इसका, चैट में जड़ा नाम बता ना, प्रोपेन, absolutely right, इसका नाम क्या होगा, प्रोपेन and the molecular formula is C3H6, am I right, now you imagine, we have, अब carbon compound में, तीन carbon वाला, लेकिन एक जगे पर double bond आगया, इसका नाम क्या होगा, बताओ, we have a double bond here, इसका नाम क्या होगा, saiklo कहा से आगयाए भाई ये, वैशने भी भेन, saiklo कहा से आगया, गोल दिख रहा है क्या आप कोई कहीं भी, आप कोई गोल दिख रहा है, rectangle दिख रहा है, triangle दिख रहा है, cyclic कहा से आगया, saiklo बोल रहा है आप, प्रोपीन, इसका नाम क्या होगा मैं फ़र सा screen पर से हट जाता कि इसका नाम क्या होगा प्रोपीन होगा अरे प्रोपीन क्यों नाम होगा इसका double bond आ गया ना एक बार अगर double bond होता है तो naiveombine हो जाता है am I right तो this will be propene अभी हम लोग आईसोमेरिजम नहीं पढ़ रहे हैं प्लीज भूल जाओ आईसोमेरिजम हो गया पहला एक ही स्लाइट तो ब्यूटेन वाला एक्जामपल आईसोमेरिजम फिनिश विया लर्निंग निव थिंग्स नव जो हमने पढ़ रखा उसी के एक्जामपल ले रहे हैं विया प्राक्टिसिंग विद निव एक्जामपल है मन कहे रही है सर पहले जो लाइव लेक्षर लिया था कारवन पर उतना डिटेल में नहीं सिखाया आप चीटिंग करते हो चीटिंग नहीं करता हूँ इस पर डिपेंड करता है कि अपने पास कितना टाइम है तो आप यह नहीं सब सिखाया है ठीक है ओके नेक्स लेट से ठेक अनदर एक्जामपल अगर तीन बॉन्ड तो प्रॉपाइन देखो ना तीन कारवन है और एक जिगे पर तीन बॉन्ड है तो इसका नाम क्या होगा इस इच प्रॉपाइन अम आ राइट इस इच नथिंग बट प्रॉपाइन इस इच लिए मुद्दा क्या समझना है मुद्दा क्या समझके लेना है कि अगर स्ट्रेट चेन रहा if we are having a straight chain we can have saturated hydrocarbon we can have unsaturated hydrocarbon चीक है straight chain दोनों में हो सकता है is it clear now we will look at the same for saturated unsaturated क्या branched में हो सकता है now let me have a branch chain hydrocarbon branch chain मतलब क्या होता है बगवान जी branch chain मतलब क्या होता है what do I mean by branch chain किदर तो ऐसा गली गुच्चल में कोई branch branch बनेगा ऐसा न तो example के लिए यह वाला हमने पहले भी देखा है what is this because it is an यह देखो चार कारवन है एक दो तीन चार कहीं पे भी तुमको double bond या triple bond दिख रहा है क्या अधिती can you see anywhere कोई double bond ऐसा कहीं भी ऐसा कहीं भी double bond दिख रहा है आप लोग ओमकर कहीं double bond दिख रहा है क्या भाई संचिता संस्कृति महवीश इनिवन double bond दिख रहा है अजी नहीं है बिलकुल नहीं है नाम क्या था इसका याद करो मैंने बताया था तुमको isobutane इसका नाम था isobutane formula कहा है C4H10 क्या बड़ी है लग रहा है isobutane C4H10 शबाश इसी बाद पर आगे बढ़ता है अब दिखो यहाँ पर same number of carbons है हमारे पास एक दो तीन चार यहाँ पर चार था एक दो तीन चार बट यहाँ पर क्या हुआ कि double bond हमें एक बार दिख रहा है कहीं भी एक बार पियांका घर हमें double bond दिख जाता that means कि यह क्या बन जाएगा just let me know क्या बन जाएगा कहीं पर भी एक बार पर अगर हमें double bond दिख जाता तो it is nothing but it's an alkene तो इसका नाम क्या हो जाएगा isobutene this is isobutene now why iso because it's an isomer branch ये नहीं तर आईसोमर बन रहा है अगर second carbon पे एक नीचे CH3 का branch होता है ना तो उसको आईसो बोलते हो इसे ये 11th में जाके तुम थोड़ा और डिटेल में सीखेगा ठीक है अभी ज़्यादा PhD नहीं करते हैं अभी इतना ही रखते है तीन carbon है चार carbon है पांच carbon और second carbon पे अगर एक CH3 होता है ना जैसे कि यहाँ पे एक CH3 है देखो जाएंसे ये एक CH2 है मतलब second chance इस पे अगर एक carbon का branch होगा ना basically तो उसको हम क्या बोलते है आईसो बोलते है तो ये आईसो ब्यूतीन है ब्यूतीन भी बोल सकते है नित्यानन बहुत सही बच्चा तो ये बड़ा को है ऐसे बोल सकते है अब देखो तो यहाँ पे तुमको समझ में आगे कि branch chain में भी double bond हो सकता है is it clear तुम्हाला है अत्ता माई जाला का कि branch chain मदेपन saturated असो शक्तो है ओ शक्तो है ओकी नव लेट्स टॉक अबट थार्ड वन विटिस क्लोज चेंड जिसमें तुम लोग को बहुत डाउट आ रहाता भी बगवान की दया से थूरे दर पहले टेक्सबुक में ब्यूटलीन दिया है देख से था सेम नेम चलेगा सेम नेम है नो इश्यू चलेगा हमने यह देखा था ना भी थूर दर पहले याद है न तुमको C6H12 साइक्लोहिक्जेन नाउ एक दीदी थी जिसने अभी रिसेंटली जॉइन किया है उन्होंने गलत बता था थूर दर पहले नाम क्या था दीदी का नाम बोल गया मैं जिनको मैंने डाटा भी था डाटा क्या था प्यार से बोला था आप हूँ डाटा मत समझना उसको बच्चा साइक्लिक किसको बोलेंगे जब end to end connected रहेगा ये भी साइक्लिक होगा अगर कोई चीज ऐसे है तो भी साइक्लिक होगा कोई चीज ऐसे है तो भी साइक्लिक होगा कोई चीज ऐसे है तो भी साइक्लिक होगा end to end connected होना चे वैश्नवी समझ रहे हूँ अगर end to end connected है then only we'll call it as cyclic else we'll not call it cyclic वैश्नवी समझ आगे हैं वैश्नवी विंगे अब निलिवा मेंगे फेवरेट स्टूडेंट हो विडियो आफ है मैं पता है मुझे तो यहाँ पे देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच now this is also cyclic now this is also cyclic अरे विडियो आफ है मुझे पता है उज़र फिर से मेरे को बहुत करना पढ़ेगा बोलने के लिए, समझो मेरी भाफणाओको इसमें कारवन भरो ना कैसे भरोगे इधर दो है तो अल्रीड़ी दो है तो दो पॉर्ण और बनाएंगे हम लोग इधर भी दो बॉर्ण बना हुआ देखो इस कारवन को ध्यान से तो हम लोग दो बॉंड और बना देंगे इधर भी दो बॉंड है तो हम लोग दो बॉंड और बनाएगे मतलब ऐसे सिंप्ली दो दो बॉंड बनाते जाएंगे बनाते जाएंगे बनाते जाएंगे ध्यान से देखो हमने कितना भी गोल बनाया भुगोल बनाया, लंबा बनाया, चोड़ा बनाया बट हर जगे कार्बन और कार्बन के बीच में कीबल और कीबल सिंगल बोन्ड है हर जगे कार्बन और कार्बन के बीच में कीबल और कीबल सिंगल बोन्ड है पांच कार्बन है, इसलिए pentane, क्योंकि cyclic है तो cyclo, और बागी तुम गिल्लो, मैंने जो पढ़ाया तुम हो, ठीक है cyclopetanine नहीं रक्षा cyclic spelling को देखो तुमने what लगा दिया है पूरा, it is cyclopentane is it clear सुपकु सो मुझ में आया now what is unsaturated, when we will have at least a single, मताँ double bond, किसी जगे पे at least double या फिर कहीं triple, तो क्या ये possible है when we have closed hydrocarbons closed chain hydrocarbons, yes it is possible, example के लिए देख लो, अब मुझे हटना पढ़ा ना फिर से, हटा हुआ था तो से रापके वीडियो बेंके, से रापके रापके चलो समझ आ गया, तो can you see here, कई पे at least एक कारवन कारवन डबल बॉन दिख रहे है आ ते जश्वा बेटा, तेरा बुद्धी खुल गया, बहुत जल्दी खुल गया, बहुत सही इतनी जल्दी जिनका भी बुद्धी खुले है उन सबको मुबारक बाद ये क्लियर हो गया, साइक्लोहिक्जीन बोलेंगे इसको क्योंकि इसमें सबाश कौने ये स्मार्ट बच्चा उहो, कर तुसी तो स्मार्ट हो गए वेरी गूड तुसी स्मार्ट हो गए जी मा मेरा वाइडियो लेप्ट साइड नहीं ला सकता मेरे को मन नहीं है लेप्ट साइड लाने का मैं आल्वेज राइट आई इम आल्वेज राइट ओन राइट सर्कल में बॉन्ड हुआ तो साइक्लिक नहीं अब देख ऐसा अगर है इसको क्या बोलेंगा मानले इधर दो हाइडोजन दे दे साइक्लो प्रोपेन एंड टो एंड कनेक्टेड होना चीए कईसे निहाल कईसे काउंट कर वेटा साइक्लोहेक्जेन में काउंट कर निहाल इधर तो सही है ना अंजे सही है एक डम से सही है वेटा सही है सब सही है पाउंट कर वेटा नहीं हाल चलो अगला वाला द्यान से देखो बेंजीन नाम में इसमें बहुत कुछ रखा है बेंजीन बेंजीन की स्पिलिंग ये होगी ये होगी जल्दी बताइए बेंजीन की स्पिलिंग या होगी क्या मैंने जो लिखा है हो मैंने सही लिखा है या फिर जो मैंने लिखा है मैंने बिलकुल गलत लिखा है आप मुझे बताईए आप भी बताईए अपने घर वालों को भी बताईए सबको बताईए जल्दी बताईए वाट टाइम पास हो रहा है क्या कह रहो वेरी गॉड यह वाला स्पिलिन से यह ना नीचे वाला बिल्कुल सही यह यह नहीं होगा ठीक है यह यह नहीं होगा ठीक है अब दीको बेंजीन का फॉर्मूला क्या होता है C6H6 कमाल की बात है कि इसमें भी 6 कार्बन होगा तो ऐसे होगा कार्बन कार्बन सिंगल बॉंड ज्यान से सुनो कार्बन कार्बन डबल बॉंड कार्बन कार्बन सिंगल बॉंड कार्बन कार्बन डबल बॉंड कार्बन कार्बन सिंगल बॉंड carbon carbon double bond alternate double and single bond भया क्या मैं इसको ऐसे बना सेकता हूँ कि मैं यहाँ पर double single double single double single yes yes you can तुमारी अपनी एक छा तुम स्वतंत्र हो बिल्कुल स्वतंत्र हो यह करने के लिए ठीक है नई इसका नाम बेजजीन है यह थोड़ा अलग है aromatic compound होता ही नई चीजे सिखा रहा हूँ सीखो अब दिखो इस carbon ने कितने bond बनाये है वो लोगे तीन तो कितना और बनाएगा एक होगे चार इस carbon ने कितना बनाया है तीन तो कितना और बनाएगा एक होगे चार यह carbon ने कितना बनाया है तीन किता और बनाएगा एक हो गए चार इस करबने किता बनाएगा तीन हो गए एक हो गए चार इस करबने किता बनाएगा तीन एक चार तीन एक चार समझ गया ना तुम बात को अरे तुम लोगी तो समझदार हो बाकी दुनिया फेक लगे देख के तुछको ब्रेक लगे अब दिखो, there are alternate, three alternate double bonds and single, in the single-membered ring structure. In six-membered ring structure of benzene. यह benzene है, इसमें 6 carbon है. इसमें 6 carbon है, इसका नाम है, benzene. याद रखना, यह structure बनाने के लिए आ सकता है, example. ऐसा भी बनाते हैं, तो यह गलत नहीं होता है, याद रखना. ऐसे भी लोग बनाते हैं. This is also right. ज़रूरी नहीं के तुम हर बार लिखोगे carbon औरू. This is equally right. नहीं, real नहीं होगा, जो है, वो ही है. जब अधस्ति संस्कृति real मत बनाओ, सब सही खरा रहा हूँ. See, यह benzene अलग चीज है, it's an aromatic compound, ठीक है? तो compounds having this characteristic unit, जिसके पास ये वाली चीज होती है, मतलब ऐसे benzene जिस पर भी लगा रहेगा, ठीक है? यह benzene जिसके पास भी लगा रहेगा, उसको हम लोग aromatic compounds बुलाते हैं. We call it as aromatic compounds. हाँ, exam में structure बनाने के लिख लाते हैं. Okay, we call it as aromatic compounds. Is it clear? यह हम बैनो carbon compounds मों मज़ा आ रहा है. तो यहाँ तक clear हो गया सबको? यही है benzene खाली. और भी ऐसे phenol होता है, बहुत सारी चीज़े होती है, लेकिन वालग है, हमें खाली benzene का structure देखना था. नहीं, ऐसा कुछ नहीं है वैवाब. हरवाब ब्रांच के बीच में name के आगे ISO आएगा, ऐसा कुछ नहीं है. सगेंड carbon पर होता है, तो usually आता है, और वो भी common name में आता है. IUPAC nomenclature अलग होता है, तो हम अलग से पढ़ेंगे. कि chemistry में किसी भी चीज़ को compulsion मान के मत चलना, कि यही अटल सत्य है, बाकी सब जूट है. Benji ने एक aromatic compound होता है, compound है जिससे खुश्बू आती है, उसका molecular formula ऐसे बनाते हैं. जैसे HCl क्या होता है, कैसीड होता है, एक compound भी है साथ में, उसी तरीके से. चलो जी, बिल्कुल अलग है cyclohexene, cyclohexene में खली एक carbon के बीच में double bond था ऐसे, benzene में alternate double bond and single bond है, aromatic मतलब जैसे खुश्बू आती है, सुना भी तो करो, बनाते हैं लाइब मैं, चल, मज़ाया, अब मैं शिखाऊंगा थुमको नया ची, जिसको बोलते हैं functional groups in carbon compounds, अता मीं तुम आला नवीन, नवीन चीजे सिखाऊना रहे, functional group in carbon compounds, सारे बोलो जै माता दी, जोर से बोलो जै माता दी, अवाज नहीं आ ली जै माता दी, मस्ती कर रहो, चलो, आगे बढ़ते हैं, नवीन विशे, दिखो बच्चो, थुम लोगों को मैंने सिखा था hydrocarbons, अगर थुम लोगों को याद बगत हो, हाइड्रो कार्बन तो हमने दिखा था open chain होता है, close chain होता है, फिर हमने देखा था close chain में recyclique हो सकता है, benzene हो सकता है, आसा पढ़ली आम लोगन ऐसे, हमने hydrocarbons तो open chain में देखा था कि saturated हो सकता है, unsaturated हो सकता है, हमने देखा था, इसमें double carbon carbon single bond को हम alkyne बुलाते हैं, unsaturated में दो होते हैं, carbon carbon double bond to alkyne बुलाते हैं, carbon carbon triple bond to alkyne बुलाते हैं, हमने ये सब पढ़ा था, general formula cn h2n plus 2, general formula cn h2n, and here general formula cn h2n minus 2, मुझे इसा लगता है कि ये समने lecture number 1 में पढ़ा था है, and you all, को ये याद होगा, नित्यानन्द, मिटा पढ़ाई कर ले, पढ़ाई पढ़ाई कर ले, वो दिन बहुत दुखी था, तु लेने के टाइम में तु पढ़ाई कर ले, ठीक है, तो ये सब हम लोग को याद है, now moving further, अगर हम लोग को ये सब आता है, तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अपने को अभी जो topic पढ़ना है, that is functional growth, खुदा क्या है कि एक कमाल होता है, there is a कमाल, and it कमाल ही, कि जो हमारा, जो हमारा ये है न, many different compounds, are formed, हमारा जो hydrocarbon है, हमारा जो hydrocarbon है, other element कौन से कौन से हो सकता है, halogen हो सकता है, भया, halogen मतलब कहा होता है, chlorine, fluorine, bromine, iodine, very good, oxygen हो सकता है, O2, या फिर खाली O, sulfur हो सकता है, S, nitrogen हो सकता है, N, तो इन सब के साथ, इन सब के साथ, कह करेगा, कि bonding बनाएगा, जब भी bonding बनाएगा, तो बहुत सारा, many compounds बनाएगा, he or she can make many compounds, ठीक है, अभी हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे, ठीक है, अभी मैं तुम लोग को, देश और दुनिया का थोड़ा सा नया ग्यान दूँँगा, ठीक है, पर बार एक्जामपल लेंगे, एक बार में तो तुमको समझ आना चाहिए, नहीं समझता तो दूसरी बार में आना चाहिए, नहीं समझता तो तीसरी बार में आना चाहिए, फिर भी नहीं समझता तो चौथी बार में आना चाहिए, समझ जाओ ठीक है पराना चीए दिखो आज मैं जो तुम्हें सिखा रहा हूं वो कंप्लीट नहीं है ठीक है that is not complete नेक्स लेक्चर जो होगा नो उसमें जाकर के टॉपिक हमारा ओवराल कंप्लीट होगा ठीक है तो वो सर्वसर क्या बोलता है महिंदी में क्या होता है सर्वस वो नहीं है बहुत सारी चीजे बाकी रह जाएंगी बट मैं तुभी जेनरिक बताओ जैसे देखो मेरा नाम अक्क बुलाया जाता है तुम मुझे सर बुला लेते हो कोई मुझे बाया लेता है कोई मुझे ओटूबर बायता कोई मुझे teacher बुला लेता है कोई कुछ और बुला लेता है अलग अलग लोग अलग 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 इससे बुलाते है तो एक तो जाता है common name हो जाता है अलग चीज़ए पड़ेंगे टो यह तुमारा मिधियन है everyone is aware of this methane जड़ा पताना esth Just look at the animation very carefully. Hydrogen गयाब हो रहे. तो जब मैं hydrogen को गयाब कर दूँँगा What I can do? इस hydrogen के जगेबे मैं कुछ होर डाल सकता हूँ. इस hydrogen के जगेबे मैं सायद बचा तो CH3 है. अगर मैं hydrogen को गयाब कर देते हो. तो बचता कहा है मेरे बच्ते है. CH3. इस CH3 को मैं प्यार से मिथेन नहीं बोलाता हूँ जब भी मैं एक एलकेन मैं से जला ध्यान से सुनना Whenever इस सब्द को जला ध्यान से सुनो जब भी मेरे पास एक एलकेन है और उसमें से मैं एक हाइड्रोजन को अगर गायब कर दूँगा मैं गायब कर दे रहा हूँ इसको मैं जादू गरूँ तो एलकेन के एनी को मैं रिप्लेस कर देता हूँ वाई एलस तो मिथेन क्या बन जाएगा जिसमें से मैं एक हाइड्रोजन हटा दिया तो ये बन जाएगा मिथाई प्यार से इसको हम अलकाइल बुलाएंगे जान से सुनना अलकेन में से फिर से मैं बता रहा हूँ अगर मैं एक हाइड्रोजन हटा देता हूँ तो एनी गेट्स रिप्लेस बाई येल तो अलकेन बिकम्स अलकाइल जादूगर जादूगर अब मैं कहा करता हूँ एथेन है मेरे पास द्यांजर सुनना आएब एथेन और इस एथेन को फॉर्मूला ये है CH3 CH3 हCHH CHHH जाया मैं क्या रहा हो इसमे से मैं एक हाइड्रोजन गायब कर रहा हूँ कि ए एक हाइड्रोजन गायब हो गया जब ये एक हाइड्रोजन में गायब कर देता हो इसको मैं प्यार से क्या बोलूँगा इथाईल CH3, CH2 ये बन गया नहीं condensed form मैं इसको प्यार से बुलाओंगा इथाइल जादूगर बेकाबूगर चला, is it clear? एक लाइन मनाते है एक और एक्जामपल लेते है प्रुपेन प्रुपेन का क्या होगा? CH3, CH2, CH3 तेरा combined form में लिखते है एक hydrogen गाइब कर दिया है मैंने अगर हुआ तो क्या होगा? यह नहीं पढ़ना है है तो क्या है? वो पढ़ पढ़े and this is the last time मैं सबको बोल रहा हूँ मैं हर्सीज पढ़ाने वाला हूँ तो तुम मुह बंद करके वाला पढ़लो फिर सवाल पूछना है सवाल पूछने के मना नहीं किया है इसको हम क्या बुलाएंगे? प्रपाइल इस इट क्लियर? क्या दिक समझ आ गया? तो जब भी अलकेन जो हमारा होता है वो एक hydrogen lose करता है तो वो अलकील ग्रूप बन जाता है वो कौन सा ग्रूप बन जाता है? इसको हम अलकील ग्रूप बुलाएंगे वोट वी कॉल इस? हम इसको बुलाता है अलकील ग्रूप इस इट क्लियर टो ओन एन ओल? सभी को इस बात समझ में आ गया है? चलो मैं कहूंगा अलकील ग्रूप को मैं आर से रिप्रेजेंट करता हूँ मैं अलकील ग्रूप को किस से रिप्रेजेंट करता हूँ? वाई लेटर आर ओके आई रिप्रेजेंट इट इट वाई लेटर आर चीक है वैश्णादी? अब यह आगे बढ़ता है ठीक है थोड़ा सा आगे बढ़ता है now let's say I have this CH3 आगे मैंने CL लगा दिया, मैंने क्या किया मतलब अगर मैं आपको ऐसे बताने जाओ तो मैंने क्या क्या मिरे पास CH4 था, बात को समझदा methane है मैंने एक hydrogen हटा दिया तो बच गया methyl hydrogen के जगे मैंने let's say chlorine लगा दिया तो क्या मैं किसी external चीज को, कोई hetero agent को, मतलब बाहरी चीज को मैं यहापे लगा रहा हूँ इसको मैं chloride लिख देता हूँ methyl chloride इसको प्यास से बलाए बात समझ रहे हूँ अब यह जो hetero atom है अभी तो इसका नाम तो methyl chloride है क्यों है, क्या है उसमें ज़्यादा detail में मज जाओ इसका नाम methyl chloride है CH3 alkyl है और chlorine का CN अब यह capital है लेकिन यहाँ पर small होगा यह आद रहा अब दिको यह जो chlorine है, इस chlorine के जगे मैं क्या कर सकता था मैं ब्रोमीन लगा सकता था अगर मैं इसको ब्रोमीन लगाता सुप्रिया आप गलत लिख़ए हो chloro-methyl नहीं होगा हो chloro-methane होगा अगर IUPAC लिखेंगे तो I'll teach you don't worry सुप्रिया आप गलत होगा मैं इस ब्रोमीन हो सकता है chloreen के जगे पे जदी in इसका जो नाम होता है एल्कील हलाइड होता है हम लिखते है एल्क्शील हलाइड हलाइड सियंगए ब्रोमाइड halogen का हलाइड हो जाया मत्लों कि यह मेरे पास अगर यह ब्रोमीन लागे कि फ्लोरीन होता तो क्यों हो जाता is Methyl Fluoride इसका आयू-पीएसी नेम लिखना होता तो यह होता ख्लोरो करना है फिर से बता रहा हूं याद नहीं करना वह सुनना है यह इसका हो जाता है यहां पर लिखा भी ओड़ते हैं मालनों तुम्हेरे पास है CH2 CH2 नाओ यहां पर CH3 होना चाहिए ठीक है CH3 CH2 इसको क्या बोलेंगे फ्लोरो इथेन ठीक है विल कॉल इट एस फ्लोरो इथेन अगर मेरे पास है CH3 CH2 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 F क्या है यहां पर तीन कार्बन है प्रोपाइल हो जाएगा यह तो प्रोपाइल क्या बोलेंगे इसको फ्लोराइड यह फिर प्लूरो प्रोपेन राइट मैं इसको और क्या बुला सकता हूं जैसे इसको मैंने इसको मैं क्या बुला सकता हूं इथाईल फ्लोराइड इसको मैं क्या बुला सकता हूं प्रोपाइल फ्लोराइड I can call it this इसको ये भी बुला सकता हूँ IUPAC से भी बुला सकता हूँ मैं common name से भी बुला सकता हूँ Are you getting it? तो मैं यह आपे बोलना क्या चाहरा हूँ मुद्दा क्या समझना ये समझके लो ये fluorine हो सकता है chlorine हो सकता है bromine हो सकता है iodine हो सकता है यह oxygen भी हो सकता है sulfur भी हो सकता है यह nitrogen भी हो सकता है इधने ही नीए तो OH भी हो सकता है COOH भी हो सकता है NH3 भी हो सकता है यह C double bond O भी हो सकता है This can be different things जिससे मैं इक hydrogen को replace कर सकता हूँ This can be different thing तो मैं बोल रहा हूँ the atom of an element which is substituted for hydrogen Hydrogen की जगे पे जिस Atom को मैं substitute करता हूँ उसको मैं heteroatom बोलता हूँ इतना ही समझना था है आपर बाकी कुछ नहीं समझना Hydrogen के जगे पे जो भी मैं कुछ भी करता हूँ substitute उसको मैं heteroatom बोलता हूँ Is it clear? अब जो ये heteroatom होता है ये fluorine, chlorine, bromine, iodine कुछ भी हो सकता है इनको हम हालोजन्स बुलाते हैं अगर यह रहा फ्लॉरीन प्लोरीन ड्रॉमिन आयोडीन रहा तो हम इसको हलोजन्स बुलाते है वी कॉल देमस हलोजन्स हमाई राइट जनिरल फोर्मुला होता है आर एकस आर मतलब यहां पे क्या था एलकील ग्रूप और X मतलब क्या है हलाइट यह फिर हलोजन एलकील हलाइट याद नहीं करना है बस समझना है यह हैड्रोकार्बन नहीं रहा न हैड्रोकार्बन मतलब सोम खाली हाड्रोजन और कार्बन होगा कुछ और हो गई नहीं अब इसमें फंक्शनल ग्रूप आगया एक यह हलोजन नाम का फंक्शनल ग्रूप आगया इसके अंदर खाली हाड्रोकार्बन नहीं रहा जी बिल्कुल हाड्रोजन को रिप्लेस करेगा उसको हेट्राटम कहें नहीं जलूरी नहीं है मैंने बताया तो पहुत सारी हो सकते हैं समस्कृती मेरा सवाल यह होता है कि इतना समझाया है क्या मोग जादा एद्वांस हो आद जादा एद्वांस हो जब तुम्हें इतने आइसास नहीं हो रहा है कि मैं सब पढ़ाने बाद हो दिमाज में घुसने ही रहा Sub प्रश्णी यह है कि जो बताया गया वो समझा कि नहीं समझा curiosity kills याद रखो curiosity हमेशा अच्छा नहीं होता नहीं एस तिल a light is not a functional group मैं फिर से मेरा सवाल repeat करता हूँ अब जो जो फालतू सवाल पुछेगा एक करके block करूँ नौस को chat में मेरा प्रश्णी है कि यहां तक समझा कि नहीं समझा तुम और कुछ बोलोगे एल ब्लॉक ही तुमको समझना आएगा कि मैं क्या बोलना चाहरा था पारता एल ब्लॉक ही लास्ट वर्न नहीं है चला लेक्चर एंड होने पर मैंने बोला है न डाउट्स पूछने के लिए क्यों अपना और मेरा टाइम वेस्ट कर रहे हो बंद बुद्धी हो बोलने से समझ नहीं आता एंद में हो ना डेली सुभे डाउट क्लेरिंग सेशन ले रहा हूँ सुभा सुभा ले रहा हूँ ना डाउट क्लेरिंग सेशन उसमें पूछ सकते हो दुनिया भर का टाइम है लेक्चर के बीच में घुसरेड़ना उसको ना कि टाइम पास हो इसले बस रह जाए अच्छा लगीगा दिमार्ग को ना बुटने से निकाल के यहां डालो ठीक है टाइम कम है सब सिखा रहा हूँ मैं यह जो लेक्चर यह जो बैच था ने इट वस जस्ट डाउट क्लेरिंग बैच तभी यह इतना सस्ता है कि आपको 2500 रुपे में आपने जॉइं किया इसलिए समझ रहे हूँ प्लीज समझो बात को ठीक है अगली बात सवालों पे ध्यान दिया करो कुछ नहीं समझेगा वरना अल तो सवाल लेक्चर के बीच में करोगा ना कुछ नहीं समझेगा इस बात की पूरी गारेंटी है जितना पूछ रहा हूँ हो सकता है दिखो तुम जैसे जो बाकी लोग जो सवाल पूछ रहते हैं फालतू उसी का अगला लाइन है इसलिए तो मुझे गुस्सा आ रहा है मैं चैट इसबल करके पढ़ाना शुरू कर दूगा ठीक है एक बार आप दिशितब करो करेंगे चैट कर डिसाबल करना ठीक है तुदी को कभी कभी त偉 सकता है कि जो हिट्रो ईटम था जैसे अभी हमने देखा कि जो हमारा हिट्रो ईट्रो ईटम था das was hydrogen sorry यट वज हालोजन अभी हमने देखा तो हैलोजन में कहता हमारे पास क्लोरीन था, ब्रोमीन था and so on ऐसी चीज़ा हमारे पास थी बट कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि जो हमारा हेट्रो आटम होगा वो अकेला नहीं होगा it will not exist alone बट वो group of atoms के तौर पे हो सकता है example के लिए जैसे देखतें example के लिए क्या हमारे पास CH3 है यह क्या है, यह क्या है हमारे पार methyl और इस पे अगर OH लग जाएगा तो इसको methyl alcohol बोलेंगे या फिर इसका IUPAC name है mithanol इसका नाम है mithanol यहाँ पे जो OH का group है, इस OH की group को बोला जाता है hydroxyl group इसको आपने वह भी पढ़ा होगा कि जिस चीज में OH होता है, उसको base कहते है, ऐसा भी तुमने पढ़ा होगा, but this is something, this is not OH minus, this is hydroxyl group तो please confuse मत होना, ठीक है अब यह सवाल होना चाहिए, यह सवाल नहीं पुछेंगे, सवाल इनका फाल्टू होगा चलो आगे बढ़ते हैं इसको हम मिथिल एलकोहल बुला सकते हैं, या फिर हम इसको क्या बुला सकते हैं मिथेनॉल भी बुला सकते हैं, दोनों नाम चले हैं you can call it a मिथिल एलकोहल this is the common name, मिथिल मिथेनॉल is the IOPAC name, हम सीखने वाले हैं यह, कैसे होता है हम सीखेंगे, अभी नहीं, बाद में next वाला, अगर मेरे पास CH3, CH2, OH है इसका मतलब क्या है CH3, यह हो गया CH3 यह हो गया CH2 और यह हो गया OH ऐसे लिखो या तुम ऐसे लिखो, तुम्हारे उपर है जैसे तुम्हें लिखना तुम ऐसे लिख सकते हूँ यह हो गया तुम्हारा OH तो अगर मेरे पास यह है CH3, CH2, OH तो इसको मैं इथील अलकोहल बोलूँगा common name, क्योंकि यह वाला जो ग्रुप है इसको इथील ग्रुप बोलते है और बाकी जो OH लगा है यह functional group एक alcoholic functional group है hydroxyl group है तो इसके लिए जो इसका नाम हो जाएगा that will be ethanol इसको क्या से ethanol बोला जाता है वो बता है इसको मैं C2H5OH भी बुला सकता हूँ चाहिए तो गिन लो just have a count तो जो मेरे बुद्धा क्या समझना है यहाँ पर समझने वाली बात क्या है यहाँ पर क्या समझके लेना है कि जो हमारा hetero atom होगा जरूरी नहीं है कि ओखाली chlorine, bromine, iodine, valence 1 वाला हो संस्पुती इट कैन भी a compound also ग्रुप आप एक्टम भी हो सकता है वो इसका है CH3, CH2, CH2, OH क्या है यह जिसे नतिमट प्रोपील अल्कोहॉल क्योंकि यहाँ से यहाँ तक तो हम प्रोपील बुलाएंगे और जिसे प्रोपील अल्कोहॉल इसको हम प्यार से प्रोपेनल भी बुलाते है वी कॉल इट प्रोपेनल ओकी तो कभी-कभी सबर करना सीखो Sanskriti बहुद आच चाहोगा okay is it clear या तक समझा next general formula क्या होगा no one will ask you general formula but alkyl है और साथ में last में OH चुड़ा होगा OH कहीं भी हो सकता है याद रखना OH can be anywhere बताएंगे आगे पढ़ेंगे जब पढ़ेंगे तब तो इसको alcohol बोलते है we call it as alcohol और पढ़ते हैं थोड़ा सा थोड़ा सा और पढ़ते हैं एक्जांपल लेदे देखो compound जो होता है न उनकी properties बदल जाती है उनके अंदर एक specific chemical property आ जाता है किसी एक hetero item के गारण अब तक हमने दो hetero item देखा एक हमने देखा कि fluorine होगा तो fluorine होगा तो दूसरा हमने देखा कि अगर OH होगा तो अगर कोई hetero item आता है या फिर कोई group of atom आता है न तो compounds की property बदल जाती है जिनके पास hetero item होता है और उसी चीज को हम functional group बोलते detail में पढ़ने वाले functional group दोट वरी study in detail एक और example लेते third वाला carbozylic acid हमने देखा halogen देख लिया हमने halogen is a functional group हमने alcohol देख लिया alcohol is a functional group now third वाला हम लोग देख रहे है carbozylic acid art देखने और उसके बाद lecture खतम होगा जो लोग बूच रहे हैं लेक्चर कब खतम होगा ऐसे art functional group देखने हैं फिर lecture खतम होगा वादा रहा बच्चों lecture नहीं करेंगे खतम चाहला जनल फॉर्मॉला इसका र c o o h याद रखना r c o o h क्या बोलेंगे हम जनल फॉर्मॉला इसका r c o o h याद रखो इसको अगर इसको थोड़ा सा पहला के घल मैं लिखने जाओ carbon देखो थोड़ा सा कर फैला के लिखने जाओ, तो एक carbon है, जिसकी valence 4 होगी, ठीक है, तो oxygen 2 है, तो पहला oxygen जिसका 2 valence होगी है, फिल दूसरा oxygen यहाँ पे है, और उस oxygen का एक और valence hydrogen के साथ है, और यह carbon का ही, तो इस तरीके का structure होगा सा, थाला करके, विमाग लगाओगे, समझ में आ जाएगा, carbon को देखो, carbon ने चार bond बनाया है, हाँ, इधर वाले oxygen को देखो, इसने 2 bond बनाया है, हाँ, इस वाले oxygen को देखो, कै इसने 2 bond बनाया हाँ, hydrogen ने 1 bond बनाया हाँ, सबकी valence is satisfied, मिटा करके अच्छे से animation से दिखा लेता, यह है, तो C double bond OOH, C double bond OOH, this is nothing but this is carbozylic acid, इसको हम लोग carbozylic acid बुलाते हैं, अब यह जो carbozylic acid है, इसके आगे मैं hydrogen लगा देता हूँ, hydrogen लगा दिया है मैंने, I can, यहाँ पर मैं hydrogen लगा सकते हूँ, यहाँ पर मैं कुछ और लगा सकते हूँ, whatever I want, मैं कुछ भी लगा सकते हैं, अगर मैं यह लगा देता हूँ, तो इसको मैं बुलता हूँ, formic acid, इसको प्यार से बुलाया जाता है, methanoic acid, एक ही carbon है, एक carbon वाले को methane बुलाते हैं, तो यह methane, E changes to OIC acid हो जाता है, तो methanoic acid बुलाया जाता हूँ, तो इसको मैं बुलाते हैं, तो इसको मैं नेक्स्ट और example लेते हैं, नव सेगेंड वाला देखो, we have this, एक वाले में देखो हमारे पास क्या है, हमारे पास है, पी, ठीक है, और फिर हमने एक लगा दिया, C double point O O H, ऐसे, इस case में हमारे पास दो carbon है न, एक दो carbon है, तो अगर हमारे पास दो carbon होता है, तो हम इसको प्यार से बुलाते हैं, CH3 COOH, ऐसे भी लिख सकते हैं हम इसको, और इसको हम बुलेंगे acetic acid, इसको हम ethenoic acid भी बुला सकते हैं, ethane, E changes to OIC acid, नॉर्मल दो carbon है तो ethane होगा, E change हो जाता है OIC acid, यह हम पढ़ने वाले हैं, डोंट वरी, नाम कैसे लिखते हैं, we'll study it, नाम हम लोग पढ़ेंगे कैसे लिखते हैं, तो this is ethenoic acid, यही तुम्हारे vinegar विगरा में होता है, चीटी विगरा काटते हैं, तो formic acid होता है तुम्हारे, नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो त्यांसर, तीसरा example लेते हैं, CS3, CH2, COOH, तीन carbon है इसके अंदर, तीन carbon है, तो तीन carbon मतलब हो जाता है, propane, E, E को change कर देंगे OIC acid से, तो propanoic acid हो जाएगा, यह तो इसका वो हो जाएगा, but इसका common name होता है, propionic, propionic acid होता है, इसका common, चार होता है, तो butronic acid हो जाता है, butonic acid हो जाता है, इससे नाम होता है, तो carbozolic acid समझ भाए हैं, structure ध्यान से देख लो, क्योंकि आगे थोड़ा सा इससे related चीज़े हैं, बेहान से देखा है structure, चलो आगे बढ़ता है, fourth वाला जाएगे, उसको aldehyde बोलते हैं, aldehyde का general formula is, R-C-H-O, R मतलब एक alkyl group, और यहाँ पर CH-O है, CH-O क्या होता है, aldehyde होता है, अगर मैं इसको फैला के लिखूँँगा, तो carbon, carbon की valency 4, oxygen 1, उसकी valency 2, तो ऐसे connect हो जाएगा, और एक hydrogen है, तो ऐसे connect हो जाएगा, कुछ भी और connect हो जाएगा, कोई भी alkyl group connect हो जाएगा, CH-3 हो सकता है, कुछ और हो सकता है, anything can be connected, ठीक है, जाल से देखो, तो यह हो जाएगा, इसका structural formula, C double bond OH, उदर कहा था, अगर मैं खाली, एक H लगा देता हूँ, तो इसको मैं बुलाता हूँ, प्यार से, formaldehyde, इसको मैं प्यार से, अगर scientific नाम, इसका IOPSC nomenclature देखे, तो इसको methanol बुलाया जाता है, we call this up methanol, कैसे, Ldehyde है न, यह normally एक carbon वाला methane होता है, क्योंकि एक carbon है यहापे, तो E जो होता है, वो change हो जाता है, L में, अगर हमारे पास एक Ldehyde होता है, तो इसलिए हम इसको प्यार से, methanol बुलाते हैं, बट अभी इसको मैं पढ़ना नहीं है, तो just take, नोर मारता है, अगर दो carbon है, मान लोग कि यह क्या है तुमारे पास, यह है तुमारे यह वाला ग्रूप, और मैंने एक CH3 जोड़ दिया, मतलब एक methyl ग्रूप जोड़ दिया, तो इसको हम लोग बुलेंगे, दो carbon है न, तो इसको हम लोग क्या बुलेंगे, ethanol, ethane, E के जगे पर हम लिखते हैंगे, AL, तो ethanol हो जाएगा, इसका आयो केसी ने, बढ़ यह तो हमें पढ़ना नहीं है, हम इसको हो लेंगे CH3, CHO, SM condensed, लिख सकतर, इसका नाम होगा, acetyl dehyde, अगर तुमने वह वहला चैप्टर पढ़ा होगा, microbiology, तो तुमने यह वर्ड सुना होगा, acetyl dehyde, is it clear to everyone, is it clear, चल आगे बढ़ते हैं, now, CH3, CH2, OH, तीन का रवन हैं, देखो ना, कार्बन कितने हैं, एक तो यह जो ग्रूप है, वह ही, उसको मारो गोली, बट कार्बन गिनो कितने हैं, एक, दो, तीन, functional group यह वाला है, ठीक है, तो तीन कार्बन हैं, तो हम बोलेंगे कि यह प्रोपेन है, तो प्रोपेन, याद नहीं रखना है, बस सुनने की बात की, भूल जाओ, प्रोपियोनलडिहाइड, प्रोपियोनलडिहाइड, ना मैं इसका, याद कुछ भी नहीं रखना है, चिल बारो, बस कुछ नहीं बता रहा हूं, एक्जाम्पल से प्रैक्टिस करवा रहा हूं, जरूरी नहीं इतना करवा रहा हूं, ठीक है, इस इट क्लेर टो एव्रीवन, प्रोपियोनलडिहाइड, चलो एक और एब, किटोन, अब आज़ दैश, अब आज़ दैश मतलब क्या होगा, कि री होगा, लेकित कोई और हो सकता है, या सेम हो सकता है, मतलब देखो, अगर हमारा CH3 है, तो इस गैन भी CH3 अलसो, ये C2H5 भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, कोई दिखकर दे, उसके साथ Oxygen Double Bound हो, अगर मैं यहाँ पर एक Hydrogen लगाता हो, यहाँ पर एक Hydrogen लगाता हो, तो ये क्या बन जाता है, पता है, ये बन जाएगा एक हमारा वो ग्रूप, पीछे जो अभी हमने Aldehyde पढ़ा था, वो ग्रूप, और ये एक Hydrogen लगाने से, ये जो हमारा बन जाएगा था, Formal Dehyde याद है, Formal Dehyde, ये तो Formal Dehyde बन किया, जिसको हम लोग प्यार से Methanol बुलाते हैं, अभी अभी पढ़ाया था आप लोगों को Methanol, ये तो नहीं चलेगा, ये तिस Ketone नहीं, ये Ketone तो नहीं है, तो ऐसा दोनों जगे पर Hydrogen लगा के, R के जगे पर, R कैनोट भी Hydrogen, R Hydrogen नहीं हो सकता इन Ketone, R' कैनोट भी Hydrogen इन Ketone, ये बात का, चलो ठीक है, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, तो हमने क्या किया, हमने क्या किया, एक Hydrogen को हटा करके, CH3 लगा दिया हो, अगर मैं CH3 लगा देता हो, तो ये क्या बन जाता है, CH3, CHO, देखो ना, CH3, CHO, ये क्या है, अरे यार, ये तो Acetyl Dehyde है, Acetyl Dehyde है, Acetyl Dehyde मतलब क्या, Ethanol, जो पीछे हमने पढ़ा था, तो ये वाला, R न, CH3, दोनों R के जगे पे, Alkyl Group ही होना चाहिए, It should be an Alkyl Group, Compulsion है, और कुछ नहीं, It should be an Alkyl Group, Compulsion है, R and R' should be an Alkyl Group only, जैसे ज़िए, Compulsion, चाहिए, Same Alkyl Group हो, जैसे ज़िए, Compulsion, याद रखो, इसको हम बोलेंगे, दो मिथिल है न, तो Dimethyl Ketone, और इसका अगर हम IUPAC में की बात करेंगे, तो Dimethyl Ketone, क्या होगे, तीन Carbon है, एक, दो, तीन, आंग्शन रखो की Carbon को भी count किया जाता है, हर जगे, तो तीन Carbon मतलब हो जाता है, Pro, P-A-N-E, Propane, E changes to, Ketone है न, O-A-N-E, Propanone, E changes to O-A-N-E, Propanone, Is it clear? तो अभी दिन हमने क्या गया पड़ा, हमने पड़ा, Alcohol, RoH, हमने Acid पड़ा था, Carbosalic Acid, R-C-O-O-H, हमने पड़ा था, Aldehyde, R-C-Double-Bond-O, और यहां पे, H रहे गा है, Of course, ठीक है, हमने Ketone पड़ा था, R-C-Double-Bond-O, R-Dash, यह बाच हम लोगोंने पड़ लिया, आभी हम लोग इधर पड़े के, कोई नी कुल्शे में हम इसको repeat करने वाले हैं, Brunali, we are going to repeat each and everything in next class, I am just giving you idea, मेरा class 58 minute जब हुआ था ना, तभी पड़ा के हो गया था, आज कब, उसके बाद का सब कुछ मैं तुम्हें एक्स्ट्रा सिखा रहा हूँ, कि अगले lecture में तुमको doubt ना है, just listen very carefully, अगले lecture में पका doubt नहीं आए हो, just listen carefully, यह बीज बो रहा हूँ, कि कल के lecture में फलूगा सब हूँ, अगर माल लो मैंने आर के जगे पे, सोचो, द्यान से लगाओ, दिमाग लगाओ, आर और आर डाइस के जगे पे, अगर मैंने हाइड्रोजन डाल दिया, तो यह क्या बन गया, यह तो ह्टू बन गया, ह्टू है ना, पानी चाहिए गया, इथर चीए था ना, पानी चीए था गया, नहीं चलेगा, एच-च नहीं चलेगा, मैं यह बताने की कोशिश करू कि आर क्या नहीं हो सकता है, मैं यह बताने की कोशिश करू, माल लो मैंने एक हाईड्रोजन हटाया, और उसके जग're CH3 लगा दिया, यह क्या है? CH3OH अरे यह तो alcohol हो गया, what is this? यह क्या है? methyl alcohol methyl alcohol मतलब mithanol है यह यह भी नहीं चलेगा तो R का combination cannot be CH3H यह भी नहीं हो सकता है मतलब it should be CH3CH3 या फिर कुछ और hydrogen hydrogen या फिर एक hydrogen last में नहीं चलेगा पॉइंट यह है बताने का दो alkyl group ही होना चाहिए जैसा पहले पीछे बता आता अलग अले example लेके similarly दो alkyl group ही होना चाहिए इसको हम लोग क्या बोलाएंगे? dimethyl ether what will call it? dimethyl ether एक और समझते है सात्वा वाला ister ister और ister थोड़ा confusion सा लगता है ister में क्या होता है? c double bond c o o होता है general formula इसका r c double bond o o r dash देखो बहुत simple है यह इस तरीके से इसका structure होगा c double bond o o h h डालोगे? काम नहीं चलेगा अगर h h डाल देंगे तो यह क्या हो जाएगा पता है? देखो यह हो गया h c o o h इसको हम लोग बोलते है mithenoic acid mithenoic acid जिसको आपने होने formic acid बोला था लेगे हमको क्या चाहिए? कार्बोजाली acid नहीं हमको ister चाहिए तो this cannot be hydrogen यह hydrogen नहीं चलेगा अब मैंने कहा है hydrogen डाल करके मैंने क्या कर दिया? c h 3 डाल दिया अगर मैं इसको c h 3 डालता हूँ तो यह क्या हो जाएगा? यह ethenoic acid हो जाएगा अरे ethenoic acid थोड़ी चाहिए मुझे ister चाहिए क्या नहीं करना है? मैं यह बताना चाहना हो तुम्हें करके लेक्षे नहीं बताऊँगा क्या कर सकते? तो what I मैं यहाँ पे c h 3 के साथ hydrogen नहीं रख सकता हूँ दूसरा अगर मैं c h 3 c h 3 रखता हूँ तो चलेगा मेरे को तब मुझे जो मिला उसको ते methyl acetate कुल मिला के ister तक हो चुका है मैं आपको जो बताना चाहरा था वो यह बताना चाहरा था कि जब हम लोग halogen के बारे में बात कर रहे थे तो कोई भी चीज डालो कोई दिक्कत नहीं था जब हम alcohol की बारे में बात कर रहे थे तो कहीं भी डालो कुछ भी डालो कोई दिक्कत नहीं था जब मैंने आपको ketone के बारे में बताया तब भी इतनी दिक्कत नहीं थी जब मैंने आपको Carbosalic Acid के बारे में बताया तो भी कोई दिक्कत नहीं थी जब मैंने आपको LDHID के बारे में बताया तो भी कोई दिक्कत नहीं थी but when you're making ketone जब आप ketone की बात करोगे तो you have to be very careful क्योंकि ये बीच में आता है, carbozylic और LDI हमेशा last में आएगा, but these are the groups, बीच में आते हैं, दो carbon, last में नहीं आते हैं, ये last में आ सकता है, last में आएगा, confirm, ये last और बीच कहीं भी आ सकते हैं, ये confirm last में ही आएंगे, terminal group ही होंगे ये, confirm last में आएंगे, this can be in between, in between में होगा, last में कभी नहीं होगा, never in last, ketone, ester, ether, never in last, so you have to be very careful कि आप last में और इधर उदर क्या डाल रहे हैं, वही मैं बताने की कोशिश कर रहा था, and I was giving you examples कि क्या-क्या नहीं होगे, उसके लावा कुछ भी चलेगा, तो जो मैं आपको बता रहा था कि ये नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा, इससे ये बन जा रहा है, इससे ये बन जा रहा है, तो I was trying to share, कि ये वाला नहीं होगा, इसके लावा कुछ भी चलेगा, got it, I was trying to share that, next, last but not least, मुझे पता है, तुम लोग कम सवाल अब इसलिए पूछ रहे हो, क्योंकि तुम लोग ठक चुके हो, मैं भी ठक चुका हूँ, क्यों, मैं, देखो, मेरे बार में एक अच्छी बात है, मैं, जितना जरूरी होता, पढ़ा के लक्षर खतम गरता हूँ, यूँट बिलिव, उससे मेरा हर महीने का लाखो का नुकसान होता है, लाखो रुपे का नुकसान होता है, यहाँ भी क्या होता है, NH2, कैसे, देखो, नाइट्रोजन की वैलेंसी तीन है, तो दो हाइड्रोजन मैंने यहाँ लगा दिया लट से, और एक मैं कुछ और लगा दूँगा, वह अलकील ग्रुप कोई भी चल सकता है, कुछ भी अलकील लगा देंगे, अलकील आपको पता है क्या होता है, तो यह को ऐसे लगा दिया, बना ऐसे वैसे कैसे भी लिखा हो, नो सकता है याद रखना, तो अगर मैं एक CH3 रखता हूं, तो कोई दिखकत नहीं है, इसका नाम होता है, मिथेन नामाइन, क्या था कि यह मिथेन था, एक कार्बन वाला मिथेन होता है, उसका यह चेंज हो जाता है, पूरा का पूरा अमाइन से, तो बन गया तुम्हारा मिथेन नाम है, वाट इट, एक और एक्जामपल लेते हैं, CH3, CH2, दो कर्बन वाला क्या होता है, इथेन होता है न, इचेंज हो जाएगा पूरा अमाइन से, तो इथेन नामाइन इसका नाम होगा, हाँ, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, कौस्तुम मैं इसलिए कह रहा हूँ, कि आज के लेक्चर में, मैं केबल और केबल होमोलोगा स्रीज सिखाने वाला हो, आप लोगों ठीक है, और मैं आप लोगों से रिकमेंड करूंगा, कि आप लोगों ने अगर पहले से पढ़ाई की होगी, जितना भी मैंने बताया है, तो अगर आपको कोई चिंटू मिंटू सा डाउट्स है, तो आप मुझसे पूछ सकते हो, क्योंकि अगली बार हम IUPAC सिखेंगे, और Chemical Property सिखेंगे, और हमारा चैप्टर खतम हो जाएगा, दो लेक्टर का और महमान है इसके बाद, यह पूरा चैप्टर इसके है, दो से तीन लेक्टर का महमान है, अगर थोड़ा धीरे से सिखाया, तो तीन और अराराम से सिखाया, तो दो, खतम, once we are done with this, और यह टॉपिक पढ़ाने में, यह टॉपिक को पढ़ाने में, 15 मिनिट का समय लगेगा, 15 मिनिट is more than enough to teach this topic, तो बचे हुए टाइम है, तुम लोग क्या जरे हो, consider it like a doubt clearing session, तो आप मान सकते हो, तो बाकी जो भी है, वो आप मुझसे पूच सकते हो, है, तो target batch के लिए हो रहा है, आपको free of cost मिलेगा, तो वो भी cover हो जाए, is it clear, हाँ, it's an important topic, चलिए तो start करते हैं, भाईया, homologous series मतलब क्या होता है, simple शब्दों में बताऊं, तो functional group की family, ठीक है, functional group की family, homologous series मतलब क्या होता, simple language में, functional group की family, is it clear, simple शब्दों में ये समझ लेना, अगर मरियम आपको simple शब्दों में समझना की, functional group क्या होता है, तो it's a group of, it's a functional group की family, अब learners, example के लिए देखो यहाँ पे, हमारे पास homologous series मतलब, homologous मतलब क्या होता है, similar in structure, जो structure में similar हो, जो structure में similar हो, उसको भी हम homologous, इस word का मतलब होता है, बात को थोड़ा, ऐसे भी समझने की कोशिश करना, बात को थोड़ा, ऐसे भी समझने की कोशिश करना, ROH, तुम मुझे बताओ, तो यह किसका formula है, just let me know once, सबी लोग मुझे एक बाद बताएंगे, किसका formula है, क्या कहे रहो, alcohol, तो इतना तुम लोगों बताएं, तो यह alcohol का formula है, am I right, तो इसका जो पहला member होगा, वो methaneol होगा, देखो, पहला क्या होता है, methane होता है हमारा, methane में से अगर हम यह अटा के करेंगे, तो methaneol बन जाएगा पहला, एक carbon वाला methaneol, अगर मैं यही पर बात करूँगा, दो carbon वाला, तो ethaneol, तीन carbon वाला propanol, चार carbon वाला butanol, पाँच carbon वाला pentanol, क्या मैं बोल सकता हूँ कि यह एक alcohol की family है, मैं ऐसा कह सकता हूँ and so on, and so on, and so on, क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ कि it's a family of, it is a family, basically किसका family है, alcohol की family is, right, अब ज़रा definition-wide समझने की कोशिश कर रहा, a series of compound, एक compound का series है, ज़रा ध्यान से देखो क्या लिखा हुआ है, ज़रा ध्यान से देखिएगा, कि एक series of compound, जो की बन जाता है, by joining the same functional group, सब में OH है, सब में OH दिख रहा है आप लोगों, can you see, हर जगे OH है, by joining the same functional group, in the place of particular hydrogen, जैसे मान लीजे जनाब, कि मेरे पास था methane, CH4, मेरे पास था C2H5, ठीक है, C2H6, C3H8, ठीक है, यहाँ पर मैंने क्या किया, एक carbon कम किया, CH3, और एक OH लगा दिया, यहाँ पर मैंने क्या किया, C2H5, एक hydrogen कम किया, और यह लगा दिया, यहाँ पे मैंने क्या किया एक hydrogen कम किया साथ कर दिया और OH लगा दिया बात समझ रहे हूँ तो क्या मैं कह सकता हूँ in the place of a particular hydrogen किसी एक hydrogen के जगे पे किसी particular एक atom के जगे पे और carbon chain को increase करते चलेगे एक carbon वाला, दो carbon वाला तीन carbon वाला, चार carbon वाला, पांच carbon वाला हम carbon chain को increase करते चलेगे करते चलेगे इसी को हम लोग हो homologous series करते है एक बार और आइडिया आगया कि homologous series क्या होता है, अलग-अलग प्रकार से यही बताने की कोशिश की जा रही है क्या आप लोग एक idea आ रहे है कि homologous series क्या होता है चलो, और थोड़ा सा आगे बढ़ते है कुछ example लेके देखते है let's take few example ethanol और methanol देखो, बड़े वाले में से छोटे वाले को minus करना है, ठीक है तो देखो, C2H5 यह क्या होता है, C2H6 sorry, C2H5 OH यह क्या होता है, Ethanol होता है मिथेनोल क्या होता है, C1 H3 OH अगर मैं इसको subtraction करता हूँ बड़े वाले में से छोटे वाले में N is equal to 2 जिसमें है carbon का और N is equal to 1, यहाँ पर N से हमारा carbon है N मतलब carbon, यह क्या बन जाएगा C1 हो जाएगा यह क्या बन जाएगा, H2 बन जाएगा और कुछ नहीं बचेगा, यह तो cut हो जाएगा तो क्या मैं बोल सकता हो कि मेरे पास CH2 का difference है देखो यहाँ पर क्या मैं कह सकता हो कि CH2 का difference है अगर बड़े वाले में से छोटा वाला माइनस करो तो इस CH2 को हम methylene unit बोलते है what we call this है इस चीज़ को हम क्या बोलते है methylene unit बोलते है we call this as methylene unit समझ रहे हो, एक और example हो propanol में से ethanol माइनस करके देखो बड़े वाले में से छोटा वाला C3 वाले में से C2 वाला माइनस किया next वाला मतलब तो क्या हो गया CH2 ही बचा तो methylene unit का फरक है butanol में से propanol माइनस करके देखो 4 वाले में से 3 वाला माइनस करके देखो is it the difference of methylene unit CH2 का ही difference दिख रहा है आप लोगों को am I right is the difference of CH2 unit हाँ या न तो it is also difference of methylene unit तो क्या मैं ये बात बोल सकता हूँ कि यहां से यहां के बीच में CH2 का difference है यहां से यहां के बीच में CH2 का difference है यहां से यहां के बीच में CH2 का difference है तो एक और करीका है functional group बोल लेगा कि functional group में होमोलगर से इस functional group के एक family होती है जिसमें CH2 unit का difference होता है अब प्रश्नी ये है कि CH2 का molecular mass क्या होगा प्रश्ण यह है कि CH2 का molecular mass क्या होगा 14 होगा कुछ बच्चे कह रहो कैसे 14 होगा देखो carbon का mass होता है 12U carbon का atomic mass 12 होता है A is equal to 12 carbon पढ़ा है न U मतलब होता है unified mass यह U is word को Dalton भी बोलते है कुछ लोग और कुछ लोग unified mass भी बोलते है unified mass U मतलब unit है basically molecular mass का unit है atomic mass का unit है hydrogen 1 unit होता है 1 U होता है 1 delta या 1 unified mass am I right अब CH2 में क्या होगा बच्चों मुझे बताओ carbon का 12 2 hydrogen है तो 1 plus 1 इन सब को जोड़ दो क्या हो जाएगा 14U हो जाएगा सब को जोड़ जाड़के जोड़ लो न तो CH2 मतलब carbon का 12 2 hydrogen का 1 1 तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि chemical properties of the members of homologus series so similarity उनके बीच में similarities होती है उनका similar reaction होगा जो reaction होगा similar होगा क्योंकि है तो सब alcohol ही न हमने अभी जितना भी example देखा किसी में N is equal to 1 था किसी में N is equal to 2 था था तो सब सेमी न मुझे एक बाद ब innocाओ निम्बू निम्बू तो निम्बू ही होगा बड़ा निम्बू छोटा निम्बू क्या फरकआ रहा खट्टा ही लगीगा न निम्बू तो निम्बू होगा मैंने chemical properties same होंगी तो same type reaction दिखाएगा सब reaction मतलब same type oxygen से react करेगा same type से carbon dioxide से react करेगा same type से acid से react करेगा यह हो गया chemical reaction क्या N क्या है N कहा है आपे तो मैं कही N दिख रहा है मुझे तो कही N ने दिख रहा ओके physical properties एक regular gradation दिखाता है gradation मतलब एक छोटा सा बदलाब change slowly होने वाला है बदलाब तो physical properties क्या होता है physical properties होती है boiling point U है delta mass है जैसे centimeter meter होता है वैसे molecular mass होता है boiling point melting point density density समझ रहे हो इनको हम लोग बोलते है gradation these are called as gradation इस चीज को हम gradation बोलेंगे example लेके दिखते है हमारे पास नाम है इस table को समझो table में क्या क्या है नाम है नाम क्या हो सकता है alkane, alcohol, phytone कुछ भी हो सकता है उनका molecular formula होगा जैसे अगर मैं यहाँ पे नाम लिखता हूँ methane example तो methane का molecular formula क्या है CH4 है ना methane का molecular formula structural formula क्या होगा methane का यह होगा example के लिए मैं ले रहा हूँ I'm just taking it for example मुझे बताओ number of carbon कितने हो जाएंगे number of carbon इसमें एक है और कुछ भी इसका boiling point होगा यह table समझ मैं है table में क्या क्या नहीं है तो पहला हमेरे पास है methaneol methaneol क्या है एक प्रकार का alcohol और जब हम बात कर रहे है boiling point की तो क्या मैं बात कर रहे है physical property am I talking about physical property तो दिखो structural formula इसका यह हो जाएगा CH3OH दिखो ना यह से लिख सकते हैं अब दिखो यहाँ पर गिल्लों चाहिए तो एक कार्बन चार हाइड्रोजन दिखो ना एक दो पीन चार चार हाइड्रोजन और एक oxygen ऐसे भी लिख सकते हैं को दिक्कत है इसी चीज़को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ CH3OH यह और जादा condensed form हो गया और जादा condensed form हो गया देखके confused नहीं हो ना exam में exam में देखके confused मत हो ना number of carbon एक ही है boiling point किया देखो 60 तो अब बात को observe करने की थुछी कोशिश करा ethanol C2H6O क्या मैं ऐसे लिख सकता हो इसको यह थोड़ा सा गलत है यह थोड़ा सा गलत है इसको थोड़ा इग्नोर करो यह वाला देखो CH3 CH2H structure अगर मैं बनाने जाओ आँ वो सब alcohol होगे तो मैं ऐसे बनाऊँगा last lecture में तुम लोगों को बना के भी दिखाया था मैंने तो मैं structure बनाने जाओ तो मैं ऐसे बनाऊँगा Am I right? Structural formula और कंडे थोड़ा सा और expanded है दो carbon है क्या तुम देख रहे हो? boiling point बढ़ गया देख रहे हो तु increase है boiling point में there's an increase in boiling point increasing समझ रहो बात को समझ देगी कोशिश करो boiling point is increasing physical property physical property जो होती है इसमें gradation दिखता है बदलाब दिखता है number of carbon बढ़ गया ऐसे समझ के देखो बात को ऐसे समझो एक छोटी मुम्बत्ती है उसको जल्ले में कम टाइम लगीगा एक बड़ी मुम्बत्ती हो उसको जादा टाइम लगीगा इतना तुम्हारे पास इतना wax है जल्दी पिखल जाएगा इतना wax है टाइम लग जाएगा एक carbon था कम था दो carbon है जादा है obvious है न समझ रहे हो बात समझ रहे हो यह CS3, CH2 अगला देखो propanol C3H8 अभी यह भी गलत लिखा हो है आम लोगा यह होगा CH3 CH2 CH2OH देखो number of carbon 3 है और बढ़ गया एक छोटा सा point मैं आपको 3 example लेकर समझा दी हो यह physical property जो होता है homologa series में वो creation दिखाता है बतलाब दिखाता है अगर मैं homologa series की characteristic के बारे में बात करूँ है अगर मैं तुम्हें जितना भी समझाया है उसको अगर मैं एक बार summarize करके तुम्हें समझाने जाओ this is the last slide this is the last slide मैं जितना तुम्हें समझाया है उसको थोड़ा साथ एक साथ combine करके बताने की कुशिश कर रहा हूँ जब हम एक member से दूसरे member तक जाते हैं एक series में अगर हमारे पास एक homologa series है उस series में जब हम एक member से दूसरे member तक जाते हैं जैसे कि हम लोग गयते methanol से हम लोग गयते ethanol की तरस ethanol से हम लोग गयते propanol की तरस propanol से हम लोग गयते butanol की तरस गर आप कोई आद हो गा and so on तो हम नहीं क्या देखा कि CH2 unit add हो गया था right याद है इसके बीच में CH2 का difference था इसके बीच में CH2 के difference था इसके बीच में CH2 का difference था याद आ रहे am I right there was a difference of CH2 unit एक और एगर एगर लेते है न अगर मैं methane बोलता हूं तो CH4 अगर मैं ethane बोलता हूं तो C2H6 अगर मैं propane बोलता हूं तो C2H8 अगर मैं butane बोलता हूं तो C4H10 देखो ना कितना difference था CH2 का difference नहीं है CH2 का difference नहीं है So there is a difference of CH2 unit methylene add हो जाता है next तो molecular mass कितना बढ़ता है by 14 नी पढ़ाया है नमने हमने अभी पढ़ा था इसका अगर माँ molecular mass निकालने जाता हो तो carbon is 12 hydrogen is 1 हमारे पास कितना carbon है कितना hydrogen है 14 हो जाता है पढ़ाया था तो मुरूब भी अभी next number of carbon atom increases by 1 carbon एक ही बढ़ा था जब मैं methane की बात कर रहा था CH4 जब मैं ethane की बात कर रहा CH2H6 जब मैं propane की बात कर रहा था C2H8 और जब मैं butane की बात कर रहा था C4H10 carbon कितना बढ़ा है देखो कितना carbon बढ़ा है यहां से यह carbon कितना बढ़ा है एक बढ़ा है यहां से यहां कार्वन कितना बढ़ा है एक बढ़ा है यहां से यहां कार्वन कितना बढ़ा है एक बढ़ा है कार्वन एटम में एक से बढ़ रहा था Am I right अगला पॉइंट Chemical properties of the members of homologus रिसो सिमिलारीटी जब तक functional group same रहेगा जैसे सारे alcohol alcohol की spelling क्या थी सारे alcohol या फिर सारे ketone या फिर सारे carbozylic acid जड़ा बात को समझना सारे carbozylic acid ठीक है या फिर मालो के सारे के सारे aldehyde या सारे के सारे halogen इन सब की properties ठीक रहे सारे halogen एक होंगे बात समझ रहे हूँ यह ओ बुल जा रहे हूँ मैं ठीक है are you getting at my point में पॉइंट समझ आ रहे है chemical properties जब तक मेरे पास alcohol है सब alcohol की संदिन लड़ रहेगी ketone का अलग होगा alcohol से अगर alcohol है तो सारे alcohol की properties same रहेगी तो जैसे methanol react करेगा oxygen के साथ वैसे ही ethanol भी करेगा कुछ अलग नहीं होगा वैसे ethanol भी करेगा लेकिन अगर वही मैं ketone ले लूँगा example के लिए कोई तो ketone अलग तरीके से करेगा तो अगर functional group change हो गया परिवार अगर बदल गया यह बदल जाए रहे लेकिन अगर परिवार सेम रहा homologa series रहा तो chemical properties से नहीं chemical properties मतलब oxygen के साथ कैसे react करता है पानी के साथ कैसे react करता है carbon dioxide के साथ कैसे react करता है carbon dioxide reaction कैसे होता है that is chemical properties मगर जो physical properties होती है वो एक slow gradation दिखाता है मतलब अभी तो बताया था तुम्हें physical properties मतलब क्या होता है boiling point अभी बताया था तुम लोग को मैंने melting point density ऐसी चीज़े जो होती है वो होती है वो धीरे धीरे बढ़ती है कैसे बढ़ती है chain length के साथ chain length के साथ वो increase होती है gradation दिखाती है जैसे हमने दिखा था methanol boiling point कम था ethanol का जादा था propanol का उससे जादा था मैंने बताया था मोंबत्ती छोटा मोंबत्ती बड़ा मोंबत्ती करके वैसे ही ठीक है last members all the members of the homologous series can be represented by the same general formula example के लिए हम लोग एक homologous series ले लेते है alkane तो क्या मैं alkane को एक general formula से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ cn h2 n plus 2 अगर मैं एक alcohol लेता हूँ तो क्या मैं इसको एक general formula र- o- h से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ कि एक alkyl group होगए अब हमने o- h- hydroxyl group होगए तो एक general formula से मैं सारे के सारे वोगों लोगों सरीज को रिप्रेजेंट कर से हैं. उसके सारे मेंबर्स को एक common general formula से रिप्रेजेंट कर से हैं. आज का जो हमारा topic के carbon compound में से वो topic का नाम है nomenclature of carbon compound. What we are going to study today is nomenclature of carbon compounds. देखें, अगर अगर आपने nomenclature जितना मैंने बताया तो उससे गर आप कुछ derive कर पाए हो तो ठीक है. अगर अब नहीं भी कर पाए हो तो जितना जरूरी nomenclature है, वो मैं आपको आज के lecture में बता दूँआ. तो सबसे important question यह उड़ता है कि भाया nomenclature में पढ़ना क्या है? तो आपको international, I stand for international, U stands for union, P stands for pure and A stands for applied and C stands for chemistry. Okay, so this is the full form of IUPAC. यह organization होता है. इसका full form तुम्हें याद करना ही करना है. विवार बच्चो, morning classes नहीं ले पाने का कोई genuine region है. ठीक है? जो भी morning classes miss होंगी, don't worry, सारी सीचे cover की जाएगी. ठीक है? और यह morning class कोई आज का नहीं है, जो हम ले रहे है. morning class हम पिछले वृ कई ने महीन से ले रहे है दो तीन महीन से ले रहे है तो यह तुम्हें भी पता है कि हो जाएगा. ठीक है? इंसान है, कभी कुछ होता है इंसान के जीवन में. तो एक आदर class नहीं भी हो सकता है. ठीक है? ऐख आप नहीं हाते है. आप 170 बच्चे हैं उसमें से देखो कितने बच्चे है 54 बच्चे कुछ ना कुछ रीजन नहीं होगा ना आपका मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ राइट तो मेरा भी कुछ रीजन हो सकता है ओके चलिए आगे बढ़ता है ओके तो तर्गेट बैच की रिकॉर्डिंग मिलेगी तर्गेट बैच के लाइट प्लासस भी आपको मिलेंगे चिंता मत परो अब यहाँ देखो इंटरनाशनल यूनियन फो प्योर एड अप्लाइड केमिस्ट्री अभी बाते दुनिया दारी की बंद करते हैं और टॉपिक पर आ जाते हैं आपको पता है ज्यादा टाम वेस्ट करके कोई फाइदा नहीं है ठीक है अभी शांत रहो चलिया चलिए ठीक है तो स्टाट करते हैं हमारे जो टॉपिक है इंटरनाशनल यूनियन फो प्योर एंड अप्लाइड केमिस्ट्री अब यहां भी कह है using this we can give a unique name to all the hydrocarbons जितने भी hydrocarbons हमारे पास होंगे उनको हम एक unique name दे सकते हैं जैसे last time मैंने आपको पताया था कि CH3OH इसको प्यार से मैं methyl methyl alcohol बुला सकता हूँ और मैं आपको बुला था कि इसी को मैं methanol भी बुला सकता हूँ तो यहां पर यह तो common name हो गया common name अलग-अलग जिगे पर अलग-अलग हो सकता है जैसे मुझे घर पे शुबम बुलाते है ममी मुझे प्यार से बेटा भी बुलाती है पापा मुझे प्यार से नलायक भी बुलाते है मेरे दोस्त मुझे प्यार से कमीना भी बुलाते हैं, कुता भी बुलाते हैं, तो अलग-अलग जगे पे आपका अलग-अलग नाम हो सकता है, बट एक आपका होता ओफिशियल नेम, जिससे आपको सभी लोग जानते हैं, तो वो जो आपका यूनीक, मतलब इनसानों में तो य यूनीक नाम जरूर दे सकते हैं, यह जो यूनीक नाम होता है, यह तीन तीजों पर बेस्ट होता है, जरब बात को समझने की कोशिश करता है, एक होता है प्रिफिक्स, अब प्रिफिक्स से रिलेटेट तुम्हे बस एक ही पढ़ना है, that is halogen, तो हम इसको लास्ट में लगा दिया, यह एक प्रिफिक्स, ओकी, आपने जो यह एक अन लगा दिया, यह क्या है, यह एक सिंपल सा प्रिफिक्स से बालत, तो आप लोगो यह समझ में आ गया होगा कि प्रिफिक्स क्या होता है, आप लोग इस बात को लेकर कि अब अवेर हो कि वाट इस प्रिफिक् कि suffix क्या होता है लगसे कि मैं आपको कह रहा हूँ एक और prefix का example ले जएते हैं कि मैंने आपको कहा understand ठीक है तो आपने मुझे कहा कि भई यह इसका opposite होता है misunderstand तो आपने जो यह miss लगा दिया है ठीक है यह जो आपने miss लगा दिया है यह क्या एक prefix है आगी की तरफ जो भी लगता है वो prefix हो जाता है ठीक है अच्छे इकोन लेते हैं suffix का क्या example हो सकता है कुछ भी मान लेते हैं कि हमने लिखा apple example के लिए ठीक है और उसके आगे हम s लगा रहे हैं example के लिए s हम बाद में लगा रहे हैं हम कहां पर लगा रहे है s को हम बाद में लगा रहे है तो s जो होगो वो suffix का एक example होगा जो बाद में लगता है are you people getting it तो what is prefix what is suffix यह सारी चीज़े आपको समझ में आगे होगी अना what is parent parent पर कुछ और नहीं होगा हमारा basically अभी जो हम parent को consider करेंगे वो हमारा hydrocarbon अगर आप लोग को याद है तो मुझे hydrocarbon के examples बताओ जड़ा कौन से कौन से था hydrocarbon के example anyone just let me know hydrocarbon के कौन से examples आपको याद है जिल्दी बताने कौन से था hydrocarbon मैंने private chat चालूगा रखा please आप वो एक button होगा और वहाँ पे full screen का उस पर click करो सही हो जाएगा अच्छा आप लोगो ये पता है ना मैंने आप लोगों ये सिखाया था आगर एक कारबन होका तो क्या बोलता है दो carbon होता है तो क्या कहते है तीन carbon होता है तो क्या कहते है चार carbon होता है तो क्या कहते है अप लोगो याद हो रहे है एक carbon, दो carbon, तीन carbon ऐसे होता है तो हम क्या कहते है तो इसी हिसाब से हम parent decide करते है we'll decide parent accordingly example के लिए an IUPAC name is given to the compound on the basis of the name of the parent alkane हम देखते हैं कि parent hydrocarbon कौन है या फिर parent alkane कौन सा है example के लिए बात को समझने की कोशिश करो मेरे पास एक ऐसा compound है CH3OH अगर मैं इसको ध्यान से देखू तो इसमें number of hydrocarbons कितने हैं मुझे बताओ number of carbons कितने हैं how many carbons you are able to see how many carbons you are able to see one carbon right तो one carbon वाले alkaline को हम क्या बोलते हैं हम उसको methane बुलाते हैं am I right यह carbon वाले को methane बुलाते हैं अब यहाँ पर OH लगा हुआ है तो E changes to OL हो जाता है तो यह methane हो जाएगा इसको बट somewhere we have methane और something related to that कहीं पर हमारे पास वैसा या उससे related जैसा कुछ तो है हमारे पास right you can sense that कि कुछ तो है वहाँ पर तो यह point से हमारा मतलब यही था कि IUPAC name लिखने के समय है whenever we are writing IUPAC name हम उसको इस basis पर लिखते है कि parent alkane कौन सा है which is the parent alkane now moving further for the next point भी को जैसे कि functional group देखो कौन से कौन से है हमने पढ़ा था है halogen, alcohol, aldehyde, ketone, carbozylic मैंने तो एक और पढ़ा था ether मगर इससे ज़्यादा सवाल नहीं पूछते हैं इससे सवाल नहीं पूछेंगी but still I'll teach you don't worry end मैं सिखा दूँआ अभी जो important है जिससे question पूछे जा सकते वो पढ़ लेते हैं ठीक है चली अब आपको अगर याद होगा तो मैंने आप लोगो लास्ट लेक्टे में पढ़ाया था R, alkyl group everyone याद है alkyl group साथ में अगर halogen रहेगा तो हम X से denote करेंगे X क्या हो सकता है chlorine, bromine, iodine, etc मैंने आपको पढ़ाया था अगर alcohol है तो R, alkyl group और साथ में हम एक OH लगा देगी याद आ रहे यह सब मैंने आपको पढ़ाया था मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर ketone है तो हम क्या लगाएंगे R, C, double bond O और यहाँ पे R' होगा यह मैंने आप लोगो पढ़ाया था राइट, it should be an alkyl group hydrogen, hydrogen नहीं चलेगा कुछ और हो जाता है अगर आपके पास अगर एक कार्बोजाइलिक एसिड है तो R, C, double bond O, O, H अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर amines होगा तो R, slash, NH2 it's not NH3 तो यही है यही है, कुछ और नहीं है this is the thing तो यह structural formula होता है अब भी कोई यहाँ पर यह वाला जो है न वो prefix है इसका जब हम नाम लिखेंगे तो that is prefix, इसके अलाबा जितने है that is all suffix सब end में लगता है नाम की बात कर रहा हूँ नाम की बात कर रहा हूँ रुषिकेश तुमने मेरे को लगता है last वाला lecture देखा नहीं है science का please उसको go through करना it's a very important lecture कोई भी alkyne में से अगर हम एक hydrogen कम करतेंगे तो alkyl बन जाता है उसी को हम आर से रिपेटेंट करता है please watch that video, that's very important very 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 important ओके? चलिए जनाब, आगे बढ़ता है आगे बढ़ता है next topic पे चलता है ठीक है? अभी आप ध्याद से देखिए suffix क्या क्या होगा? और prefix कहां लगेगा? देखो, यह जो है यह इसमें prefix लग जाता है hello तो मुलोगे भाईया यह क्या है prefix hello मुझे नहीं समझा, मैं बताता हूँ आपके example के लिए हमारे पास है CH3Cl now what is this? देख के क्लोरीन दिख रहा है you people are able to see this is a chlorine एक कारबन वाला है तो आप बोलोगे कि भाईया यह तो मिथेन है लेकिन यहाँ पे e changes to something नहीं होगा because it is not a suffix यहाँ भी क्या होगा ना आगे लग जाएगा chlorine का hello तो chlorine का क्या लगेगा chloro just to give you an idea आगे हम chloro यह word लगा देगे भाईया कैसे क्या पढ़ेंगे don't worry we'll learn everything अगर मेरे पास एक alcohol है तो उसमें e changes to मतलब माल लो की मेरे पास जो alkane है उस alkane का जो e है e that e will change to oil भाईया कैसे मतलब नहीं समझा तो यह क्या हो जाता है देखो यहाँ पर यहाँ पर कोई भी prefix नहीं लगता जैसे माल लेते हैं कि मेरे पास है CH3 CH2 OH हम हर एक चीज़ का बहुत detail में example लेने वाले हैं कितने कारवन दिख रहे हैं जल्दी बताईए अबीवन जल्दी बताई कितने कारवन दिख रहे हैं आपको चैट में जल्दी बताऊ कितने कारवन दिख रहे हैं मैंने प्राइवेट मोड इसलिए चालू कर रखा है कि मुझे पता चले वह किसको आता है किसको नहीं आता है गिंतिक को इने कार्वन दिख रहा है अधे दो कार्वन है दो कार्वन वाला आलकैन कौन सा होता है इथेन होता है इथेन होता है अरे इथेन का E changes to oil इथेन का E changes to oil तो क्या मैं बोल सकता हूँ Ethanol हो जाएगा यह Ethanol हो जाएगा समझ रहा है कैसे कैसे idea आ रहा है हर एक चीज को detail में सीखने वाले step by step don't worry about that E changes to oil E के जगए oil लगा देगा Ethanol हो जाएगा एक और example लेते हैं एक और example लेते हैं कोई दिक्कत नहीं है aldehyde में ale बतल जाता है तो माल लेते हैं कि यह ऐसा रहता CHO अब यह क्या है कितने carbon दिख रहे हैं functional group के carbon को भी count करना है like example के लिए अगर यह ऐसा होता अब मुझे बता कितने carbon कितने दिख रहे हैं मुझे वो बताओ दुनियाधारी छोड़ो still we are having two carbons ओमकार सही कह रहा है दो ही carbon है functional group के भी carbon को count करना है mind my words everyone hello hello किवेन मैं क्या कह रहा हूँ ध्यान से सुन बच्चा मैं कह रहा हूँ वाले के functional group के carbon को भी count करना है it is a must do thing नहीं avoid नहीं कर सकते है avoid करोगे सत्याना से हो जाएगा दो carbon है मतलब इथेन है parent hydrocarbon तो इथेन है ए को बदल दो किसे एल से suffix है न इथेनल अग समझ में आए क्या मैं यू very good very good चल ये भाई आगे बढ़ता है अगे बढ़ता है अगर मालनो कि मेरे पास ketone ketone में it changes to O-N-E माल लेते हैं कि मेरे पास कुछ ऐसा है CH3 C double bond O CH3 now what is this now this is a ketone it's a ketone right यहां पे 3 carbon लिखना है we can count the number of carbons how many carbons do we have we have 3 carbons बच्चा if we have 3 carbons we'll count it out एक दो तीन क्या होता है propane हो जाएगा parent hydrocarbon propane हो जाएगा what will domkar will change E2 E2 O-N-E propanone this is the right thing this is IOPC am I right it's very easy you got an idea कि suffix कैसे लगेगा क्या लगेगा also group के hydrocarbon को भी count करना if we have carbozylic acid we'll change E2 O-I-C acid E-GOM किसमें change कर देगे we'll change E2 O-I-C acid let's have a look let's have a look let's have a look on the same आयो मेरे पास है let's say CH3 C double bond O O-O-H या फिर इसको यह ऐसे भी लिख सकते है C-S-3 C-O-O-H दोनो तो same ही है दोनो अलग थोड़ी है now count same है दोनो यह याद रखना कि दोनो same now count the carbon compounds carbon carbon atoms how many carbon atoms do we have how many carbon atoms do we have you can see we have two carbon atoms if we have two carbon atoms then that's the parent hydrocarbon will be ethane now if it's a ethane we will change this E to O-I-C-A पूरा O-I-C नहीं खाले पूरा O-I-C-A-C-A-C-D लिखना पडेगा बात को जड़ा ध्यान से सुनना भाईयो यह वं बैनो मेरी बात को जड़ा ध्यान से सुनना पूरा O-I-C-A-C-A-C-D लिखना पडेगा that's important this situation we have this situation CH3 CH2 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 and H2 we have this now how many carbons do we have let's count the carbon part how many carbons do we have oh बाईया 1, 2, 3, 4 4 carbon अभी है 4 4 मतलब होता है butane parent hydrocarbon butane butane we have butane बाईया E changes to A-M-I-N-E he will change to amine A-M-I-N-E A-M-I-N-E butane amine कितना सुन्दर लगता है इससे कुछ लेना देना नहीं है हाई क्या वो से इम पॉठ सुन्दर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है साधी करने का है क्या से नहीं न हाँ इसा नएंपॉठ पर लगाना उसको नहीं सुन्दर बंदर से कोई लेना देना नहीं है सुन्दर हो शुन्दर हो क्या लेना देना हो से ठीक है डिपाली के बिवलोर्न देटेल, बिवलोगे करणा सबी अब देटेल देखे से सब्सक्राइब के आध्या बता। राजकिशन, आर्यन, कॉस्तुप, पुमिका, राजश्री, देवेंदर, नवनीत, everyone. I am talking to everyone. ठीक है? चले, आगे बढ़ता है. Next, what we have to study is rules. Step 1, कुछ steps होता है. Now you know the steps. अभी तुमको सब आता है. मैं ऐसा read करेगा, तुमको समझ में आ जागा सुप्टी है. पहला step क्या है, जहां से देखो. पहला step क्याता, identify the number of carbon atom in the given chain. ओ वाई, देखो, जैसे यहाँ पर देख लो. Number of carbon atoms बताना है, 3 है, देखो, कैसे. जार, वो ही नहीं आ है, जो चाहिए था. जो चाहिए था, वो ही नहीं आ है. पहला rule क्या है, कि तुम्हें number of carbon atom बताना है, तो देखो, इसमें कितना है, एक, गिनो, एक, दो, तीन, तीन है, तो number of carbon atom क्या है, तीन है, अगर ध्यान से देखोगे कृष्णा, तो हर जगे, carbon, carbon के वीच में single bond है, am I right, can you people see, हर जगे, दो जगे, carbon के वीच में bond है, बहुत ह single bond, मदीना का single bond, that means कि it's an alkyne, that also means it's an alkyne, right Piyush, it's an alkyne, any change नहीं होता है, E changes बच्चा, ethanol, only E changes, not any changes, ठीक है, याद रखना, Piyush जी समझ गया, okay, is it clear to everyone, now if I'll count ही है, तो इसको propane बोलेंगे है, parent hydrocarbon, moving further, I mean, यहां बदे को count किता है, एक, दो, तीन, चार, चार है, हर जिए, single bond, that means कि it's an alkyne, और चार, number of carbon, that means कि it's a butane, यह तो पैचानने आता है, it's not a big deal, हमें राइट, रुशी केश्ट से not a big deal, यहाँ पर पैचानने आता है, अगे बढ़ता है, let's see, मिने प्यारे बालगो, यहाँ आपर देखू, number of carbon, carbon atoms कितने हैं, जल्दी बताइए मुझे चाट में, everyone let me know in the chat, number of carbon atoms कितने हैं, हमेनी carbon atoms do you see, कितना दिख रहा है carbon atoms, everyone I want to know the carbon atom, तीन, good, तो यह तीन carbon atom है, carbon carbon double bond दिख रहा है, at least you can see your single carbon carbon double bond, that means कि it's an alkene, number of carbon carbon, तीन है, मतला इटसी तब प्रोपीन, यह प्रोपीन होगा है, that means, okay, moving further, moving further, let's see a few more examples, few more numbers, अभी यहां में देखो, carbon carbon कितना है, चार carbon है total, we have four carbon, triple bond आगे है एक जिके, नित्यानद, we can see, we have a triple bond here, triple bond means, it's an alkyne, it's an alkyne, that means कि यहां पे number of carbon atoms 4 है, so you die, यहां तक आता है तुम लोगों, now here, count the carbon atoms, अगले वाले में count the carbon atoms, spelling कुछ लोग गलत लिख रहे हैं, मयूरी, गलत है spelling, प्रिक्षी केश, spelling गलत है, वाई यह नहीं होगा, कितना है, यह सुंकर रहे हैं, कितना देखो, दो carbon है, एक अलकोहल नाम का number of carbon atoms 2 है, अगले वाले पे count करो, इत्वेन हो गया, पैनेंट हीट्रो कार्बल इत्वेन हो गया, अगला अगला देखो, इसमें कितना है number of carbon atom, मैंने बोला, ता functional group के भी carbon को count करेंगे, आप count करो, I said you कि functional group के भी carbon को count करेंगे, count ना, last वाले न, 1, 2, 3, 4, absolutely right, Sanskriti, it's 4, 4 MN, very good, you also name no, कि कैसे लिखते हैं नहीं, very good, very good, 4, no, 3 not, home का 3 नहीं, यह चार है, functional group के भी carbon compound को count करेंगे, you have to count the functional group also, good, Madinah, good, Rahul, चलो, बहुत बढ़िया, तो यहाँ पे number of carbon 4 है, you obtain हो जाएगा, इसका parent hydrocarbon, okay, now rule no. 2, what's the step no. 2, we have to learn the step no. 2, बहुत simple है, step no. 2 क्या कहता है, identify the functional group, functional group को identify करो, अब मैंने आपको अच्छे से सिखा दिया है, कि क्या suffix होता है, क्या prefix होता है, जितने भी functional group हमें पढ़ने है, उसकी, ठीक है, कोई बात नहीं होता है, we have, we know the right, हमें पता है, we know, identify करने आता है, तो let's see, यहाँ पे क्या लिखा है, कि if the functional group is present, then replace the later e from the parent name, ठीक है, of a hydrocarbon, and put the suffix of the functional group, suffix, यह फिर prefix है, तो थोड़ा सा अलग है, ठीक है, यहाँ पे exception call सा है, halogen, क्योंकि halogen हमेशा as a prefix लगता है, बहुत important है भाई, now look at the example, rule number 2 से कुछ example देखते हैं, यहाँ पे देखो कितने carbon दिख रहा है आपको, rule number 1 का इस्तमाल करके, we can see, कि यहाँ पे कितने carbon है, CH3, CH2OH, हमने बोला कि structural formula यह है, इसका, functional group कौन सा identify किया हमने, हमने identify किया functional group alcohol, right, and functional group condensed structure कौन सा होता है, which, which, weight, अगर हम देखते हैं, तो हम क्या करते हैं, oil से replace कर देते हैं, we replace it by oil, right, हम इसको oil से replace कर देते हैं, now what is the parent name, parent name कौन सा है, ethane, parent name है ethane, क्योंकि 2 carbon है, तो we'll call it ethane, और compound name क्या हो जाएगा, ethane का e changes to, ethane का e गया, ethane का e गया, और वहाँ पर क्या आ गया, oil आके लग गया, तो ethane, but it, शबाश, ethane का e गया, and it changes to oil, ethane, समझा गया, let's take one more example, एक और example लेते हैं, now we have CHO, हमारे पास क्या है, CHO है, structural formula क्या है, यही है, CH3, CH2, O, CHO, यह structural formula हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, functional group कौन सा देख लिया हमने, aldehyde functional group है, हमें समझ में आ गया, functional group को represent कैसे करता है, C, H, O, L से replace किया जाता है suffix, इसको ऐसे भी हो सकता था, it can also be like this, ऐसे भी तो हो सकता था, होने को ता ऐसे भी हो सकता, right, now you know कि क्या करेंगा, parent नहीं दो, तीन, तीन carbon दिख रहा हमें, that means कि इट सब propane, तो यहान से दिखो, इट सब propane, propane में क्या करेंगा, E change, E को change करतेंगा, किससे, E will get replaced by AL, E will get replaced by AL, तो यहोगय propane null, Got it everyone, एक और example लेते हैं, let's take one more example, we have CS3COOH, structural formula यही दाएगा, इसको हम ऐसे भी बना सकते हैं, structure चीए तो, ऐसे भी बना सकते हैं, carbon carbon के बीच में count करना, बच्चा, यहाँ पर carbon और oxygen के बीच में double bond है, carbon carbon के बीच में का है, नहीं है, समझे है संस्टूती, ऐसे भी structure बना सकते हैं, now, functional group कौन साइज में, carbozylic acid, functional group कैसे represent करते हैं, C, O, O, H, O, IC acid से replace करते हैं, इसको ऐसे भी structure हो सकते हैं, am I right, चलिए great, क्या paradigm कहा दिख रहा है, दो carbon है, मतलब एथेन है, एथेन के E को change कर देंगे, E will get replaced by, O, IC acid, E will get replaced by O, IC acid, तो यह होजा है कि इथेनोईक acid, जद्धे लोग लेख रहा हैं, सब सही लेख रहा हैं, good, next, एक और example लेते हैं, CH3 NH2, Structural formula कहा हैं, CH3 NH2, ऐसे भी हो सकता, Amine है basically, ऐसे भी हो सकता था ही, ऐसे भी हो सकता था, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे भी होने में, basically Amine है न, और क्या है, सा Amine, functional group कौन सा हो जाएगा, NH2 Amine, right, NH2 Amine, parent name कहा है, methane है, एक carbon है, तो methane हो जाएगा, वेवा single carbon, we'll call it as methane, क्या हो जाएगा, methane, methane का E changes to, Am I any, methane हो जाएगा, यह, यह क्या हो जाएगा, methane हो मैं, Am I right, so you people have an idea, अगला वाला एक्जामपल लेता है, CS3CO, CS3, structural formula क्या होगा, CS3CO, CS3, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, चाहिए तो, you can also write it like this, कराया भी हो ना तुम्हा भी, no, look, carbon carbon के बीच में, सब जेगे single bond ही है, right, Sanskriti, carbon carbon के बीच में, single bond ही है, structure formula ऐसे भी हो सकता है, moving further बालक को, अगर थोड़ा सा आगे बढ़के देखें तो, functional group कौन सा है, ketone है, we can clearly see that, CO, O, NE, यह रहेगा, O, NE से रप्लेस करेंगे, parent 3 carbon है, इसके carbon को भी count किया जाएगा, ये भी count किया जाएगा, तो 3 हो गया, मतब propane हो गया, propane का E changes to, propane का E जाएगा, and it will get changes to, O, NE, ये हो जाएगा, propanone, right, propanone, it will get replaced by, E and O, right, O, NE, it gets replaced by O, चलो, एक और example लेते हैं, अब ये फ्लोरीन, अगर फ्लोरीन दिखेगा आपको, F, फ्लोरीन को F से रिपेशेंट करते हैं, तो you will change it to fluoro, fluoro, अगर आपको क्लोरीन दिखेगा, PL, तो आपको change करोगा, chloro, CH, L, O, R, O, अगर आपको bromine दिखेगा, BR, तो आपको change करोगे, bromo, bromo, if you will have iodine, अगर आपको iodine दिखेगा, we will change it by I, I, O, O, I, O, ठीक है, I, O, आगे बढ़ते हैं, example लेते हैं कुछ, let's see some examples, CH3, CH2, CL, क्या है भाई, CH3, CH2, CL, जानते देखो, structural formula क्या हो जाएगा इसका, CH3, CH2, CL, इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, अगर आपको समझे भाई आई गया होगा अब तक तो, we can represent it like this, कोई rocket science तो ऐए नहीं है, अब यहाँ पर देखो, functional group कौम सा है, halogen है, clay ले मैं पता है, halogen है, functional group कौम CL, chloro लगाएंगे, parent ने, methane है क्यूंकि, दो carbon दिख रहा है, now this is also C, but यह chlorine है भाई, यह carbon नहीं है, please don't make this mistake, यह chlorine है, compound name ethane में से E हटाय देंगे, ethane पूरा रहेगा और आगे में, देखो, ethane पूरा है, वो आगे गया, और उसके आगे chloro लग गया, prefix है भाई है, it's a prefix, it is a prefix, are you people getting it? अगे पूरा ही थे, now step number three, and the last step for the today lecture, आज के lecture का आखरी step, this is step number three, now what is step number three, step number three क्या कहता, ध्यान से सुनना, step number three कहता, number of carbon atoms in the carbon chain, number of carbon atoms in the carbon chain, from one end count, एक एक एंड से लेके दूसरे एंड तक, carbon atom को count करो, चले count करो, एक्जांबल के लिए यह तुमारा structure है, count करो, one, two, three, four, am I right, one, two, three, four, यहीं structure को, अगर मैं इधर से count करता हो, पीछे से तो, one, two, three, four, you're getting it, functional group attached है, कि इधर attached है इधर attached है अगर मैं ऐसे count कर रहा हूँ तो second number पर attached है अगर मैं ऐसे count कर रहा हूँ तो third number पर attached है clear है तो मैं बोलूँगा कि अगर मैं इधर से count कर रहा हूँ तो second number पर है इधर से count कर रहा हूँ तो third number पर है हमें कौन सा number लेना है है we have to accept the numbering which gives us smaller number of the carbon carrying functional group हमें वो number accept करना है जहां पर functional group नजदीख होगा इसका नाम क्या हो जाएगा फिर देखो हम इसका नाम लिखेंगे हम क्या लिखेंगे हम क्या लिखेंगे देखो in a final name a digit number and a character later should be separated by this hyping नाम नहीं सब्सक्राइब देखो ब्यूटेन चार कर्बन है ना एक दो तीन चार चार कर्बन है तो ब्यूटेन तो ब्यूटेन तुम्हें पता है ईवी बेट तो एक आईडिया आ गया कि कैसे होता है you can to all e changes to hyphen number डालो और ol लिखो पहले पे हैं तो it is but obvious नहीं लिखने की जो रहता है हम ना आने वाले subsequent lecture में हम बहुत सारे examples practice करने वाले हैं we are going to practice a lot a lot a lot means a lot is it clear to everyone glutanol मज़ाया यहां तक IUPAC सिख्के मज़ाया यूपेसी सिख्के कुछ carbon commons के formula लिखता हो बताओगे क्या है माल लो कि अगर अपने को एक structure दिया है paint to OME कैसे बनाओगे how will you draw this notebook में बनाने की कोशिश करो फिर मैं बताता हो सही बना है मैं बनाओगा तुम देखना कि तुम्हारा सही है की गलत है बनाओ सबसे बनाओ देखो paint है तो पाँच carbon होगा very first thing एक दो तीन चार पाँच हर जिएक single bond लगा दो फिर बोलना है two number तो यहां से count करके two कर दो यहां से तो हम यहां से count कर देते हैं oh ए नहीं मतलब यहां पे डबल bond oh ना चाहिए तो मगर यहां से count करके यहां भी लगाते तो कोई दिक्कत नहीं था पर एक ही जगी कहीं लगाना है बाकी क्या करोगे carbon की valency पूरी कर दो यहां पे एक दो तीन चार है यहां पे दो है अल्रेड़ी तो तीन चार valency पूरी कर दो सबका same structure बना था यहां पे एक bond अल्रेड़ी है तो तीन और लग चाहिए carbon चार हो निकले सबका same बना था textbook के example बता रहो same बना था सभी लोग का चलो very good अब एक और practice कराता हूँ ज्यान से सुनू एक और करते है मालो किया ऐसा compound है तुमारे टेक्स्बूक का ही है भाई सब बतो इसका नाम क्या होगा इसका नाम क्या होगा जल्दी बताओ इसका नाम बताओ क्या होगा पहले तो सबसे पहले carbon carbon count करो एक दो तीन चार चार कारबन है चार कारबन मतलब हो जाएगा butane अब क्या पहरे functional group अपने को दिख रहा है कि chlorine है तो सबसे पहले chloro लग जाएगा तो CH L O R O आगे लग जाएगा butane अब यहाँ पर याद रखना है यहाँ यहाँ पर 2 लगेगा 2-Q क्योंकि second carbon पर अगर मैं यहाँ से count करता हूँ यहाँ से कर काउंट करूंगा तो एक दो तीसरे पहाएगा तो उदर से counting में लोगा वाट इट यह क्यों जाएगा 2 chlorobutane यहाँ पर आगे लगता है याद रखना हलोजन में suffix नहीं लगता prefix लगता है यश हलोजन में prefix लगता है सारी चीज़े आगे लगती है हलोजन में पीछे नहीं लगता चलो good very good एक और example लेते हैं let's take one more example मैं CH3 ऐसे लिख देता हूँ ठीक है अब तुम समझ जाओगे ना किसका मतलब क्या है CH3 ठीक है यहाँ पर CH है और एक OH है और फिर यहाँ पर एक CH तुम समझ जाओ ना क्या है अब बताओ इसमें क्या होगा इसका नाम क्या होगा तीन carbon है that means कि यह क्या हो जाएगा प्रोपेन हो जाएगा सबसे पहले E को हम अटा देंगे functional group हमें always दिख रहा that means कि यह alcohol है और एक दो तीन तो second carbon पर याने वाला indirectly कहीं से भी count करो यहाँ से count करेंगे तो भी second पर आएगा यहाँ से count करेंगे तो भी second पर आएगा बीच में ना बीच में तो दोनों तलब से second पर आएगा तो propan to all right simple है एक और example ले let's take one more example एक और example लेते हैं एक दो तीन चार textbook के example लेते हैं मेरे दिमाग के तो है इन एक और ध्याम से नाम बताओ क्या होगा इसका इसका नाम क्या होगा पहला step के हैं count the carbon atom एक दो तीन चार चार मतलब हो जाएगा butane एमेरिक चार मतलब हो जाएगा butane functional group क्या दिख रहा है C double bond OH दिख रहा है carbozylic acid E changes to E will get changes to OIC acid भया इसमें 1,2,3 नहीं लिखेंगे नहीं बिल्कुल नहीं लिखेंगे क्योंकि हमेशा last में होगा हमेशा terminal होगा terminal होगा last में ही होगा तो 1 लिखने का कोई sense नहीं हो समझ रहे हो butanoic acid what it? 1,2,3 लिखने की जुरुत नहीं इसमें हमेशा last में होगा let's take one more example एक और example ले एक और example लेता है let's practice more CH3 CH2 और फिर CH 2BR ये क्या हो जाएगा कैसे फिर इसको फैला होगे कैसे देखो CH3 फैला लिया CH2 फैला लिया फिर से CH2 फैला लिया और एक DR count करो 3 है मतलब हो गया propane पी छोटा कर देता है क्यूंकि bromine है तो आगे लग जाएगा bromopropane और पहले carbon पर तो चाहिए तो 1-bromopropane लिखो या फिर खाली bromopropane लिखो तो भी को दिख करें वर टिट 1-bromopropane लिखो प्रिफिक्स लगा सकते IDR है बाकी example प्लीज आप टेक्सबुक से खुद प्राक्टिस करेगा ठीक है थोड़े इस एक्जामपल आप खुद भी प्राक्टिस करेगा इट से रिक्वेस्ट और इट से अलसो अ सजेशन ओके यह टर्मिनल नहीं होगा यह कहीं भी हो सकता है दो ही ग्रूप हमने टर्मिनल पढ़ा है एक LD हाइड और एक कार्बोजाइलिक एसी यह दोनों टर्मिनल है इस बहुत टर्मिनल है चली तो शुरू करते हैं बच्चों आज च्प्टर से जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं इसका नाम है important carbon compounds ethanol and ethanolic acid बहुत simple है इससे related question पूछा जाता है मैंने अब तक आपको जो भी पढ़ा है हम सारी चीजों से related question कहीं न कहीं कहीं कुछ न कुछ पूछा ही जाता है and that's the reason कि तुम्हें वो पढ़ाया जा रहा है अब दीको यहाँ पर सबसे पहले हम लोग पढ़ता है कि भाया ethanol का क्या सीन है ठीक है तो ethanol जो होता है अगर मैं आपके सामने अगर alcohol रख दू तो वो colorless होगा आपको पता नहीं चलेगा पानी में मिला दिया जाए तो ठीक है कैसा होता इथेनॉल इथेनॉल इच colorless liquid ओके इथेनॉल कैसा होता है बच्चो इट इज अ colorless liquid जिसमें burning test होता है burning test मतलब क्या है अगर आप उसको consume करोगे तो आपको गले पे जलन सा लगेगा इसके अलाबा soluble in water होता है अगर आप इथेनॉल को मतलब की जो अमारा दारू होता है अगर इसको आप पानी के अंदर मिलाओगे ठीक है तो आपको कैसा हो पानी के अंदर completely mixed हो जाएगा ठीक है इट इसके अलाबा यह neutral होता है it is also neutral acidic है या basic है ऐसा कुछ नहीं है it is neutral molecular formula जो ethanol का है that is CH3 CH2OH यह आप लोग का अल्रेड़ी आता होगा ethanol का molecular formula आपको आता होगा मैं यह आशा करके चलता हूँ CH3 CH2OH structure जो इसका होता है वो कुछ इस तरीके से होता है अगर expanded structure में बनाने जाओ तो यह भी आपको अल्रेड़ी आता होगा यह properties प्लीज याद रखना क्यूंकि एक्जाम में पूछ सकते हैं कि write the properties of ethanol movie further बच्चो अगर मैं ethanol के बारे में बात करूँ तो इसको तीन जगे पर यूज किया जा सकता है और भी जगे पर यूज किया जा सकता है हम तीन कैटिगरी में डाल रहा है अभी के लिए कूलेंट किसी चीज को ठंडा रखने के लिए medicines दवाईयों में और disinfectant आपके घर पे जो sanitizer विगरा होता है उसके अंदर भी क्या होता है इथेनॉल होता है तो इसको अजब कूलेंट भी हम इस्तमाल कर सकते हैं आगे बढ़ते हुए बच्चो इथेनॉल जो है इट इस नॉट फोर हेल्ट ठीक है दारू पिना एक अच्छी बात नहीं है तो इस नॉट फोर यूर हेल्ट एंड कंजप्शन अप्यूर अलकोहल अ तो यह लिथाल हो सकता है मतलब आपके लिए जान लेवा हो सकता है एंसां रैशनली सोच नहीं पाता है और गलत के बीचे रख नहीं कर पाता है अगर वह अलकोहल युद्वय जैक औफ और कॉडिनेशन और mental confusion face करना पड़ सकता है recipients देजी नेस मतलब ठगा ठगा सा लगते अनसान को जैसे नीद नीद में उस तरीके के कुछ पिलिए लैक ओफ कॉडिनेशन आप चलोगे किसी चीज को ठोकोगे और खुद गिर जाओगे mental confusion आपको समझ नहीं आएगा दो चीजों के विच में confusion लगेगा कि दरवाजा यहां है कि वहां है इंफेक्ट जो lower homologo series है alcohol का जो methanol है जिसका formula है CH3OH वो highly poisonous है उसके consumption से जान भी जा सकती है ठीक है तो it is poisonous और उसका intake आपके vision पे दिक्कत दे सकता है और आपके लिए जान लेबा भी हो सकता है तो that is all the properties of ethanol अगर हम यह सब जो भी मैं आपके साथ बात कर रहा हूं तो हमें सबसे पहले जो reaction देखना that is with the sodium के साथ कैसे रियाक करता है यहां तक आने से पहले मैं आप लो उसे पूछना चाहूंगा कि यहां तक जो भी मैंने बताया वो तुम्हें समझ आया कि नहीं बाकि आपके जो भी एक्स्ट्रा डाउट है वो आपका लिया जाएगा चिंता बत करो व्याद से टायन क्या होता है नायन क्या होता है सब पढ़ेंगे बाद में आगे बढ़ते हैं अब अगला क्या है कि हमें देखना है chemical properties मतलब chemical properties जब भी आप सुनो तो आपको यह समझ में अब तक तो आ जाना चाहिए कि chemical properties is all about reactions कि हमें reactions से लेना देना होता है जब हम chemical properties की बात करते हैं तो CH2OH इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ C2H5OH दोनों सेम ही है molecular formula सेम ही है तो यह जो मेरा ethanol है यह sodium के साथ कैसे react करता है यह मुझे देखना है तो मान लो कि यह ethanol है और यह मेरा sodium है तो sodium क्या करेगा तुम्हें पता है देखो यह बन जाएगा CH2 C2H5OMA मतलब यह जो H है ठीक है यह H बाहर चला जाएगा ओके यहां से यह H दूसरे एक और H के साथ बाहर चला जाएगा और उस जिगे पर क्या होगा यह sodium आकर के join हो जाएगा समझ रहे हो मतलब कुछ इस तरीके का reaction होने वाला है sodium इस पे कर जाएगा और यह जो तुम्हें मिला है इसको sodium ethoxide बोलता है what do we call it as हम इसको क्या बोलता है sodium ethoxide please remember this name this name is very important sodium ethoxide यह molecular formula याद रखना क्योंकि यहां पर आगे एक यह और आएगा तो इसको याद रखना परना confusion हो जाएगा एक्जाम में गलत कर दोगे चले मुभी परदर बच्चो एक और important reaction है that is dehydration reaction बच्चो वोट इस dehydration इस शब्द का मतलब क्या है dehydration इस शब्द का मतलब होता है पानी निकाल लेना ठीक है hydration मतलब होता पानी आट करना तो dehydration मतलब क्या हो जगा पानी निकाल लेना यह reaction हम करते हैं एक unsaturated hydrocarbon prepare करने के लिए हमारे पास saturated hydrocarbon है लेट से क्या है C2H5OH इथेनॉल है इसमें carbon carbon के बीच में single bond ही होता है न बच्चो तो यह saturated hydrocarbon है इससे हमें unsaturated hydrocarbon बनाना है जिसमें same number of carbon होगा मतलब यहां पर दो carbon है तो इथेनॉल है तो हमें शायद इथीन बनाना है यहां पर बात को समझो हमें शायद इथीन बनाना है इस reaction को करने के लिए बहुत high temperature चाहिए होता है हमें degree Celsius में 170 degree Celsius तक का temperature चाहिए होता है बहुत high temperature का हम यह करते हैं और यहां पर concentrated H2SO4 डालना पड़ता है बहुत ज्यादा quantity में unit concentrated H2SO4 heavy quantity यह दोनों करने का अधा होता है क्या है ज्यान से देखो यह जो मैं आपको थोड़ा सा expanded form में दिखाता हूं यह इस तरीके से समझो यह है इस तरीके से यह है ना अब मैं क्या कर रहा हूं यहां पर मैं इस तरीके से बना दे रहा हूं डॉट डॉट बना दे रहा हूं को दिक्कत है किसी को यहां पर मैं डॉट डॉट बना दे रहा हूं अब देखो जनाब होगा क्या कि ये जो तुम्हारा OH एक डॉट और हाइड्रोजन जो है ये दोनों बाहर निकल जाएगा तो ये दोनों मिलके क्या बना लेगा पानी बना लेगा एस टो बना लेगा अब बचा हुआ एक एलेक्ट्रोन यहां से यहां पर आएगा और एक एले ही आगया कैसे बना यह समझ आ गया है कि यहां पर हम लोग लेगे प्रोड़क्त हमें मिल रहा है इथीन और वाटर इस इट क्लियर हमें इथीन वाटर मिला है तो टैट सॉल अबॉट इथेनॉल कुछ हाट है यहां पर किसी को को दिखकत है कि यहां पर कुछ बहुत हाट थ जो समझ नहीं आया अगला जो हमारा टॉपिक है दाट इज इथनॉइक एसीड क्या है वो इथनॉइक एसीड इथनॉइक एसीड को प्यार से एसिटिक एसीड भी बुलाते है we call it as एसिटिक एसीड यह भी colorless liquid होता है vinegar इससे ही बनता है vinegar जो की pickles में add किया जाता है या फिर salt test डालने के लिए लाया जाता है वो acidic acid है ठीक है पास से 8% 4% solution of acidic acid होता है यह acid है तो acidic की nature होगा am I right और यह एक weak acid होता it is not a very strong acid it is a weak acid बचापाटी ठीक है it is a very weak acid ध्यान लगाना सीखो कृष्णा मुझे सुनाई ने दिया train का आवाज है तो मैं सुनाई दे दिया तुम्हें उल्टा मेरे से जादा ध्यान लगाना चीए भटकता मन बहुत अशान्त मन होता है तो यह बहुत ही जादा weak acid होता है अब यहाँ पे इसके अमने यह का molecular formula CH3 COOH और structure अगर मैं बनाने जाओ तो वो बनेगा कुछ इस तरीके से तो यहाँ पर यही जो functional group है इसी के कारण जो भी properties है वो properties है इसको ऐसे भी लिखा जाता है आपको पताईए तो functional group है जो हमने पढ़ा था तो यह मैंने आपको बहुत बहुत अच्छी तरीके से बहुत प्यारी तरीके से मैंने आपको यह सब पढ़ाया था Is it clear to one and all सभी लोगों को यह समझ आ गया है कोई दिक्कत नहीं है मैं यह आप जड़ बता दो मुझे यहां तक बहुत सिंपल सिंपल से पॉइंट्स लिखे हुए है बहुत छोटा सा लेक्चर नहीं बोलो ना बीस पचीस मिन्ट में एक लेक्चर खतम हो जाएगा आज बाला जानगुश के ले रहा हूँ यह end वाला पार्ट है ठीक है जानगुश के ले रहा हूँ कि आज शाम को जो लेक्चर लोना उसमें ज्यादा प्रेशर न रहा है हमारे उपार और आज के आज हम लोग इस पूरे चैप्टर को खतम कर रहे है बड़ा चैप्टर है यह कि इसके बाद जो अपने बड़ा चैप्टर आएगा वह आएगा ऑनिमल क्लासिविकेशन् परस पिर कोई बड़ा चैप्टर नहीं है बहुत छोड़े चैप्टर साथ है फट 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 खतम होगे सब एक ही चैप्टर बच्छे का बड़ा अनिमल क्लासिप्टिकेशन वह भी इतना बड़ा निया और कई दे से पड़े तो यह यह मिटल अर्जी मिले सब्सक्राइब नहीं वह भी छोटा है कि बहुत सिंपल रहने बहुत सिंपल बहुत सिंपल है कि इनके चार चीज़े पढ़नी यह तुम्हें पता हो न अच्छी चैपटर पढ़ने के लिए अ अगर पैटर्न समझ में आ गया तो चीज़ा असान है हर जगे यूनीक चीज़े नहीं है और बाटेक्नोलोजी देट से तीन तरीके से बाटेक्नोलोजी में वो किया जाता है बहुत सिंपल हो चलो आगे बढ़ता है प्रिपरेशन के अगर मैं बात करूँ तो इतनोल से हम बना सकते हैं असिटीक असिड ऑप्सिडेशन करके जलत बात सोभजने की कोशिश करो बात को थोड़ा से सबजने की कोशिश करो ये है तुम्हारा इतनोल सोच के देखू यही है न अगर बच्चो यहाँ पर मैं एक डबल बॉंड ओ डाल देता हूँ तो यह क्या बन जाएगा और यह अठा देता हूँ इथनोई कैसीड बन जाएगा मतलब करना क्या ओक्सीजेन डालना है all you need hydrogen remove करना oxygen डालना दोनों तो oxidation ही होता है तो all you need to do is oxidation वेगर तुम oxidation कर दोगे तो तुम्हें ethanol से इथनोई कैसीड मिल जाएगा अब यह oxidation कैसे किया जा सकता है तो यह तुम्हेल पास ethanol है CS3, CS2OH हमने क्या किया alkaline K-mina4 का इस्तमाल किया यहाँ पर जो oxygen देख और heat भी कर रहे है हम देख इसको हम heat भी कर रहे है तो हमें क्या मिल गया CS3, COOH Is it clear alkaline K-mina4 का इस्तमाल करते है क्या oxygen देट सा oxygen ठीक है learners alkaline K-mina4 मतलब क्या है basic अब इथनोईक एसीड जो है उसको glacial acetic acid भी बुलाया जाता है क्यों बच्चा? why we call it as glacial acetic acid क्योंकि इसका melting point होता है melting point क्या होता है जब वो जम जाएगा that is 17 degree Celsius तो अगर थोड़ा बहुत थंड होगा ठीक है अगर थोड़ा बहुत थंड होगा तो यह क्या हो जाएगा जम जाएगा बर्फ की तरह दिखेगा रूम टेंपरेचर पर आपको it will look like ice it will appear like ice तो इसको आप ग्लैशियर acetic acid भी बुलाते है we call it as glacial acetic acid क्योंकि इसका melting point बहुत कम होता है इसका 17 degree Celsius पुलूशन आपको बस यह याद रखना है कि CH3, CH2, OH जो कि acetic acid है इसका अगर oxidation किया जाए alkaline KNO4 का इस्तमाल करके तो एक oxygen इसमें extra आ जाता है और hydrogen remove हो जाता है and all you get is acetic acid मतलब ethanoic acid that is it इतना आपको बस याद रखना है यह चीज़ इतना आपको आपको याद रखना है यह चीज़ इतना आपको अलकोहल से कर्बोजालिक acid बनाने के लिए दिखता है glacier की तरह दिखता है बर्फ की तरह ठीक है melting gun बहुत कम है 17 डिवरी सलसे से 17 जम जाएगा got it चलिए आगे बढ़ते है बच्चा आगे बढ़ते है chemical properties में reactions देखने है तीन से चार reactions है हर एक reaction इसमें से एक reaction जो होगा खली आपके लिए नया होगा बाकि सारे reaction आपने 9 बढ़ा है तो थोड़ा पूप अल्रेड़ी पता होगा इतले से एक बार भी पढ़ा होगा तो याद है नहीं हो वो different बात होती है दीको सबसे पहला जो reaction है हमारा that is reaction with alcohol हम अभी पढ़ गया रहे carbozolic acid पढ़ रहे तो अगर हमें carbozolic acid आपने रियक्ट करा देते है यल्कोहल के साथ तो हमें क्या मिलता है हम एक नया हमें किन्स तरिफिकेशन रियक्षन अब तुम्हें समझ में आगया होगा कि नया माल मेटिकेशन जो मिल रहे हो क्या मिल रहे इस्टर ठीक है लॉर्नर्स देखो यहां बहुत सिंपल है तुम्हारे पास है इथेनौल ठीक है इथेनौईक एसीड एंड तुम्हारे पास है इथेनौल एसीड को एस एक टलिस्ट इस्तमाल करेंगे चलो शोड़ो दुनियादारी की बाते भी छोड़ देते हैं जब हम इसक इसको पूरा नाम है इत्थील इथेनौइट है इसको आई यू पी एसी लेंग वहता है इसका इत्थील इथेनौइट यह आपको मिलेगा पानी वहार निकल जाएगा कुछ लोगों को लग रहा हो कि यह नहीं समझा मैं समझाता हूं इसको ऐसे लिख देते हैं पीए सी ठी दिखें और ज्यादा डिटेल में लिख देता हूं अ को दिकत प्लस इसको मैं ऐसे लिख देता हूं ओ एच को दिकत उल्टा लिख दिया है अब ध्यान से देखो कि हुआ कैक्शुली एक्दम ध्यान से देखना सभी लोगों को यहां से ये वाला निकल गया कि अगर निकल गया तो क्या निकल गया पानी निकल गया तो हटा दो यहां से इन दोनों को जोड़ दो ऐसे क्या बन गया बताओ सी एस थ्री सी ओ ठीक है अरे सॉरी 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 माई बैड माई बैड यह क्या था मैं थोड़ा गरबर कर दिया अगर रूप जाओ यह ओ एच है ना यार ठीक है और यह भी ओ एच है मैंने वहाँ पर एच लिख दिया तक लिए सी ओ ओ एच होता है ना तो यहां से माल लो अगर ऐसे अगर तुम निकाल दिये मैंने फॉर्मूले गलत लिखा तुम लोग कुछ बोलते ही नहीं हो यह पानी निकल गया अगर मैं इस पानी को ऐसे हटा दूँ तो बच्चा क्या यह बच्चा इसको जोड़ लो अब यह जो बच्चा हुआ है यह क्या है देखो CH3 COO CH2 CH3 CH2 CH3 अब क्यूंकि इसमें जो फॉंक्शनल ग्रूप में नया मालमटेल जो बनाए वह COO है जिसको मैं ऐसे लिप्रेजेंट कर सकता हूं तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं इस्टर बोलते हैं तो हमने एक इस्टर बना लिया तो जग इथेनॉयक आसीड इथेनॉयक के साथ रियक करता है तो एक vapor इसन मिलता है हमें और यहां पर यह थे ली इतंवीड इत्य अइं यह तू अर्यों पर यह तो यह तुम्हारा इधर का говорит इस तरिफिकेशन पूछ सकते हैं या फिर राइट इस्टरिफिकेशन पूछ सकते हैं इस बेरी इंपोर्टन ठीक है चले आगे बढ़ता है इस्टर्स जो होते हैं उनकी नहीं ऐसा नहीं होता है अभी में देख रहा है आप लोग कोई डिटेल में पढ़ना नहीं बस एक ही कंपाउंड है ठीक है यूट्पल डोंट नीट टो रिट लॉन इते डिटेल बस एक ही रियक्शन है आपके ओके और नॉमेंक्लेचर अभी तक तुमने जो पढ़ा ना वह वन परसेंट है इसके अलाबा बहुत ज्यादा डिटेल है बहुत ज्यादा वास्ट है ठीक है ठीक है तो इतील के पास स्वीट ऑडर होता है मतलब अच्छी खुश्बू होगी इसके अलाबा इनको फ्रेग्रेंसेस में यूज किया जाता और फ्लेवरिंग एजेंट्स में पर्फियम वेगरा बनाने के लिए ठीक है और फ्लेवरिंग एजेंट्स में फ्लेवर इंपार्ट करने के लिए अब यहाँ वेगरा हम इस रियक्शन को जेनरिक लिखने जाए देखाओ जो यह इस्टर है यह जो तुमारे पास जो यह इस्टर था अगर इस इस्टर को साथ रियक्श करा कि सिंपल सब्सक्राइब है ठीक है नॉट डाइट इंपॉर्टेंट बस एक सुनने की बात है ठीक है कि अगर इस्टर को हम अगर ने ओच के साथ रियक्शन को हम सपॉनिफिकेशन रियक्शन बोलते हैं इसका इस्तमाल किया जाता है प्रपरेशन आप अगर पूछेंगे कि वोटे सपॉनिफिकेशन रियक्शन जैसे सोप्स बनाया जाता है सोप्स बनाया जाता है तो तुम क्या बोलोगे इस्टर को रियक्शन ने ओच के साथ अब बहुत ध्यान से सुनना इथनौइक एसीड जो है वो एक एसीड है ठीक है तो अगर मैं उसको एक बेस के साथ रियक्शन हो जाएगा एसीड प्लस बेस गिफ्स में सॉल्ट प्लस वॉटर हमें राइट इथनौइक एसीड है और वो एक किसा है एक वीक एसीड है तो अगर मान लो एक वीक एसीड है मेरे पास और उसको मैं स्ट्रॉंग बेस के साथ रियक्शन हो जैसे ने वो इच तो मुझे एक सॉल्ट मिलेगा और यही है अप्र तुम्ने अभी हमने सॉल्ट की बात की थे ना पीछे वो ही है ठीक है पीछे जिस सॉल्ट के बारे में बात किती वो यही है इसको हम sodium acetate बोलेंगे common name है इसका IUPAC name क्या होगा बात करते है टेचन मतलब और water मिल रहा है ठीक है and what we are getting else we are also getting water so this is a salt अब तुम्हें मुझे बताना है कि यह salt का nature क्या होगा is it a basic salt और it's a acidic salt अगर base strong होगा तो कैसा सॉल्ट होगा यह प्लीज बता हो चैट में या comments में जिसमें बता ना बता सकते हो a strong base है तो it will be a basic salt 9th पर पड़ा होगा तुम्हों एक और reaction है बहुत simple reaction है and इस reaction को बोला जाता है कि reaction with carbonates and hydrogen carbonates now this is not something new यह कुछ नया नहीं है this is something which you have already studied in your 9th standard इससे पहले वाला reaction भी आपने पढ़ा उससे पहले वाला reaction भी आपने 9th में पढ़ा है चार रेक्षन है चार में से तीन reaction तुम्हें नहीं पढ़ा है पलेट के देखो अगर किताब है तो ठीक है और सारे एक ही हमारे पास है CH3COOH क्या है यह Acetic Acid है Acetic Acid कोई क्या बोला जाता है इत्हेनोइक असीड बोला जाता है यह आप तो में पता होना चाहिए ठीक है तो Acetic Acid या फिर इत्हेनोइक असीड है हमारे पास और इसको मैं क्या कर रहा हूं मैं है sodium ethanoate ठीक है sodium ethanoate वो था ethoxide ethanol में ठीक है और यह क्या है carbon dioxide और water तो याद रखना जब भी आप एक Acid को नाइंत में सीखा होगा तुमने कि एक Acid को अब नहीं सीखा है तो मैं बतातो रहा हूं मैं कौन सा नहीं सिखा रहा हूं वही तो बता रहा हूं कि नाइंत में क्या सीखा है बताना तो पड़ेगा कि नाइंत में था Acid को जब भी मैं carbonates के साथ रियक कर रहा हूं मेटल carbonates ज्यादा बेटर होता है metal carbonate क्योंकि sodium metal है तो हमें क्या मिलता है हमें मिलता है salt प्लस carbon dioxide प्लस water और सेम होता hydrogen carbonates के साथ कुछ भी अलग नहीं होता है ठीक है अब यहापे देखो अगला hydrogen carbonates लेते हैं तो यही है हमारा Acetic Acid ethanoic acid जो बोलना है बोलो उसको sodium bicarbonate के साथ रियक करा रहे है ठीक है जब इसको sodium bicarbonate के साथ रियक करा रहे है तो हमें same product है देखो same to same product कुछ भी अलग भी इसी अगर इसी को अगर lime water के through pass किया जाए यहाँ पर जो prepare हो रहा है तो lime water turns milky क्योंकि carbon dioxide है यह word सुना सुना सा तो वही है sodium ethanoid लिखा हुआ है या फिर sodium acetate दोनों इसी का नाम है confused मत हो ना यह लिख कर रख लेना कहीं पर is it clear to everyone cover करने वाले है chemical properties of carbon compound फिर धिर नटो आप लोगोंने पढ़ लिया है टिकाए इतना तो आप लोगोंने पढ़ लिया है कि chemical properties यह सुनकर करके आपको समझ में आना चाहिए कि reactions के बारे में बात होने वाली है इतना तो आप लोगोंने पढ़ी लिया है कि all we are going to talk is reaction reaction rejection के रियक्शन के बारे में आपको बताऊंगा आज के लेक्षर में और वो विवन विवन प्रकार के रियक्शन से आप अल्रेडी वाकीफ हो जनाब ऐसा कुछ नहीं है जो आपको बिल्कुल नहीं पता था एक्जामपल के लिए combustion reaction अरे combustion मतलब क्या होता है जलाना the burning of carbon compounds आप किसी carbon compound को ले रहे हो उसको burn कर रहे हो in the air हवा के presence में to give carbon dioxide water and heat and light is called as combustion जो आप जलाते हो तो आपको क्या मिलता है ये सारी चीज़े मिलती है एक्जामपल के लिए हम carbon compound ले लेते हैं जैसे की carbon इसको हमें ज़़ा रहा हो oxygen के साथ carbon dioxide मिला मुझे heat मिला और light मिला और क्या मिलेगा बताओ और कुछ और मिलेगा राख अपके next वाला ये है CH4 methane methane को मैं क्या कर रहा हो oxygen के presence में जला रहा हो क्या मिलेगा carbon dioxide water heat light और क्या मिलेगा यह मिलेगा ठीक है water heat light इसके बाद लेट से कि मैं क्या कर रहा हूँ CH3 CH2 OH यह कहा है ethyl alcohol ethanol इसको जला रहा हूँ oxygen के presence में बाकी तो balance करने के लिए लिखा है चना आप क्या मिल रहा है मुझे वही मिल रहा है carbon dioxide water heat light बाकी balance करना है तो is this reactions or a hard reaction oxygen के presence में बन कर रहा है carbon dioxide heat light water carbon dioxide light water carbon dioxide heat light water के आपको मिल रहा है is it a hard reaction is it something which you really don't know आपको एकदम ऐसा बहुत detail में समझने की जरूरत है we'll talk about prelims don't worry learners अभी जो हमारे घर पे जो gas होता है उसके अदर जादा तर propane यूज किया जाता है जादा तर हमारे पास क्या होता है बच्छो यूज को याद है पास प्रोपेन होता है we have propane propane is one of the combustile component of LPG LPG का full form anyone ज़सको याद है LPG का full form बताएगा मुझे फूल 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 पूल फूल पूल पीदि anyone good good learners moving further propane जो होता है इसका formula का है C3H6 I think H8 C3H8 इसको जब मैं oxygen के presence में बन करूँगा तो ये भी hydrocarbon है तो क्या देगा मुझे carbon dioxide पानी, heat or light अब ध्यान से समझने की कोशिश करना है एक बात spelling mistake है कुछ लोगों का कुछ लोगों का spelling mistake है अब ध्यान से एक बात को समझो जैसे मालों है तो हमको yellow flame मिलेगा limited supply मतलब थोड़ा complicated situation है और अगर excess supply of air में बन करेंगा तो मैं blue flame मिलेगा समझने को एक छोड़ा सो खूंबग भी दे रहा हूं सभी लोगों को comment में बताईएगा अगर saturated hydrocarbon को burn करूँगा तब क्या होगा और मैं unsaturated hydrocarbon को burn करूँगा तब क्या होगा सोचने वाली बात है saturated मतलब ज्यादा hydrogen है unsaturated मतलब कम hydrogen क्या होगा सोचने वाली बात है learners आपके lab में ऐसा एक Benson burner आपने देखा होगा उसमें कैसा hole होता है not होता है उसको घुमा करके आप बंद ही है चालू कर सकते हो तो जब आप उसको बंद कर दोगे तो जो flame निकलेगा वह yellow flame निकलेगा क्योंकि limited supply of oxygen होगा लेकि जब उसको खोल के नकोगा oxygen अंदर जा सकता है तो आप आपको blue flame देखने के मिलेगा होता है शारुद ओके learners वही फदर मालेते कि में बास alkane है, alkane में carbon carbon single bond होता है saturated hydrocarbon है बहुत सार ऑक्सिजन आ गया, यह burn होगा रेक, इड विल बॉर्न तो जब मैं limited supply में burn करूँगा here due to more number of carbon you will get remains left over of carbon क्योंकि इसमें carbon जादा है अगर मालो किसी चीज में carbon जादा होगा तो carbon का remains भी तो रह जाएगा कला-कला, धुआ-धुआ-धुआ हर तरफ राख-राख, धुआ-धुआ-धुआ रह जाएगा कि नहीं रह जाएगा learners moving further अगर alkene या alkane है तो unsaturated unsaturated hydrocarbons उनको अगर मैं burn करूँगा अगला जो हमारे reaction है that is the oxidation reaction नाम से तो सुना-सुना सा लग रहा हुगा इस नाट सम्थिंग जो आपको नहीं पता था ओके Oxidation this is something जो आपने सुना हुगा यह रह ऑक्सिडेशन जामाना मतलब कहा कि carbon अभी को पहले वाला और अभी वाला तुमको देखके सौंग सेम लगेगा क्योंकि combustion में भी हम burn कर रहे थे presence of oxygen but we are burning it in the presence of oxygen तो सुनने से सा सेम सा लगेगा carbon compounds undergo combustion to give carbon dioxide and water substance that give oxygen to other substance are called as oxidants or oxidizing agent this is not something which is new for you मैं एक्स्प्लेंग कर दूँ हाई स्टरिफिकेशन जनाव आप चिंता क्यों कर रहे हैं ओकी वह substance oxygen देता है या फिर hydrogen को ले लेता है उसको क्या कहता oxidant या फिर oxidizing agent हमने पढ़ा यह potassium permagnate potassium dichromate commonly used oxidizing agent है manganese oxide ozone oxidizing agent affect certain functional group present in the carbon compound अब यहाँ बात को समझना कि अगर आप oxidizing agent का use करोगे तो वह functional group पे affect दिखा सकता है अगर आपने last lecture पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से हम alcohol से oxidation करके alkaline came in of work का इस्तमाल करके हम किस तरीके से carbozylic acid produce कर रहे हैं याद है आप लोगों अभी अभी हमने last में discuss किया है Is it clear? Is it clear? कोई बात नहीं आगे भी देखेंगे चिंता नहीं है तो बच्चों मेरे पास अगर ethanol है लेट से अलकोहल है तो उससे में क्या कर सकता हो ethanolic acid, carbozylic acid obtain कर सकता हूँ this was the reaction जिसके बार में मैं बात कर रहा था being oxidation मैंने oxidation किया alkaline came in of 4 heat किया यहाँ पेक oxygen आ जाएगा and what I will get it's CS3 COOH number of carbon तो same ही है we have same number of carbon but oxygen add हो गया oxygen add हो गया to carbozylic acid बन गया am I right तो यहाँ पे जो alkaline came in of 4 है हमारा बात समझने की खुशिश करना जो alkaline came in of 4 है इसने oxygen available करके दिया तो यह oxidizing it क्योंकि यह add कर रहा है oxygen to the substance Is it clear? Oxidation reaction थोड़ा idea आगे है क्या होता है यहाप कुछ और नहीं जो अपपा अरड़ी पता था वही है There is nothing new, you already know these things चलो, आगे बात करते है Addition reaction Now what is addition reaction? You must have a question कि यह addition reaction क्या होता है Simple है देखो When a carbon compound combines with other another compound जब यह carbon compound दूसरे compound के साथ यह दूसरे किसी चीज़ के साथ combine करता है तो form a product that contains all the atoms in both the reaction जिसमें सारी चीज़ होते है combination जैसा जनाब तो उसको addition reaction कहते हैं कुछ नहीं combination हो रहा है Example से समझते है Unsaturated hydrocarbon जो है वह addition reaction के थूँ आपको मिल सकता है saturated में बदल सकता है तो बोलोगे भया कैसे Unsaturated Example के लिए अगर आपके पास एक alkyne है या फिर एक आपके पास alkyne है तो आप उसको convert कर सकते हो alkyne के अंदर यह बताना चाहरा हो आपके मन में प्रशन होगा या कैसे तो इसका जवाब है ऐसे, ऐसे, ऐसे यहाँ पर हमें catalyst use करना पड़ता है अब जब 11 पे जाओगे ना तो यह बहुत असान reaction लगेगा आपको यह आपको study this reaction in your 11th standard तो यह catalyst use करता है हम लोग निकल या फिर platinum हम यूज कर सकते हैं देखो reaction देखो जैसे मालो यह हमारे पास ethene है is this ethene? अब आपको पता है यह ethene है, double bond है carbon, carbon की बीछ में दो carbon है इसको जब हम nickel के presence जब हम इसको hydrogen add करेंगे you can also write this reaction like this plus H2, you can write this like this या फिर आप ऐसे लिख सकते हो plus H ऐसे करके भी लिख सकते हो finally you can write the product कोई दिक्कत नहीं है याद रखना, तो अगर इसको हम hydrogen add करते हैं presence of nickel तो हमें यह मिल जाए, हमारे मन में प्रशन आया होगा भाई कैसे हमें को ethene से ethene मिल गया हमें, इसको हम लोग catalytic hydrogenation भी कहते हैं catalytic क्यों? क्योंकि हमने nickel को as a catalyst use किया हमने और hydrogenation क्यों? क्योंकि हमने hydrogen add किया है Is it clear everyone? कैसे हुआ यह समझने के लिए आपको थोड़ा सा गहराई में जाना पड़ेगा इस reaction के, मालो H2 हमने add किया क्या होगा? कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यह bond टूटेगा जब यह bond टूटेगा तो यहाँ पे एक electron और यहाँ पे एक electron खाली है यह electrons यहाँ पे आ जाएंगे ठीक है? तो मालो वो electrons उठकरके यहाँ पे आ गए, मिट गए मैं आप इसे मिटा दे रहा हूँ ठीक है? और यह वाला bond ऐसे बीच में है बाकि आपके जो bonds है वो तो ही है अब यहाँ से क्या होगा? इस hydrogen के बीच में इस तरीके से bonding है यह एक hydrogen उठकरके आएगा और यहाँ पे जोड़ जाएगा बतलब मालो कि ऐसे जोड़ गया एक hydrogen और यहाँ पे बांड बना लिए यह दूसरा जो hydrogen उड़के यहाँ पे आके जोड़ जाएगा तो यह वाला bond के साथ यहाँ पे hydrogen जोड़ जोड़ जो है सिम्पल शब्दों में यह हुआ है इतलेटिक हाइडरोजनेशन सिम्पल है आगे बढ़ता है वेजिटेबल ओई जो होता है आपका वनस्पती जी इन दोनों में क्या आंतर है दिर के लिए कोशें इन यो बोर एक्जाम इस वेरी इंपॉर्टन there can be a question in your board exam तो वेजिटेबल ओई जो होता है वो unsaturated hydrocarbon का chain है unsaturated मतलब alkyne alkyne वनस्पती घी क्या होता है saturated hydrocarbon का chain होता है alkyne वनस्पती घी कुछ और नहीं होता है जनाब डालडा डालडा समझते हो गी जैसा जो होता है ऐसा नहीं है H2 के presence में nickel के presence में हुआ है ठीक है चल लिए आगे बढ़ता है liquid at room temperature ये कैसा होगा आपने अपके घर में जो vegetable oil है sunflower oil, mustard oil, sasoka tail वो room temperature पे liquid रहता है कि नहीं रहता है ये जम जाता है, solid हो जाता है solid हो जाता है good for health, vegetable oil is good for health this is bad for health bad, very bad simple था वनस्पती घी पे वनस्पती नहीं होता भाई बोरो डालड़ा होता ही है अपनी मम्मी से पूछने डालड़ा क्या होता है घी का alternative ठीक है कौन सा गी होता है और इस इट क्लियर चले आगे बढ़ता है substitution reaction एक element डूसरे के जिगे पर आ रहा है substitution substitute समझते हो ना player होता है games में उनके जिगे पर आ गया तो एक reaction in which one atom और a group of atom एक atom या फिर ग्रूप अप आटम takes place of another atom which call as a substitution reaction मतलब simply replace हो गया देखो ने example से इसमें भी saturated से आप क्या कर सकते हो एक less reactive बना सकते हो नहीं समझा तो समझाते हो आपके पास एक saturated hydrocarbon है उसमें आप क्या कर सकते हो carbon और hydrogen का bond या फिर carbon और carbon का bond strong covalent bond वाले noble gas configuration को अचीव कर सकते हो noble gas कैसे होते है less reactive होते है जल्दी react नहीं करते है example से ज़्यादा better समझ में आएगा देखो जैसे माल लो ठीक है substitution reaction जड़ा समझने के कोशिश का हमारे पास methane है CH4 और chlorine है हमने क्या किया यहाँ से एक hydrogen minus कर लिया तो यह क्या हो जाएगा CH3 हो जाएगा यह HCl एक बाहर चला गया ठीक है इस hydrogen ने इस chlorine ने hydrogen को replace कर दिया आप ऐसा समझ सकते हो ठीक है तो यह इस तरीके से replace हो के देखो ध्यान से देखना animation ध्यान से देखना hydrogen chlorine के जगे जाएगा chlorine hydrogen के जगे पर जाएगा ध्यान से देखो animation और यह जो HCl है यह बाहर चला गया तो हमें CS3Cl मिल गया और HCl बाहर चला गया अब यह sunlight के presence में हो रहा है कुछ हो ऐसा ही लिए रहा हूँ चलो अगला देखो chlorination and methane is a substitution reaction यहाँ पर क्या होँगा chlorine ने substitute कर दिया hydrogen को राइट तो हम बोलेंगे कि chlorination reaction बोलता है इसको methane का chlorination कर रहा है हम मिथेन में chlorineide कर रहा है तो यह एक substitution reaction होता है which gives four products इसमें चार product मिल सकता है तो पहला product तो आपका यह है methyl chloride दूसरा क्या होगा कि अब यह जो methyl chloride है CH3 CL जो आपके पास है जो product है आपके पास इस product को हम फिर से बते खुते CL के साथ react कराएंगे ठीक है बाकी CL के साथ करेगा और फिर वही interchange होगा यह वाला जो chlorine है वो यहाँ से एक hydrogen को लेके निकल जाएगा तो HCl निकल गया अब यहाँ पे एक hydrogen गायब हो गया तो CH2 बचा और एक CL2 हो गया क्योंकि अब दो chlorine हो गया है है यह बच गया CH बच गया क्योंकि यह जो hydrogen है वो एक chlorine लेके चला गया यहाँ पे है और यहाँ पर दो chlorine था ऑल्रेड़ी ठीक है यहाँ पर ऑल्रेड़ी दो chlorine था आपके पास अब यह तीन chlorine हो गया वाट इट एक और देखो अब यह जो product है नीचे है CHCl3 एक hydrogen है CL के साथ फिर से रियक कराएंगे in presence of sunlight यह chlorine एक chlorine क्या करेगा इस एक hydrogen को भी लेके चला जाएगा और HCl बनाएगा और आपके पास CCL4 बचा वाट अल्यू है विस CCL4 तो देखो product नंबर एक product नंबर दो product नंबर तीन और product नंबर चार इस इस सम्थिंग जो हमने वर्साटाल नेचर पढ़ने के टाइम भी देखा था ठीक है इस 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 नोट सम्थिंग जो आपको मैं पहली बार बता रहा हूँ वें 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 स्टेडिक वर्साटाल नेचर अफ कारवन का मौन तो आमने अल्रेडी पढ़ा है तो इस इट क्लियर टो एवर्रीवन तो बाट सिट गाइस नहीं तक है So hey learners, thank you so much for watching this entire video अगर वीडियो आपने यहां तक देखा और आपको अच्छा लगा है तो इसको share जरूर करना अपने friends के साथ और साथ ही साथ आप हमारे like batches को भी join कर सकते हो app का link description में वहां साथ कर सकते हैं या फिर at least आप टेस्चरी जरूर परचेस करना जो आपके preparation में आपको बहुत help करेगा happy learning चैनल पर नए हो तो subscribe कर लो और वीडियो को share कर देना happy learning once again